मित्रों, राधे राधे। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे 2025 के लिए Mesh Rashi का भविष्यवाणी। Mesh Rashi के लिए कैसा रहेगा 2025 के लिए, आपके आने वाले वर्ष में क्या कैसा बदलाव रहने वाला है। Mesh Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए मंगल देव का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहता है। इसके मालिक हैं मंगल देव और इसमें शासन करते हैं मंगल देव। इसमें Mesh Rashi में सूर्य उच्च रहते हैं और मंगल देव जो हैं कर्कट राशि में नीच रहते हैं। तो देखिए 2025 का साल जो आपके लिए है, बिजनेस में, व्यापार में, आपके करियर में एवं आपके परिवार में और स्वास्थ्य में लेकर, किसी ट्रैवल को लेकर, बिजनेस को लेकर या किसी राजनीतिक में प्रवेश कर रहे हैं या किसी बिजनेस व्यापार को आप संचालन करने की सोच विचार रख रहे हैं, तो उनके लिए 2025 का साल कैसा रहने वाला है, आने वाला वर्ष आपके लिए कैसा रहने वाला है। आज हम 2025 के लिए Mesh Rashi वाले जो जातक एवं जातिकाएं हैं उनके लिए चर्चा करने वाले हैं। तो आप सबको नए साल 2025 की बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं। नए साल के लिए आपके लिए, सबके लिए नई उम्मीदें नए साल को लेकर आएगा या नहीं आएगा, इसके बारे में तो हम बताएंगे ही। नया साल आपको बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो और हम नए साल में आपकी जितनी भी अधूरी ख्वाहिश थी ये पूरी हो जाए, भगवान का कृपा आपके ऊपर सदा बनी रहे और आप सबको नए साल के लिए जीवन में कुछ खास लेकर आएगा। देखिए नए साल 2025 जो है आपके लिए सब कुछ परिवर्तन होने वाला है। तो Mesh Rashi से लेकर हम 12 जो राशि हैं उनके बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो आज हम Mesh Rashi के ही बारे में चर्चा करेंगे। सभी राशियों के लिए किसी न किसी हिसाब से कुछ में स्वास्थ्य को लेकर, करियर को लेकर, लव लाइफ को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर या आपके जीवन में बिजनेस और धन संपत्ति को लेकर कैसा रहेगा, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और आप किस कहाँ से किस स्थान से वीडियो को देख रहे हैं तो ज़रूर कमेंट करें। और आपने अभी तक हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। राधेश्याम, हर हर महादेव। अगर आप सच्चे एक भक्त हैं, एक इंडियन प्रेमी हैं, एक अपने भारत माता को प्यार करते हैं तो हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को शेयर करें। जरूर लिखें कमेंट बॉक्स में जय भारत माता। तो आइए शुरुआत करते हैं। आज हम 2025 के लिए Mesh Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए यह वर्ष कैसा रहने वाला है इसके बारे में चर्चा करेंगे। देखिए 2025 में जो Mesh Rashi के जातक एवं जातिकाएं हैं, ये वर्ष आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आएगा। रात रात आपकी जीवन जो है बदलने वाली है। आपके इस जीवन में कुछ महत्वपूर्ण बदलाव आने वाली है। आपके लिए नई खुशियां आने वाली हैं। आपके जीवन में कुछ वित्तीय क्षेत्र को लेकर लाभ होने वाले हैं। आपके लिए पैसों की वर्षा होने वाली है। लक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है। देखिए देवगुरु बृहस्पति तीसरे भाव में गोचर करेंगे तो जीवन में बहुत सारे शुभ परिणाम मिलेंगे। आपको तीर्थ यात्रा करने के अवसर मिलेंगे, किसी मंदिर का निर्माण करने के अवसर मिलेंगे, किसी धार्मिक कार्य में आपको सहभागी होने के अवसर मिलेंगे। माता एवं भाई बहनों से आपका प्यार बढ़ेगा।
बहुत सारे शुभ परिणाम आएंगे, आपके भाग्य में वृद्धि होगी, आपकी मनपसंद कंपनी में नौकरी की अवसर आपको मिल सकती हैं। अगर आप बेरोजगार हैं तो नौकरी भी मिल सकती है। 2024 को लेकर देखें तो 2025 आपके लिए जो Mesh Rashi के जातक हैं उनके लिए बहुत शुभ है। तो 2025 में बहुत सारे आपको यात्रा करने के अवसर भी जरूर मिलेंगे। यात्रा में आपको बहुत सारे शुभ परिणाम मिलेंगे। देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि रहेगी, जिससे आपका इनकम स्रोत बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। बिजनेस को लेकर आपके अपार सफलता मिलने वाले हैं, करियर को लेकर सफलता मिलने वाली है। तो 2025 के जो साल है Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए निरंतर आमदनी की वृद्धि होगी, धन की कोई कमी नहीं रहेगी। जीवन में आप बहुत सारा धन कमाने में सफल हो जाएंगे। देखिए विद्यार्थी जो हैं, जो छात्र हैं, जो छात्रिकाएं हैं, उनके लिए देखा जाए तो यह वर्ष बहुत ही अच्छा रहने वाला है। उच्च शिक्षा की प्राप्ति होने वाली है, आप एकदम सटीक साबित होने वाले हैं। अक्टूबर को देवगुरु बृहस्पति चौथे भाव में गोचर करेंगे, बिगड़े हुए सारे काम बनने वाले हैं। देखिए आर्थिक स्थिति को देखा जाए या यहाँ पे देखा जाए तो नए नए मकान खरीद सकते हैं आप, नई नई इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। अगर आज तक का कोई अधूरा कार्य हो वो भी पूरी हो जाएगी। 2025 जो नववर्ष है मेष राशियों के लिए बहुत खुशी का बहार लेकर आएगा। यहाँ पे आपके जीवन में बहुत सारी शुभ फल प्राप्ति होने वाले हैं। आपके हर क्षेत्र में आपको कामयाब मिलने वाली है। कोई अधूरा कार्य आपके जीवन में रहेगा नहीं। Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए 2024 का वर्ष देवगुरु बृहस्पति तीसरे भाव में गोचर करने से आपको देश विदेशों की इतनी सारी यात्रा करेंगे, आप पूरा वर्ल्ड टूर को मारने वाले हैं। तो देखिए महत्वपूर्ण बदलाव और महत्वपूर्ण जीवन और वित्तीय लाभ, आपके मनपसंद कंपनी जो देखें यहाँ पे सब कुछ परिवर्तन होने वाला है। इस वर्ष को अंत शुरुआत से लेकर अंत तक आप धन धान्य हो जाएंगे, अरबपति और करोड़पति बन जाएंगे। आप में इसमें कोई शंका नहीं है, क्योंकि स्वास्थ्य आपको लाभ देने वाला है, स्वास्थ्य उत्तम रहने वाला है और उत्तम परिणाम मिलने वाला है। पिछले जो रोग थे जो आपको 2023 में, 2022 में, 2021 में, 2020 में आज तक आपने कष्ट ही कष्ट झेला है, तो 2025 में सब कुछ रोग, आपके कर्ज ये समाप्त होने वाले हैं। आप अपार धन के मालिक बनने वाले हैं। तो आपको जो पिछले जो कई सालों से आप कष्ट भोग रहे थे, ये साल और भी शुभ परिणाम लेकर आएगा। आपके उत्तम स्वास्थ्य को देने वाला है, उत्तम धन को देने वाला है, लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति होने वाली है। मन में अत्यधिक कार्यों में आप धार्मिक कार्यों में लग जाएंगे, आप किसी धार्मिक स्थल की यात्रा करेंगे। तो देखिए पवित्र आपके मन सकारात्मक विचार के साथ साथ ये 2025 का साल है बहुत ही मेल मिला, बहुत ही उत्तम रहने वाला है। तो आपके सारे भाई बहनों के साथ मिलने वाला है। शनि बारहवें भाव में गोचर करेंगे, मेष यहाँ पे देखें बहुत ही शुभ रहने वाला है। तो यहाँ पे सकारात्मक विचार के साथ साथ ये साल पूर्ण रूप से आपके भाई बहन, आपके रिलेशन से भी उत्तम रहने वाला है। भाई बहनों का सहयोग मिलेगा। शनिदेव बारहवें भाव में गोचर करेंगे तो Mesh Rashi वाले के लिए अत्यंत शुभ रहेगा। यह साल नए नए साधन मिलेंगे आपको, नई सवारी साधन खरीद सकते हैं। आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत रहेगी। बिजनेस में आपके लिए सफलता अपहार मिलने वाली है। 2025 का साल है, जितने भी जातक एवं जातिकाएं हैं, माता पिताएं हैं, 2025 में शानदार जीवन आप जिएंगे। तो यहाँ पे छात्रों के लिए आपके सारे सपने साकार हो जाएंगे, आप उच्च शिक्षा के मालिक बन जाएंगे। इस साल विदेश की यात्रा जो करने के लिए सोच रख रहे हैं उनके लिए बहुत अवसर मिलेगा। Mesh Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए सोने में सुहागा, ये 2025 का जो वर्ष है आपके विदेशी भूमि से लाभ मिलने वाला है। राहु आपके आय भाव में रहेंगे और यहाँ पे देखिए तो गोचर करेंगे। जीवन में इनकम आकस्मिक लाभ, जैसे आप ऑनलाइन से, डिजिटल मार्केट से, यूट्यूब से, फेसबुक से या किसी ऑनलाइन डिजिटल मार्केट से आप इनकम करने के लिए आकस्मिक लाभ की वृद्धि हो सकती है। विदेशी से जो विदेश के क्षेत्रों से जुड़े हैं उनके लिए यात्रा के लिए काफी फायदेमंद सिद्ध होने वाली है। हरी रिसर्च आप होगी, आप इतनी सारी रिसर्च में सफल हो जाएंगे। हर समय आपको फायदेमंद और आपके हर कदम कदम में आपको सफलता मिलने वाली है। 2025 में अंत आपके कुछ उतार चढ़ाव तो हो सकते हैं, लेकिन उस समय आप राहु और केतु के थोड़ी सी मंत्र के जप जरूर करें, चमत्कार होने वाला है। मित्रों के साथ आप हमेशा प्रेम भाव से पेश आएं, कभी जल्दबाजी में कोई काम ना करें, गुस्सा बिल्कुल ना करें, गुस्से से बचने की कोशिश करें। वहीं प्रेम संबंध के लिए मिले जुले परिणाम आपको लेकर आएगा। आपको खुशी की कभी कमी नहीं होगी, कभी कभी खुशी और गम जीवन का ये जो प्राकृतिक है इसका प्रभाव तो रहेगा ही, लेकिन आप इस 2025 की लेकर Mesh Rashi वाले जातक के लिए बहुत अच्छे परिणाम जरूर आएंगे। लेकिन अगर आप आवेश में आते हैं, जल्दबाजी में कोई निर्णय लेते हैं तो प्यार के चक्कर में धोखा भी हो सकता है। इसीलिए लवर को लेकर ज्यादा से ज्यादा भरोसा करना भारी भी पड़ सकता है। तो देखिए प्रेम जो रिलेशन है, जो लवर को लेकर अगर बहुत ज्यादा गहराई में जाकर विश्वास करते हैं, कभी-कभी धोखा भी हो सकता है। इसीलिए आपको प्यार में धोखा होने से पहले ही आपको स्वागत होना है। किसी गलत रिश्ते में रहने से अच्छा है कि आप रिश्ते को तोड़ दें, तो इससे अच्छा होगा। कुछ निर्णय आपके इस साल लेना होगा। भावनात्मक जो है आपके मन में चोट मिल सकती है। कुल मिलाकर 2025 का जो वर्ष है मेष राशियों के लिए खुशी की वार है, समुद्र का वार है। देखिए यहाँ पे आप बहुत सारे ऐसे धन को लेकर, परिवार को लेकर, रिलेशन को लेकर यहाँ पे शुभ फल की प्राप्ति होने वाले है। आपको हर क्षेत्र में कामयाबी जरूर मिलेगी। दोस्तों अगर देखें Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए अगर करियर को सही बनाना है, करियर के लिए सफलता प्राप्ति करनी है, तो आपको प्रत्येक मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा या चालीसा का पाठ करने से कोई जीवन में संकट नहीं आएगी। आकस्मिक जो परेशानियां हैं वो दूर हो जाएगी। तो आपको अगर क्या ना करें, इस समय आपको कोदर नहीं करना है। जो आपके करियर को लेकर या बिजनेस को लेकर देखें तो करियर में बिल्कुल आपको गुस्सा नहीं करना है, बुद्धि से काम लेना है। लाल रंग के कपड़े से थोड़ा सा दूर रहें।
तो Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए आर्थिक पक्ष जो धन के विषय में चर्चा करें, 2024 के जो साल है, जो बीता हुआ साल है, अब आने वाला जो 2025 है, इसमें आपके लिए बहुत बड़ी उपलब्धि प्राप्ति होगी। यहाँ पे साक्षात कुबेर देव और लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। इस वर्ष आप बहुत अपार सफलता और करोड़ों अरबों रुपया के मालिक बन जाएंगे, स्वयं खुद की बिजनेस खड़ा करेंगे। तो आपके चाहते, आपके सपने ये सच हो जाएंगे। जो सपने देखते हैं वो पूरे भी हो जाएंगे। इस वर्ष आपकी सारी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी, इसमें कोई शंका नहीं है। नौकरी बिजनेस में तरक्की होगी। अगर आप किसी नौकरी कर रहे हैं या सरकारी काम कर रहे हैं या सरकारी नौकरी कर रहे हैं या सरकारी प्राइवेट जॉब कर रहे हैं, कुछ भी करो आप, आर्थिक पक्ष और नौकरी में बहुत सारी सफलता मिलने वाली है। वेतन में वृद्धि होगी और उच्च पद प्रतिष्ठा आपको मिलने वाली है 2025 को लेकर। आपके आर्थिक पक्ष तो बहुत ही मजबूत हैं, लेकिन आपका बैंक बैलेंस भी बढ़ जाएगा। देवगुरु बृहस्पति तीसरे भाव में गोचर करेंगे, आपके लिए जीवन में चार चांद लगाएंगे। तो देखिए रातों रात आपका जीवन 2025 जैसे शुरू हो जाएगा, वैसे ही परिवर्तन होता रहेगा। तो यहाँ पे मेहनत ईमानदारी से काम करते रहना होगा आपको। कारोबार जगत से जुड़े लोगों के साथ साथ आप बिजनेस में अच्छा मुनाफा अर्जन कर पाएंगे, जिसके कारण से आपके व्यापार में बड़े भाइयों के, अपने पिता के साथ सहयोग मिलने वाला है। ये वर्ष की शुरुआत आपके जीवन, आर्थिक जीवन को लेकर सुख लेकर आएगा। आपके बिजनेस में विस्तार से नए नए बिजनेस को आप सफलता प्राप्ति हो सकती है। पार्टनरशिप से, बिजनेस से चाहेंगे तो विशेष लाभ मिल सकते हैं। अगर आप पार्टनर में भी काम कर सकते हैं, पार्टनर के साथ मिलकर काम कर सकते हैं। नौकरी के लोगों के लिए, नौकरी में जो हैं, जो बिजनेस करते हैं, या उसमें भी बहुत सारे सारे अच्छे अच्छे अवसर आएंगे। तो देखिए, आप अगर पहले से कोई काम कर रहे थे, आपको कोई काम में परेशानी थी, ये साल तो 2025 का साल है आपके लिए, यहाँ पे बहुत सारी पुरस्कार मिलने वाले हैं, आपकी प्रसन्नता मिलने वाली है, खुशी मिलने वाली है, आपके लिए जीवन में सब कुछ बदलने वाला है। तो देखिए 2025 इंतजार करिए, सब कुछ बदलने वाला है। आप चिंता ना करें, चिंता को छोड़ दें तो आपका जीवन अब बहुत सारी, जो कई सालों से आप रो रहे थे, कई सालों से कष्ट भोग रहे थे, तो 2025 इतना शुभ अवसर लेकर आएगा कि आप उसका अंदाजा लगा नहीं सकते। तो यहाँ पे राहु ग्यारहवें भाव में बैठा हुआ है, आया भाव में, जिसके कारण से राहु इनकम स्रोत को बहुत ही ज्यादा बढ़ा देगा। धन को, लाभ को लेकर आपके क्षेत्र में चमत्कार करने वाला है। तो आपको गुप्त धन की प्राप्ति होगी, लॉटरी की लॉटरी लग सकती है। लाभ को लेकर जीवन में इस वर्ष अलग अलग साधनों से इनकम के रास्ते बढ़ते रहेंगे। इस आबादी आपको अच्छा इनकम मिलता रहेगा और आपका रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन आपको मिल सकता है। शेयर मार्केट से जुड़े जो लोग हैं उनके लिए काफ़ी सफलता मिलने वाली है। अगर आप ऑनलाइन डिजिटल मार्केट लगाए तो आपके स्टॉक मार्केट जो हो गया, शेयर मार्केट हो गया, इसमें बहुत अच्छी इनकम आप कर सकते हैं। रुका हुआ अगर किसी को पैसा दिया हुआ, कोई बिजनेस में पैसा फंसा हुआ है, अगर इसमें देखा जाए तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। शेयर मार्केट से लोग जो जुड़े लोगों को उनके लिए देखा जाए तो देखिए उनकी करियर में बहुत चार चांद लगने वाली है। ये करोड़पति बन जाएंगे। नए व्यापार के शुरुआत के साथ साथ बहुत शुभ समय रहने वाला है। तो किसी न किसी लंबी योजना के लिए आप इन्वेस्ट करना बहुत अच्छा होगा 2025 के लिए। दोस्तों, एक राशि के अंदर लगभग 80 करोड़ 90 करोड़ आदमी इस राशि में पड़ते हैं। तो देखिए, अगर सही भविष्यवाणी, सटीक भविष्यवाणी अगर आपने अपने बारे में जानना चाहते हैं तो ये आपकी ग्रह के साथ ही फर्क हो सकता है, लेकिन हमारे rashifal में बताया हुआ और आपके कुंडली के ग्रह से फर्क हो सकता है। लेकिन आपके कुंडली में ग्रह मारक, बाल अवस्था, वृद्ध अवस्था और उच्च नीच के भाव ये कैसे हैं, शत्रु राशि में बैठे हैं ग्रह, इसके साथ साथ आपका जीवन फर्क हो सकता है। लेकिन सबके लिए ये सब लागू नहीं हो भी सकता। लेकिन देखिए, अगर लागू हो जाए तो आपके पक्का भी देखा जाए 2025 के लिए जो Mesh Rashi के जातक हैं उनके लिए तो चार चांद लग ही जाने वाला है, क्योंकि यहाँ पे करियर को लेकर, आर्थिक पक्ष को लेकर, नए व्यापार को लेकर शुभ समय आपकी शुरुआत होने वाली है। 2025 के लिए आप वर्ष बेसुर बहुत ही इतना धन कमाएंगे कि धन कहाँ रखना है, तो कोई बाधा नहीं आने वाली है। 2025 को जिस काम में हाथ डालेंगे वो काम सफल हो जाएगा। 2025 के माध्यम इस आबादी आपके लिए बहुत बेहद शुभ परिणाम आपको मिलने वाले हैं। समाज में उच्च पद प्रतिष्ठा मिलेगी और ये साहित्य, कला, संगीत क्षेत्र से जुड़े, जो रिसर्च क्षेत्र से जुड़े जातक एवं जातिकों के लिए विशेष फलदायक रहने वाला है। Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए मान सम्मान और यश की प्राप्ति होगी। दोस्तों, ये 2025 साल है, इस साल माता लक्ष्मी की कृपा जो आर्थिक पक्ष को लेकर बहुत ही शुभ बनी हुई है, करियर को लेकर बहुत शुभ बना है, भौतिक सुख सुविधा को लेकर कोई कमी कमजोरी बिल्कुल नहीं रहेगी। पुराने कर्जे जो हैं जो चुक्त करेंगे आप मुक्त हो जाएंगे, धन के अपहार सफलता का भंडार भर जाएगा, आपकी गजब आत्मविश्वास की बढ़ोतरी होगी। आने वाला 2025 जो साल है आपके जीवन में बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि इसमें कोई कमी कोई कमजोरी बिल्कुल नहीं रहने वाली है। किसी महिला के साथ अच्छा रहने वाला है। इस वर्ष धन कमाने में सुनहरी अवसर आपको लेकर आएगा। इस वर्ष आपके मनपसंद एग्रीमेंट और कुछ ना कुछ ऐसे हो जाएंगे। बिजनेस के लिए बहुत ही शुभ समय है और आर्थिक पक्ष के लिए आपके पैसों के भंडार भर जाएंगे, इसमें कोई इसमें शंका की बात नहीं है, आप अवश्य सफलता मिल जाएगी। विदेशी भूमियों से जो विदेश के स्थान में बस रहकर काम करते हैं उनके लिए वित्तीय लाभ को लेकर बहुत अच्छा समय है। छात्रों के लिए अंत इस वर्ष बहुत श्रेष्ठ उत्तम समय रहेगा। आपके शिक्षा के क्षेत्र में जो की गई हुई मेहनत शुभ परिणाम लेकर आएगा। आर्थिक पक्ष से संतुलन आपके लिए प्रॉपर्टी डीलिंग कर पाएंगे। ये वर्ष आपके लिए शुभ रहेगा। आपके पैतृक संपत्ति से लाभ मिलने वाला, भाग्य के साथ मिलने वाला। इस वर्ष प्रतिदिन सूर्यदेव भगवान को जल जरूर चढ़ाएं, सूर्य नारायण भगवान का दर्शन करें, उगते हुए सूर्य का नमस्कार करें। देखिए आपके धन के पक्ष में जैसे सूर्य चमकता है ऐसे आपका जीवन चमक जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपके जो rashifal है, ये जो हजार जीव वाले नाग हैं वो भी आपके राशि की ये प्रशंसा नहीं कर पाएंगे, इतना बहुत शुभ योग बना हुआ है। तो देखिए भाग्य में वृद्धि, मान सम्मान की प्राप्ति होना, आपके लिए सबकी प्रशंसा प्राप्ति होना बहुत शुभ है। अब करियर के लिए देखा जाए, करियर जो दो वर्ष दो हजार जो पच्चीस है, इस वर्ष आपके लिए बहुत कुछ नए नए अवसर को लेकर आएगा, बहुत सारी खुशी लेकर आएगा, इसमें कोई शंका नहीं है। आपका जीवन पूरा बदल जाएगा इसमें। तो 2024 के लिए लेकर स्वयं को आप तैयार रहें। बस देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि करियर में चमकाने के लिए काम करेगी, आपका भाग्य का साथ मिलेगा, जीवन में उन्नति होगी, बिजनेस को लेकर धीरे धीरे आप आगे बढ़ते रहेंगे, आपका अच्छा फलेगा फूलेगा। और विदेशी जो रहकर जो छात्राएं हैं, जो छात्रिकाएं हैं, उनके लिए बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे। अगर वीजा रुका हुआ था, आज तक वीजा नहीं लगा हुआ था, तो देखिए यहाँ पे आप विदेश के क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं, आपको सफलता मिल जाएगी, वीजा बहुत जल्दी लग जाएगी 2025 में। आपके ऑफिस में काम करने के लिए सम्मानित आपके लिए प्राप्ति होगी। अगर यहाँ पे देखा जाए तो सच्ची जो मेहनत है आपके लगन से यहाँ पे आपका जीवन ही बदल जाएगा। आर्थिक जीवन के रिश्ते आपके लिए बदल जाएंगे, नौकरी में बदल जाएगा, अच्छा प्रमोशन मिल जाएगा, आपकी वैल्यू बढ़ जाएगी। आप किसी सोशल मीडिया में आ सकते हैं, किसी ऑनलाइन में आ सकते हैं, प्रमोशन बढ़ते ही रहेगा दिन प्रतिदिन, आपके लिए खुशी मिलती रहेगी, आपके जीवन में कॉन्फिडेंस पावर और बढ़ता रहेगा। तो देखिए बेस्ट ऑफ ईयर रहेगा आपके लिए, ऑफिस की तरफ से होगा या विदेश जाने की योग बनेंगे। किसी भी कंपनी में काम कर रहे हैं उससे भी आपको विदेश जाने के अवसर मिलेंगे। बहुत सारा इतनी खुशियां आपके जीवन में एक ही बार आने वाली हैं। तो 2025 को लेकर करियर के लिए काफ़ी ऊंचाई में आप पहुंच ही जाएंगे। आर्थिक रूप से उन्नति प्रदान होगी, आपके धन के आगमन के रास्ते बढ़ते रहेंगे, हर एक चीज़ में आपकी विशेष रुचि होगी। इस वर्ष जो इच्छित फल की प्राप्ति कर पाएंगे, कार्यस्थल में आपकी पहचान बनने वाली है, आप कामयाब हो जाएंगे, आपके प्रोजेक्ट को लेकर प्रशंसा मिलने वाली है, पर्सनैलिटी लाइफ को जो निखारने के काम करेंगे। इस वर्ष किसी भी शॉर्ट कोर्स की हिस्सा बन सकते हैं, मेडिकल, राइटिंग, मीडिया, फोटोग्राफ एवं आप किसी ब्लॉगिंग करते हैं या किसी क्षेत्र से जुड़े हैं या ट्रैवलिंग क्षेत्र से जुड़े हैं, किसी किसी कंपनी से जुड़े हैं या किसी राजनीतिक पॉलिटिक्स क्षेत्र से जुड़े हैं, तो इसी क्षेत्र में आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे अवसर और सफलता जरूर मिल जाएगी। 2025 को लेकर Mesh Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए नई जॉब की योग बनेंगे। तो तलाश आप जो इस चीज़ की कर रहे थे, ये सारी सपने कई वर्ष के सपने ये पूरे होने वाले हैं। 2025 को लेकर Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए बहुत सारे ऐसे परिवर्तन आएंगे आपके जीवन में, बहुत सारे पॉजिटिव रिजल्ट आपके मिल जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारा खुशी का भंडार आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे कोई अनुमान ही नहीं लगा सकते। आप ऐसे समुद्र में कूद रहे हैं जैसे बहुत सारा पानी हो, जहाँ समुद्र ही समुद्र हो, जहाँ जल ही जल दिखाई दे रहा हो, ऐसे ही आपके क्षेत्र में सफलता मिलने वाली है। कोई ऐसा अशुभ रास्ता कहीं भी नहीं, सारी जगह में पॉजिटिव आपको रिजल्ट जरूर मिल जाएंगे। गुरु की जो राशि परिवर्तन से आपको बहुत अच्छे अच्छे शुभ समाचार मिलेंगे, खुशी की खबर मिलेंगे, सरकारी कार्य में फायदा मिल सकता है, आपके किसी भी सहकर्मियों के साथ अच्छा बर्ताव होंगे और सबसे अच्छा आपके तालमेल बैठ बड़े बड़े लोगों के साथ, किसी राजनीतिक पॉलिटिक्स क्षेत्र के व्यक्ति के साथ करियर में बहुत आगे बढ़ सकते हैं। किसी महिला के साथ करियर की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। प्रोफेशनल लाइफ को लेकर या पर्सनल लाइफ को लेकर देखें भी यहाँ पे बहुत ही चमत्कार होने वाली है, बहुत अच्छे रिजल्ट आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो देखिए इस वर्ष जो महत्वपूर्ण है आपका अच्छा बैंक बैलेंस बनाकर नौकरी में किसी महिलाओं के साथ सिल्क एवं अन्य किसी ऑनलाइन ट्रेडिंग लेकर आपको यहाँ पे नई ऊंचाई में आप प्रयास करेंगे तो ऐस और धन की साथ साथ कई शुभ ऐसे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। निरंतर धन की वृद्धि होगी, मानसिक शांति मिलती रहेगी। Mesh Rashi वाले जातक एवं जातिकों के लिए 2025 का जो वर्ष है करियर को लेकर यह बहुत सारी जो अधूरी अधूरी जो ख्वाहिश थी वो पूरी हो जाएगी। आपके जो अधूरे सपने थे ये पूरे हो जाएंगे, इसमें कोई शंका की बात नहीं है। देखिए स्वास्थ्य के हिसाब से बात करें अगर हम 2025 के लिए Mesh Rashi के लिए स्वास्थ्य के लिए चर्चा करेंगे तो यह वर्ष आपके लिए स्वास्थ्य के लिए काफी शुभ रहने वाला है। दोस्तों ये वर्ष आपके लिए स्वास्थ्य के लिए कोई समस्या नहीं रहेगी, बहुत ही उत्तम रहने वाला, बहुत ही आनंद रहने वाला है। अगर आप कई वर्षों से रोग बीमार से पीड़ित हैं, किसी की नस की समस्या है, किसी की हड्डी की समस्या है, किसी की घुटने की समस्या है, किसी को सिर की समस्या है, किसी को डिप्रेशन है, ये सारे अंत होने वाले हैं। तो बहुत उत्तम स्वास्थ्य का आनंद आपको मिलने वाला है। लेकिन यहाँ पे हमने तो बता दिया, लेकिन आप उसे स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, आप मांस मदिरा को खाएंगे, सेवन करेंगे, स्वास्थ्य में लापरवाही करेंगे, ये नहीं, ये मत करना। लेकिन स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, ग्रहों के साथ साथ आपके लिए स्वास्थ्य बहुत अच्छा मिलने वाला है। 2025 के लिए सेहत को लेकर आप कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। खान पान को थोड़ा सा आप ध्यान जरूर दें और इसकी जो वर्ष की शुरुआत है जो अच्छी लेकर आपके स्वास्थ्य की सेहत को अच्छे से लेकर आएगा। किसी मेडिकल चेक कराने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप योगा, ध्यान, मेडिटेशन दैनिक रूप में आप समावेश करते हैं तो Mesh Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो खुद की आप ये कोशिश करें कि आपके स्वास्थ्य में कोई असर ना पड़े। देवगुरु बृहस्पति की शुभ जो दृष्टि है, उत्तम आप एक सेहत के मालिक बन जाएंगे और आध्यात्मिक क्षेत्र में, धर्म कर्म में आपकी रुचि होगी, वेद शास्त्रों की जो है ज्ञान की प्राप्ति होगी। 2025 के लिए आपके पवित्र मन और पवित्र विचार की उत्पन्न होगी। तो देखिए सेम आप किसी गुरु हैं या किसी वाचक हैं तो आपके लिए बहुत सारी सफलता मिल जाएगी। अगर आप कोई शिक्षक हैं तो आपके लिए काफी सफलता मिलने वाली है। 2025 को लेकर मन धार्मिक कार्यों में लगेगा।
आपका धन दान पुण्य में खर्च होगा, आप पुण्य को कमाएंगे, आपके घर में खुशियां की माहौल बना रहेगा, आपके घर में शुभ कार्य करते रहेंगे। इस वर्ष 2025 का जो वर्ष है आपके बड़े बड़े खुशखबरी आपको मिलने वाले हैं। आपके घर में मंगलिक कार्य होने वाले हैं। आपके घर में विवाह के शुभ अवसर को जो विवाह अभावित जातक हैं, आपकी जो संतानें हैं, जो माता पिताओं को बहुत सारी खुशी मिलेगी। आपके घर में किसी संतान का आगमन हो सकता है। आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी एवं स्वास्थ्य उच्च रहने वाला है, एकाग्रता का वृद्धि होने वाला है। नियमित रूप से मेडिटेशन करें, तो नियमित रूप में योग अभ्यास करें, मेडिटेशन करें, जिससे मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य दोनों को लेकर बहुत अच्छा रहेगा। आपके मेडिटेशन से आपके तनाव कम हो जाएंगे। विद्यार्थियों के लिए मेडिटेशन करें, मेंटल हेल्थ को लेकर आप जागरूक रहने की कोशिश करेंगे, आत्मविश्वास बढ़ोतरी होगी। देखिए 2025 का जो, जो ग्रह हैं ये Mesh Rashi के लिए काफी पॉजिटिव एनर्जी लेकर आएंगे, जिससे योग व्यायाम करना आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा, जिससे आत्मविश्वास की बढ़ोतरी करेंगे। तो 2025 का जो आत्मविश्वास की वृद्धि के साथ साथ स्वास्थ्य भी मिलेगा और आपकी मानसिक शक्ति की ऊर्जा मिलेगी। इस वर्ष आपके पेट से थोड़ी सी जुड़ी सी समस्या, कब्ज जैसे या आपके थोड़े पेट में समस्या हो सकती है, लेकिन इसमें प्रशस्त पानी के सेवन करें। स्वास्थ्य को लेकर आपको बिल्कुल चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। तो इसमें खान पीन को ध्यान देंगे, योगा करेंगे, ध्यान करेंगे, मेडिटेशन में शामिल हो जाएंगे, तो आपके युवाओं के लिए जो है, जो युवती हैं, जो Mesh Rashi के कन्या या युवा हैं, इनके लिए देखा जाए पॉजिटिव नया सोच ही पाएंगे आप, तो पॉजिटिव बदलाव आएगा, आत्मविश्वास बढ़ोतरी होगी। 2025 के लिए जो वर्ष है Mesh Rashi के लिए बहुत सारे आप फल फूल और दूध और आपको किसी सब्जियों का शामिल जरूर करना है। तो इससे आपके जीवन में जितनी ग्रहों की पॉजिटिव एनर्जी है उससे दुगना आप जीवन में चमत्कार करेंगे, दूसरों की मार्गदर्शन करेंगे और धन के विशेष को लेकर, बिजनेस को लेकर, करियर को लेकर जिन किसी भी क्षेत्र में अत्यधिक लाभ उठा पाएंगे। तो दोस्तों अब प्रेम रिलेशन के लिए अगर बात करें, 2025 का जो वर्ष है Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए वैवाहिक जीवन के लिए बहुत शानदार है। इस वर्ष जो पति पत्नी के रिश्ते हैं इसके लिए देखा जाए तो बहुत सारी परिवार में खुश और समृद्धि को लेकर आएगा। पति पत्नी के जो रिश्ते, जो बिगड़े हुए रिश्ते थे, ये पुनः मिलन होंगे, एक आपस में प्रेम की बढ़ोतरी होगी, प्रभाव बहुत ज्यादा रहेगा, प्रेम का भावना बहुत ज्यादा रहेगा। एक दूसरे के दिल में आप यहाँ पे घुसेंगे, एक दूसरे की भावना को समझने की कोशिश करेंगे, बुझने की कोशिश करेंगे। 2025 का साल है, परिवार में सुखद का अनुभव आप जरूर करेंगे। 2025 को लेकर गुरु की जो परिवर्तन है, इससे प्रसन्नता आपके जीवन में स्वाद प्रदान करेंगे। मैरिड लाइफ को लेकर, मैरिड लोगों को लेकर यह वर्ष बहुत अच्छी शुरुआत होने वाली है। अपने पार्टनर के साथ रिश्ते बहुत ही नजीकता और प्रेम का भाव आपको बढ़ते हुए देख पाएंगे। तो 2025 के लिए यह वर्ष आनंदमय प्रतीत होने वाला है, प्रतीत होने वाला है। हर निर्णय को लेकर आप पार्टनर का सहयोग ले पाएंगे। तो यहाँ पे खुशी से कोई कम नहीं है, कोई गम नहीं है। तो देखिए इस वर्ष आपको मिलाकर कुल देखा जाए तो बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय भी आप ले सकते हैं। लव बर्ड्स के लिए यह वर्ष शुरुआत बहुत अच्छी रहेगी। आपके जीवन में प्यार की शानदार वर्षा होने वाली है। तो पिछले कुछ समय से बीच में मतभेद चले रहे थे, तो अब आपके जीवन में नई शुरुआत होने वाली है। जो समस्याएं थी, जो मतभेद थी, ये अंत होने वाली है और फूलों की बहार होने वाली है। तो Mesh Rashi जो जातक जातिकाएं हैं, लव मैरिज जो करना चाहते हैं, इस वर्ष से घर परिवार की मंजूरी मिल जाएगी। घर परिवार आपके पक्ष में रहेंगे। जो सिंगल जातक जातिकाएं हैं उनके लिए रोमांस की शुरुआत होने वाली है। प्रबल संभावना, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी यहाँ पे मिल रही है। आपके जीवन में प्रेम के नए बीज अंकुर हो जाएंगे। जैसे आप किसी पौधे को लगाते हैं, अंकुर छोड़ते हैं, ऐसे ही आपके प्रेम में आपके अंकुर निकल सकते हैं। अधिकतम समय आपके प्रेमी के साथ आप गुप्त तंग से गुजरेंगे। तो इस वर्ष के मध्य भाग में इस और मोहब्बत में डूबते रहेंगे। नया साल का एहसास भरपूर लुत्फ उठाने में आपको बहुत सारा आनंद जरूर मिलने वाला है। 2025 के लिए आपके जीवन में प्यार की इसकी कोई कमी नहीं रहेगी। 2025 के माध्यम को लेकर देखें परिस्थिति सब कुछ बदलने वाला है। केतु पंचम भाव में रहेगा और राहु आया भाव में रहेगा। इससे आपके जीवन में रिश्ते में थोड़ी सी कठिनाई की प्रभाव हो सकती है, लेकिन आप इसके लिए उपाय क्या करें गुरुजी बोलेंगे तो देखें, आप देखें इसमें आप राहु और केतु का मंत्र जप करें या आप किसी मंगलवार के दिन एवं शनिवार के दिन आप ओम राम राहवे नमः ओम किम केतवे नमः मंत्र का इससे आप जप कराएं किसी पंडित से, किसी गुरु से, या इसकी शांति कराएं तो आपको बहुत सारे और भी पॉजिटिव एनर्जी आपको मिल जाएगी। तो कठिन की ये जो कठिनाई है जो राहु केतु के कारण से ये अंत हो जाएंगे। जीवन में छोटी-छोटी बातों को लेकर जो काना सुनी होगी ये अंत हो जाएंगी। जीवन साथी के साथ आपके जुड़ाव कम होंगे अगर राहु केतु के साथ अगर आप इसको शांति नहीं कराएंगे तो तनाव थोड़ी सी बना सकती है। तो इसीलिए लव बर्ड्स को लेकर इस समय खास आपको राहु केतु को ध्यान में रखकर आगे बढ़े। आपके जीवन में किसी चमत्कारी से कमी नहीं होने वाली है और आपके रिश्ते में विश्वास कमी नहीं होगी, आपका रिश्ता नहीं टूटेगा। रिलेशनशिप को लेकर Mesh Rashi वाले जातक के लिए आत्मविश्वास बनी रहेगी। तो Mesh Rashi के लिए अपने इस परेशानियों को खत्म कर देंगे और पॉजिटिव एनर्जी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों 2025 की जो रिश्ते हैं ब्रेकअप भी आपके लिए अंत हो जाएगी। राहु केतु के कारण से कभी-कभी प्रेम रिलेशन को लेकर थोड़ी सी समस्याएं आ सकती हैं। 2025 को घर परिवार में राहु केतु के कारण से कलह झगड़े हो सकते हैं, परिवार में सुख को कमी करा सकता है, लव लाइफ में गलत शंकाएं एवं गलत फहमी को उत्पन्न कर सकता है। तो इसीलिए राहु केतु की आप विशेष करके किसी गुरु के साथ, किसी ज्योतिषियों के साथ, किसी पंडितों के साथ आप शांति कराएं। तो ऐसा करने से आपके जीवन में जितनी भी गलत फहमी है वो अंत हो जाएगी। अगर बहुत अच्छे एक टिप्स दे दूं मैं आपको 2025 के लिए, राहु केतु के लिए जो अशुभ प्रभाव है, आप एक सूखा हुआ नारियल लें, किसी भी मंगलवार शनिवार के दिन में या बिहीवार एवं शुक्रवार के दिन में आप उसमें अलग-अलग अन्न डालें, कम से कम 9 प्रकार के अन्न उस नारियल में डालें और उसमें एक में शक्कर डाल दें और किसी भी सुबह नहा धोकर शुद्ध पवित्र होकर आप उस नारियल को आपके सिर में बार करें। 108 पटक ओम राम रावे नमः, ओम केम केतवे नमः उस दोनों नारियल को घुमाएं अलग-अलग मंत्रों द्वारा और इसको किसी सुनसान जगह में लेकर इसको गाड़ दें और पीछे मुड़कर ना देखें। ऐसा करने से भी राहु और केतु का प्रभाव कम हो जाएगा, आपके लिए पूर्ण रूप से पॉजिटिव एनर्जी आपको मिल जाएगी, आप सफल हो जाएंगे, आपके जीवन में कोई बाधाएं कोई संकट नहीं आने वाली है और परिवार में खुशी मिलेगी और जो लव लाइफ में भी आपके लिए खुशी मिल जाएगी। तो ये काम जरूर करें, आपका जीवन बदलने वाला है। 2025 को लेकर बहुत ऐसी खुशियां आपके Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए मिलने वाली है, क्योंकि Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए ये गतिशील साहसी आत्मा के साथ साथ आप आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि आपका ये वर्ष है 2025 के लिए आने वाली जो जीवन में आपको व्यापार को लेकर, परिवार को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर काफी उन्नति के रास्ते में बढ़ जाएंगे। जो अधूरे जो कार्य थे ये वर्ष पूरे पूरे हो जाएंगे। तो सपना जो देख रहे थे ये भी पूरे होने वाले हैं, आपको इसमें कोई शंका नहीं है। 2025 को लेकर इस वर्ष आपके जो भी बाधाएं थी, जो भी संकट थी, ये सब कुछ आपके लिए परिवर्तन होने वाले हैं। बस जल्दबाज में निर्णय ना लें। तो देखें इसमें मंगल का जो प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है और गुस्सा बहुत ज़्यादा रहता है। Mesh Rashi किसी से झुकना नहीं चाहता, तो इसीलिए Mesh Rashi के व्यक्ति जो होते हैं थोड़े से मतलबी भी होते हैं, तो ये इतने खराब भी नहीं होते, लेकिन आपको थोड़ा सा अपने जल्दबाज में और गुस्से को कंट्रोल करके आगे चलें तो आपका 2025 का वर्ष है आपके लिए काफ़ी अच्छा। कार्यस्थल में परिवर्तन, आपके जीवन में परिवर्तन, काम के सिलसिले में विदेश यात्रा, पढ़ाई के सिलसिले में विदेश यात्रा, व्यापार को लेकर विदेश यात्रा, बहुत सारी मुनाफाएं आपके लिए, उच्च पद प्रतिष्ठा आपको मिलेगी। घर परिवार की जो परेशानी है वो दूर हो जाएंगी, रिलेशन जो लव लाइफ की जो परेशानी है ये अंत हो जाएंगे, आपके धन जो कर्ज थे वो अंत हो जाएंगे। 2025 को लिए अगर देखें स्वास्थ्य में भी काफ़ी अच्छा आपको मिलने वाला है। अगर कोई गलत फहमी है ये भी अंत होने वाले हैं। आप पूर्ण रूप से एक सफल व्यक्ति के रूप में आपकी पहचान होने वाली है। तो 2025 का जो वर्ष है आपके लिए बहुत ही शुभ समय चल रहा है। तो आप इस वर्ष जो आने वाला जो 2025 के लिए है ये कोई भगवान की कृपा से कम नहीं है, किसी वरदान से कम नहीं है। तो समय का सदुपयोग करके आगे बढ़ें। दोस्तों, अगर आपकी कोई जिज्ञासा है, कोई आ, कोई मन में कोई बात उत्पन्न हुई है तो हमें आपका जो कमेंट है कमेंट बॉक्स में जरूर करें और लिखें, उस कमेंट का हम रिप्लाई जरूर देंगे। तो दोस्तों, आप सबका नया साल 2025 बहुत सारी खुशी से और सुख शांति से बीते, आपकी हर इच्छा मनोकामनाएं पूर्ण हो जाए। जय भारत माता, जय जय माँ शेरावाली। अगर आप एक सच्चा प्रेमी हैं, आप भारतवासी हैं, तो हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, वीडियो को शेयर करेंगे तो माता की कृपा जरूर मिलेगी और कमेंट बॉक्स में जय भारत माता जरूर लिखें। राधे राधे। श्री गणेशाय नमः। नमो नारायण मित्रों, राधे राधे। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं 2025 के लिए Vrish Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए कैसा रहेगा 2025 का वर्ष, आपके जीवन में शुभ और अशुभ फल क्या कैसा रहने वाला है। देखिए, 2025 का साल आने वाला है, तो ये 2020, 21, 22, 23 और 24 से Vrish Rashi के जातक जातिकाओं के लिए आने वाला 2025 का वर्ष तो कैसे रहेगा आपके करियर में, बिजनेस में, व्यापार में, रोग एवं कर्ज के लिए, परिवार के लिए, किसी पॉलिटिक्स क्षेत्र के लिए, विदेश के लिए, हर एक क्षेत्र के लिए देखा जाए तो आपके लिए नया साल क्या कैसा रहने वाला है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। नए साल 2025 की आप सबको बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं आपके परिवार को, आपको। तो देखिए, नए साल आपके लिए खुशी लेकर आ जाए तो मैं यही प्रार्थना करता हूं, आपके जो सारे सोचे हुए सपने पूर्ण हो जाए और आपके लिए सब कुछ जो ख्वाहिश अधूरी थी वो पूरी हो जाए। तो 2024 के लिए जो समय था इससे भी अच्छा आपको 2025 में शुभ रिजल्ट आपको मिल जाए, यही भगवान से प्रार्थना करते हुए आज हम आगे बढ़ेंगे। Vrish Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए स्वास्थ्य को, करियर को लेकर, आर्थिक पक्ष को लेकर, लव लाइफ को लेकर, आपके प्रत्येक काम एवं जीवन को लेकर हम कामना करेंगे, भगवान से कि प्रार्थना करेंगे आपका जीवन सफल हो। तो आज हम Vrish Rashi के लिए चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। तो अगर आपके मन में कोई जिज्ञासा हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आप एक सच्चा भारतीय हैं, अगर आप भारत माता को प्यार करते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर प्यार करें। तो आपको ऐसे नई नई जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल से मिलती रहेगी। तो एक शेयर और जय भारत माता जरूर लिखें कमेंट बॉक्स में। तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें दोस्तों। तो इसमें आज हम Vrish Rashi की वाले जातक जातिकाओं के लिए बात करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं। Vrish Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए नया साल 2025 का वर्ष है, इसमें कैसा रहने वाला है। तो देखिए, Vrish Rashi में शुक्र का प्रभाव बहुत ज्यादा रहता है। शुक्र इस राशि के मालिक हैं और ये जो शुक्र हैं मीन राशि में उच्च रहते हैं, Kanya Rashi में नीच रहते हैं। और जो शुक्र देव हैं इनके दो राशि हैं, एक तुला राशि एक वृष राशि। ये दो राशि में शासन करते हैं। तो Kanya Rashi में नीचे रहते हैं तो मीन राशि में उच्च रहते हैं। तो 2025 के लिए अगर Vrish Rashi के बारे में चर्चा करेंगे तो Vrish Rashi के जो जातक हैं ये खुला दिमाग वाले हैं, खुला एंजॉय वाले हैं और पैसा में लक्ष्मी की कृपा बहुत ज़्यादा रहती है। और ये थोड़ा खाना, अच्छा खाना, शॉपिंग करना, कला संगीत क्षेत्र को ये बड़ी रुचि रखना, इनके काफ़ी ज़्यादा ऐसे परिणाम इनके जीवन में मिलती हैं। तो Vrish Rashi के लिए 2025 को लेकर कुछ परिणाम शुभ मिलने वाले हैं, सकारात्मक और पॉजिटिव एनर्जी आपको मिलने वाली है। इस वर्ष आपके जीवन में सुख दुख दोनों मिला हुआ स्वाद आपको मिलेगा। देवगुरु बृहस्पति आपके दूसरे भाव में गोचर करेंगे। जीवन में कुछ उतार चढ़ाव तो आएंगे ही। Vrish Rashi के जातक जातिकाओं के लिए वाणी में बहुत सुधार होगी, वाणी से और दूसरे व्यक्ति को प्रभावित पाएंगे। आर्थिक जीवन के क्षेत्र में निर्णय लेंगे, सोच समझ कर करें, जल्दबाज में कोई कार्य ना करें। अगर आप Vrish Rashi के जातक हैं, आपको बड़े-बड़े इन्वेस्ट करने से पहले अच्छे से उसकी रिसर्च करें, किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह जरूर लें या आपने किसी वृद्ध व्यक्ति के या बुजुर्ग व्यक्ति की सलाह लेना बहुत काफ़ी आवश्यकता है। अगर किसी की जो नॉलेज है बिजनेस के क्षेत्र में बड़े-बड़े आप अगर आप इन्वेस्ट करने की सोच विचार कर रहे हैं तो उसमें बहुत अच्छी रिसर्च आपको होना चाहिए या आपको स्वयं को अनुभव होना चाहिए, उसके बारे में जानकारी होना चाहिए, तभी आगे बढ़ना। किसी के कहावत में आकर अगर आप बड़े-बड़े इन्वेस्ट करते हैं या किसी की लोभ लालच में आकर आप इन्वेस्ट करते हैं तो उस पैसा डूब भी सकता है। तो यहाँ पे आपको बहुत सोच समझ कर आपको कदम चालने होंगे। तो यहाँ पे जल्दबाज में कार्य ना करें। अगर आप ऑनलाइन से, डिजिटल मार्केट से या किसी में भी सट्टा पट्टा में, अगर जुआ ताश में अगर इस समय आप अगर इन्वेस्ट करने की सोच विचार कर रहे हैं तो थोड़ा सा दूर ही रहेंगे तो अच्छा है। 2025 के जो साल है Vrish Rashi के लिए कष्टदायक भी हो सकता है, आर्थिक नुकसान भी हो सकता है। अगर आपके जल्दबाज के कारण से, गुस्से के कारण से किसी की कहावत में आएंगे तो आपके लिए यहाँ पे धन की हानि हो सकती है। योजना की कमी के कारण से, गलत निर्णय लेने के कारण से आपकी धन की हानि हो सकती है 2025 में। बीच में कुछ जुड़ा हुआ कार्य अगर देखें, इसमें इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, आपके जीवन में बड़े-बड़े कुछ परिवर्तन हो सकते हैं, आपके निजी जीवन रिश्तों में कुछ ना कुछ लापरवाही हो सकती है। तो यहाँ पे आपको 2025 का वर्ष है Vrish Rashi के लिए सोच समझकर, बहुत ही सोच समझकर, बहुत बुद्धि का योग लगाकर आपको काम करने होंगे Vrish Rashi के लिए, जातक जातिकाओं के लिए। देखिए, अगर Vrish Rashi के लिए अगर मैं करियर के बारे में बात करूं 2025 के लिए Vrish Rashi जो जातक जातिकाएं हैं, करियर के हिसाब से देखा जाए तो यह वर्ष आपके लिए यहाँ पे दृष्टिकोण से कुछ ऐसा है जो मिले जुले परिणाम आपके मिलेंगे। दुख और सुख दोनों आएंगे, संघर्षण भी होगा, लाभ भी होगा, खुशियां भी आएंगी, गम भी होंगी। शुरुआत का ये वर्ष है, कार्य में सफलता तो मिल जाएगी, नौकरी में सफलता मिलेगा, बिजनेस में सफलता मिलेगा, आपके संबंधी आर्थिक धन को लाभ हो सकते हैं। शनि की गोचर आपके इनकम भाव में रहेगी, इससे धन की वृद्धि होगी। विदेश जाने के जो सपने देख रहे हैं उनके लिए पूरे हो जाएंगे। मेहनत को आपको लेकर यहाँ पे बहुत सारी सवारी अच्छा धन को मिलने वाला है। शनिदेव की जो गोचर है, इनकम में वृद्धि होती रहेगी, नौकरी में कोई समस्या नहीं रहेगी, नौकरी में परिवर्तन आता रहेगा। यहाँ पे करियर को लेकर आप अच्छा धन लाभ इनकम जरूर कर सकते हैं, बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। 2022 का जो राहु दसवें भाव में गोचर कर रहा था, तो इस समय 2025 में आपके लिए यहाँ पे देखा जाए तो काफी अच्छे अवसर आपके मिलेंगे। तो यहाँ पे देखा जाए आकस्मिक बदलाव होने वाले हैं। राहु की गोचर अच्छे बुरे परिणाम आपको लेकर आएगा, ऐसा नहीं है कि आपके लिए चमत्कार कर देगा, लेकिन राहु और केतु खराब हो सकते हैं आपके लिए। अचानक धन लाभ की और हानि की योग दोनों बनाएंगे, जिसके कारण से आर्थिक पक्ष में कुछ आपके लिए उतार चढ़ाव आ सकते हैं। तो यहाँ पे सोच समझ कर काम करें, आपकी बजट बिगड़ सकते हैं। केतु सुख भाव में जाकर बैठा है तो नकारात्मक परिणाम और विद्यार्थियों के लिए इस गोचर सही नहीं होगा, बहुत मेहनत करने होंगे। करियर के हिसाब से नुकसान हो सकता है। इन्वेस्ट करने की सोच विचार कर रहे हैं तो सोच समझ कर ही इन्वेस्ट करें। और इस अवधि आपके मानसिक चिंतन या मानसिक तनाव भी ज़्यादा हो सकते हैं, आपके भविष्य को लेकर परेशानियां हो सकती हैं, मन में बेचैनी हो सकती है, कुद्र बढ़ सकता है। तो आपको संभल कर काम करने होंगे 2025 के लिए। जो नौकरी एवं करियर बिजनेस जो भी है, देखिए इनके लिए आप, आप स्वयं बुद्धिमान बने तो आप हर कदम कदम में किसी का विश्वास बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि आपके जीवन में गलती भी हो सकती है, इस दौरान से भारी पड़ सकता है। तो आपके विरोधी का आपको सामना करना पड़ सकता है, शत्रु का सामना करना पड़ सकता है। तो पार्टनरशिप के साथ साथ नुकसान भी होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। परिस्थिति कदम विपरीत नजर आएंगे, तो हर कार्य में अत्यधिक आपको मेहनत करनी पड़ सकती है। तो सफलता आपके लिए हासिल करने में बहुत सारी ऐसी कठिनाइयाँ आ सकती हैं। शारीरिक कारण के कारण से या शारीरिक रोगों के कारण से भी आपके लिए अच्छे अच्छे मौके छूट सकते हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, खान पीन में ध्यान दें, स्वास्थ्य को ध्यान दें। अगर स्वास्थ्य ही आपका खराब रह गया तो आप जीवन में कैसे प्रगति करेंगे, प्रगति कर नहीं पाएंगे, क्योंकि आपकी बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कार्य छूट जाएंगे। तो यहाँ पे स्वास्थ्य को लेकर स्वयं को आपको देखभाल करने होंगे, स्वयं का डॉक्टर स्वयं बनना होगा, क्योंकि अच्छे अच्छे मौके, अच्छे अच्छे व्यापार व्यवसाय के दृष्टिकोण से आप छूट जाएंगे। आपके लिए जो लाभ है 2025 के लिए जो सपने देख रहे थे वो अधूरे हो जाएंगे अगर आप अपने स्वास्थ्य को केयर नहीं करेंगे, आप सोच विचार काम नहीं करेंगे, तो बुद्धि का प्रयोग नहीं करेंगे, जो सपने देख रहे थे वो अधूरे हो जाएंगे, आप पीछे धकल जाएंगे। तो इसके लिए आपको पहले ही सजग होना है, पहले ही अच्छे काम करने, अच्छे कर्म करो और उसके बाद आगे बढ़ते रहेंगे। मेहनत होगी, लेकिन मेहनत तो सबको करना पड़ता है, किसी के कर्म के बिना तो फल तो मिलता नहीं है। कर्म तो जरूर करें, कर्म करेंगे तो फल जरूर मिलने वाला है, क्योंकि शनि जो न्याय के ग्रह हैं, देवगुरु जो धार्मिक ग्रह हैं, आप निरंतर कर्म करेंगे, शुभ कर्म करेंगे तो ग्रह भी विवश हो जाएंगे आपके भाग्य को बदलने के लिए। तो अत्यधिक मेहनत आपके फल मिले जाएंगे, अच्छे अच्छे व्यापार व्यवसाय के दृष्टिकोण से आपको सफलता मिल जाएगी। बस किसी की बात नहीं सुनना है और किसी बुजुर्ग व्यक्ति के अपने माता पिताओं को बात जरूर सुने। किसी अच्छे जो सकारात्मक विचार के जो जातक है, जातिकाएं हैं, व्यक्ति हैं, उनके पक्ष में रहें। आप गलत रास्ता को छोड़ दें, गलत व्यक्ति के साथ उठ बैठ छोड़ दें, तो आप सही मार्ग को अपनाएं। छोटी छोटी गलतियों के कारण से बहुत बड़े बड़े परिणाम आपको भुगतना पड़ सकते हैं। तो इसीलिए किसी भी लापरवाही बिल्कुल ना करें। 2025 का जो वर्ष है आपके लिए सच्ची एक प्रगति को लेकर आगे बढ़े और आप उस क्षेत्र में सफल हो जाएंगे। करियर को लेकर आपकी प्रमोशन होगी, वेतन में वृद्धि होगी, सरकारी काम में आपको सफलता मिल जाएगी। और इस समय करियर को लेकर थोड़ी सी धीमी तो हो सकती है, लेकिन उतार चढ़ाव हो सकती है, थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। इस समय आप किसी धार्मिक पक्ष में दान पुण्य करें, आपकी ग्रहों की स्वस्ति शांति करें, जीवन की जितनी भी परेशानी है वो हट जाएगी। आपके कर्मचारी के साथ किसी के खिलाफ षड्यंत्र रच सकते हैं, कोई जो आपके जो साथ में काम करते हैं वो आपके लिए षड्यंत्र रच सकते हैं, क्योंकि शत्रु बहुत ज्यादा है। तो शत्रु से बच के रहने की कोशिश करें। खोया हुआ विचलित तनावग्रस्त आपको महसूस करा सकते हैं। शत्रु के कारण से पटक पटक आपके जीवन में बाधाएं आ सकती हैं। प्रोफेशनल लाइफ में तनाव एवं आपकी पर्सनल लाइफ में देखने को मिल सकता है, जिसके कारण से आप दोनों के बीच में ये तालमेल ठीक नहीं रह सकता है। इसीलिए करियर में आपके लिए मध्यम परिणाम है। तो आपकी जो प्रगति देखकर, मेहनत को देखकर यहाँ पे शत्रु जलते रहेंगे। तो ऐसे शत्रु को जलाने के लिए और भी जलाने के लिए आप अपने काम में पीछे नहीं हटना है, आपको पीछे बिल्कुल नहीं हटना है। भगवान की परीक्षा को आप स्वीकार करें, कर्म करें तो आप सफल जरूर हो जाएंगे दोस्तों। तो देखिए, अगर मैं अगर बात करूं आर्थिक पक्ष को लेकर 2025 के लिए जो Vrish Rashi है, Vrish Rashi के लिए किस्मत के सितारे, Vrish Rashi के लिए 2025 का जो आर्थिक दृष्टिकोण से कुछ उतार चढ़ाव यहाँ पे भी मिलने वाले हैं। कुछ आर्थिक तंगी बनी रह सकती है आपके जीवन में, कुछ देरी परिणाम तो मिलेंगे ही, खर्चे अचानक वृद्धि होने वाले हैं, आपके आमदनी में कमी हो सकती है, बजट बिगड़ सकता है। तो इससे पहले ही देखिए, हमने आपको छह महीने पहले ही इस rashifal को बता रहे हैं, तो आप इसमें अभी से धन को बचत करने की कोशिश करें, आप बैंक बैलेंस को सेविंग करने की कोशिश करें, क्योंकि आपका बजट यहाँ पे ना बिगड़े। तो अभी से आप बजट को लेकर थोड़ा-थोड़ा बैंक बैलेंस कर देंगे। अगर छः महीने तक आप सेविंग भी करेंगे तो पूरा वर्ष के लिए खाने के लिए आप पैसा जोड़ पाएंगे। तो इसीलिए अभी से खर्च कम कर दें, बैंक बैलेंस को बचत करने की कोशिश करें, इन्वेस्ट करते हुए सोच समझ कर करें। किसी को पैसा दे रहे हैं, कर्ज दे रहे हैं तो सोच समझ कर दें। तो इस समय या 2025 को किसी को कर्ज मत देना। तो इसीलिए बिजनेस पार्टनर में अगर आप पार्टनर किसी के साथ काम कर रहे हैं तो इस समय या 2025 में मत करें, पार्टनर में हाथ मत डालें। तो इसलिए बिजनेस को लेकर आपके लिए आर्थिक डील करते हुए किसी व्यक्ति को शेयर कभी ना करें, किसी को अपनी गुप्त जो राय है उसको शेयर ना करें। नौकरी में कुछ परेशानियां कष्टदायक हो सकती है, इसीलिए आपको किसी भी अपने गुप्त रहस्य को शेयर ना करें। आर्थिक नुकसान हो सकती हैं। आपके आध्यात्मिक चिंतन को कार्य में छोड़कर ध्यान केंद्रित करने होंगे तो सकारात्मक परिणाम आपको मिलेगी। प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने के लिए अगर चाहते हैं तो किसी अनुभवी व्यक्ति का सलाह और जरूर लें, इससे आपको प्रॉपर्टी में काफ़ी अच्छा लाभ मिलेगा। कल को जाकर देखिए आर्थिक तंगी की अनुभूति कम हो जाएगी, व्यर्थ खर्चे तो बढ़ेंगे ही, सोच समझ कर खर्च करना होगा, धन बचत होंगे और आपके जीवन में आ, कुछ भी हो 2025 के लिए बेहद शुभ रहने वाला। धीरे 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 आपकी रफ्तार पकड़ती रहेगी। जैसे आप फोकस करते रहेंगे, जितना फोकस करेंगे उतने ही आपको सफलता मिलने वाली है। अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे, आमदनी के अच्छे रास्ते बन जाएंगे, नौकरी में भी अच्छी संभावना हो जाएगी। बस आपको ये है कि धैर्यता रखना है, जल्दबाजी में कोई काम नहीं करना है, किसी की बात को जल्दी विश्वास नहीं करना है 2025 के लिए। अगर यहाँ पे धन की बात करें, धन की बात करेंगे तो आकस्मिक धन की वृद्धि होने वाली है। विदेश जाकर जो पढ़ने वाले जातक जातिकाएं हैं उनके लिए काफी अच्छा रिजल्ट मिले कि आर्थिक स्थिति मजबूत बनाने की कोशिश करेंगे तो अभी से बचत करने मैंने बता दिया आपको, तो पिछले उधार चुकाने में भी कामयाब हो जाएंगे, आपकी सफलता मिलेगी। आपके साथ जो भी तंगी थी वो अब जीवन में सुधार होने वाला, दिन प्रतिदिन जैसे दिन बीतते रहेंगे अच्छे अच्छे से रिजल्ट आपके जीवन में आते रहेंगे। तो शुभ भी अशुभ भी दोनों हैं, तो उतार चढ़ाव आपको मिलेगा ही। इसीलिए आपको धन के क्षेत्र में लेकर किसी को ऋण कर्ज देना, किसी को पैसा देना, किसी के क्षेत्र में अगर आप किसी की बातों में आकर लगानी इन्वेस्ट करना, ये कार्य को छोड़कर आप बचत के साथ साथ जो काम कर्म कर रहे हैं उसी को निरंतर देने की कोशिश करें। आपके जीवन में कोई कमी कमजोरी नहीं रहेगी। 2025 को लेकर जल्दबाज में आकर कोई कार्य करते हैं तो इसमें आपको नुकसान ही भुगतना पड़ेगा, लेकिन सोच समझकर बुद्धि का प्रयोग कर कर अगर आप काम करते हैं तो इसमें देखिए कोई भी समस्या आपके जीवन में नहीं रहेगा, तो आपके जीवन चमत्कार होने वाले हैं। अगर अब मैं यहाँ पे बात करूँ 2025 के लिए वैवाहिक जीवन के लिए पति पत्नी बीच के रिश्ते के लिए बात करें, इस समय आपके 2025 के जो घर सदस्य के साथ कुछ मनमुटाव के योग बने हैं, तो एकादश भाव में गोचर करा हुआ ग्रहों के कारण से धीरे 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 कुछ बदलाव तो हो जाएंगे। शनिदेव आया भाव में बैठेंगे, इससे कुछ बदलाव होंगे, भाग्य के साथ आपको मिलने वाला है, आमदनी के स्रोत बढ़ जाएंगे। व्यापारी में अगर व्यापार के क्षेत्र में कुछ सौदा मुनाफा मिलने वाला है, जॉब को लेकर चेंज करने के अवसर मिलेंगे। विशेष करके 2025 में कुछ फलदायक और कुछ पहचान होने वाली है। इस आबादी आपके बिजनेस को लेकर छोटी छोटी यात्राएं पार्टनर के साथ, पति पत्नी के बीच के रिश्ते को लेकर यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं रिजल्ट। और नौकरी में व्यापार में उत्तम परिणाम भी मिलेंगे, विदेश घूमने के अवसर मिलेंगे, विदेश के क्षेत्रों से आकस्मिक आपको लाभ मिलने वाले हैं। विदेश जाकर नौकरी करने वाले जातक के लिए व्यापार में चार चांद लागने वाला है। पति पत्नी बीच को रिश्ते को लेकर आपके लिए यहाँ पे इतना अशुभ नहीं है, तो आपके रिश्ते अच्छे रहेंगे। रुका हुआ फंसा हुआ कार्य में आपके दोनों के साथ सफलता मिल जाएगा। उत्तम सेहत के लिए लाभ, परेशानियां भी हो सकती हैं, लेकिन राहु जो है इस ग्रह के कारण से दूसरे भाव में दृष्टि है, नकारात्मक परिणाम जरूर लेकर आएगा। इसे खर्च कराने की कोशिश करेगा। पारिवारिक समस्या को थोड़ा सा सामना करा सकता है। तो कुछ उधार खर्चे आपकी मुश्किलें बढ़ा सकते हैं। किसी को एक रुपया उधार नहीं देना है। परिवार में पति पत्नी बीच में मनमुटाव हो सकती है, रिश्ते में खटास आ सकती है। इसके कारण से वाद विवाद से दूर ही रहें, किसी की बात को जल्द विश्वास ना करें तो जीवन में जो परेशानी है वो अंत हो जाएगी। Vrish Rashi के लिए 2025 में अपनी सुरक्षा एवं परेशानी अंत के लिए करें। रोजाना तुलसी के पौधे में जल चढ़ाएं, तुलसी माता की पूजा करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करें। आपके हर काम में आपको सफलता जरूर मिल जाएगी। तो घर में हर दिन झाड़ू पोछा ना करें, एक बार झाड़ू पोछने से नेगेटिव एनर्जी समाप्त हो जाती है। पटक पटक घर में झाड़ू और पोछा ना करें, इससे पॉजिटिव एनर्जी समाप्त हो जाएगी। आप हर एक मंगलवार एवं शनिवार के दिन में थोड़ा सा नमक डालकर एवं फिटकरी डालकर पोछा लगाएं, जिससे आपके जीवन में अत्यधिक आपको सफलता मिल जाएगी, घर में पॉजिटिव एनर्जी मिलती रहेगी। और अगर आप किसी बिजनेस को कर रहे हैं या व्यापार को कर रहे हैं तो किसी भी बिजनेस में, व्यापार में आपको लोबन धूप को जला दें, जिससे आपके जीवन में जो परेशानियां हैं, जो बिजनेस में जो परेशानियां हैं वो अंत हो जाएगी। आपके लिए पॉजिटिव एनर्जी जरूर मिल जाएगी। अब स्वास्थ्य के बारे में चर्चा करें। देखिए स्वास्थ्य के बारे में Vrish Rashi के जो जातक जातिकाएं हैं 2025 के लिए काफ़ी अच्छा ही है, इतना अच्छा बुरा भी नहीं है कि आपके लिए बहुत स्वास्थ्य की खराब होगी, हॉस्पिटल का वास होगा, ऐसा नहीं है। 2025 के लिए आप फिटनेस रहेंगे, लेकिन आपको थोड़ा सा खान पीन में सुधार करने होंगे। योगा, ध्यान, मेडिटेशन करते रहें। अत्यधिक आपके लिए तनाव, मानसिक दबाव ये सारे समाप्त हो जाएंगे, क्योंकि योगा, ध्यान, मेडिटेशन अगर करेंगे, धार्मिक पक्ष में आपकी रुचि बढ़ जाए तो आप उत्तम स्वास्थ्य को प्राप्त करेंगे और आप निरंतर अच्छे कर्मों में आगे बढ़ते रहेंगे। लाभ को प्राप्ति होगी, आपके बिजनेस व्यापार नहीं छूटेंगे, आप अच्छे अच्छे शुभ अवसर को आप अपने हाथ में ले पाएंगे। तो सकारात्मक एनर्जी और आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलती रहेगी, इसके कारण से बीमारी से छुटकारा मिल जाएगा। तो बस आपने स्वास्थ्य को स्वयं आप खुद डॉक्टर बने और स्वास्थ्य की केयर जरूर करें। तो खान पीन की सुधार करें, आप हरी साग सब्जियों का विशेष कर समावेश करें, फल की समावेश जरूर फूड में जरूर करें। दैनिक रूप में ब्रेकफास्ट में थोड़ा सा खान पीन का सुधार करने की कोशिश करें। आप मांस, मदिरा, शराब से दूर रहें। ऐसा करने से आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो सेहत के लिए देखा जाए तो भोजन में थोड़ा सा रात को सोने से 3 घंटे पहले ही भोजन को करें और रात को थोड़ा कम हल्का भोजन करें। तो यहाँ पे आपकी जो Vrish Rashi की महिलाएं हैं उनके लिए दोनों तरफ से एक्टिव रहेंगे और मानसिक तनाव की कमी थोड़ी सी रह सकती है। इसमें अगर आप मेडिटेशन का सहारा लेंगे तो यहाँ पे बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। 35 वर्ष की उम्र की जो महिलाएं हैं उनके लिए डाइट अधिक ध्यान रखना होगा, क्योंकि हार्मोन चेंज का समय है और यूनिटी पावर बढ़ाने वाले विटामिन ज़्यादा लेने चाहिए आपको। रिफाइंड मैदा, चीनी का इस्तेमाल कम करना चाहिए 2025 के लिए। जो Vrish Rashi के जातक हैं, इससे दैनिक रूप में आप योगा, ध्यान, मेडिटेशन करेंगे, अच्छी सेहत आपको मिलने वाली है और इसमें जो भी परेशानी आएगी उस आप उस परेशानी को लड़ सकते हैं। तो 2025 के लिए स्वास्थ्य के लिए ध्यान जरूर दें। डाइजेशन संबंधित समस्या हो सकती है, परेशानी हो सकती है। शारीरिक रूप में अगर आप पैदल यात्रा करते हैं, सवेरे वॉक करते हैं, इवनिंग वॉक करते हैं, देखिए, और खान पीन को सुधार करेंगे तो आपके यहाँ पे कोई समस्या बिल्कुल नहीं रहेगी। तो यहाँ पे उत्तम श्रेष्ठ स्वास्थ्य आपको प्रदान करेंगे, शक्ति बढ़ेगी, मानसिक फिटनेस का ध्यान दें और आपको डेली रूटीन बनाएं स्वास्थ्य के लिए और मनोरंजन, डांस, पैदल यात्रा, खान पीन में आप एक टाइम टेबल जरूर बनाएं जिससे आपके लिए सारी जो परेशानियां हैं वो दूर हो जाएगी, मानसिक तनाव जो है दूर हो जाएगी, डिप्रेशन जो है वो कम हो जाएगी। आपके लिए उच्च स्वास्थ्य मिलने के कारण से आप अच्छे अच्छे पॉजिटिव एनर्जी को प्राप्त कर पाएंगे। तो आपके जीवन में शानदार, दामदार, बहुत अच्छा जीवन जो प्राप्त होगा और आप प्रत्येक क्षेत्र में, किसी भी क्षेत्र में आप लड़ पाएंगे। तो आपके लिए काफ़ी अच्छे अच्छे पॉजिटिव एनर्जी आपको मिलने वाली है। अब देखें प्रेम रिलेशन के लिए आपके रिश्ते के बारे में चर्चा करेंगे। जो रिलेशन में है, प्रेम रिलेशन में है, विवाह करने के लिए सोच विचार कर रहे हैं, उनके लिए 2025 का वर्ष है वो कैसा रहेगा, इसके बारे में भी बहुत महत्वपूर्ण भविष्यवाणी है। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए शुरुआत करते हैं 2025 का जो वर्ष है, Vrish Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए प्रेम रिलेशन के बारे में चर्चा करेंगे। प्रेम रिलेशन 2025 के लिए आपके जीवन में प्यार की ग्रहों की चाल बता रही है। देखिए आपके यहाँ पे कुछ खट्टे मीठे रिजल्ट आने वाले हैं। प्रेम रिलेशन को लेकर आपकी प्रेम विवाह तो हो जाएगी, आपका प्रेम विवाह नहीं छूटेगा। आपको कहीं परेशानी पहले ही हो जाए कि ऐसा है कि आप छूट जाएंगे, ऐसा नहीं। आपका प्रेम जीवन में खट्टी मीठी तो होती रहेगी, लेकिन उसका आनंद और भरपूर मनोरंजन भी लेंगे। तो 2025 की शुरुआत में लव लाइफ में बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। प्रेम जीवन बहुत मजबूत रहेगा, प्रेम के रिश्ते की शुरुआत होगी, नई प्रेम की शुरुआत होगी, आपको प्रेम के प्रस्ताव आएंगे। अगर आप अभावित हैं और विवाहित जातक के लिए भी देखा जाए तो आपके लिए काफ़ी अच्छा है, लेकिन ऐसा नहीं है प्यार की फीलिंग आपको हो सकती है। आपके जीवन में सच्चे प्यार की कमी नहीं रहेगी। तो बस आप शांत और मिठास भाव से पेश आने की कोशिश करें। तो प्यार के हिसाब से देखा जाए तो अगर आप अभावित हैं, विवाह योग्य हैं तो विवाह हो सकते हैं। आपके माता पिता हैं आपके लिए मंजूर हो जाएंगे विवाह के लिए। अगर आप जीवन साथी की तलाश कर रहे हैं तो इस साल ये खत्म हो जाएगा, आपके जीवन साथी समय में आपको मिल जाएगा। प्यार के चक्कर में मैरिड लाइफ को लेकर एकदम स्मूथ रहेंगे, जिसे सही अच्छे चलने की संकेत कर रहे हैं। शनिदेव की कृपा बनी रहेगी। बीच में थोड़ी सी जो कंट्रोल है आपके गुस्से को और अपने मन को कंट्रोल करने की कोशिश करें। मैरिड लाइफ को लेकर या प्रेम रिलेशन को लेकर बीच में लिव इन में रहने वाले जातक जातिकाओं के लिए बहुत ही शानदार रहने वाला Vrish Rashi की जातक जातिकाओं के लिए यहाँ पे जितनी भी गलत फहमियाँ थी वो दूर हो जाएंगे, आप चिंता ना करें। खूबसूरत अनुभव आपको करने को मिलेगा।
2025 के लिए इस अवधि आप बहुत अच्छे अच्छे अनुभव के साथ साथ गुजरेंगे, बेहतर होगा। आपके रिश्ते में मीठी यादों को लेकर आप बिल्कुल चिंता नहीं करना है, आपके लिए काफ़ी अच्छा है। इस अवधि आपके पारिवारिक जीवन में कुछ मुश्किलें थोड़ी सी हो सकती है। जीवन साथी के साथ रिश्ते में कड़वाहट भी हो सकते हैं किसी तीसरे पक्ष की जो व्यक्ति के हस्तक्षेप के कारण से, या आप अगर दूसरे की बात सुनते हैं परिवार में ये तनाव का माहौल खड़ा कर सकते हैं। आपके कोदर में काबू पाने की कोशिश करनी होंगे। आपको रिश्ते में दूरियां हो सकती है अगर आपके कारण से, तो भविष्य में जोड़ी चिंताएं आपको दूर करनी है। आपको बिल्कुल शांत स्वभाव से आगे रहना है। संतान यदि विवाह योग्य है तो उनके लिए उत्तम विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। अच्छे कुल घराने में विवाह होने के योग हैं, तो चिंताएं छोड़ दें, बस कर्म करें। आप कर्म फल योगी हैं तो आप फल के दाता भगवान हैं, तो आप कर्म योगी हैं, बस कर्म करते रहें। अच्छे कर्म करेंगे तो बस कर्मों में भरोसा करें, प्यार के भरोसे बनाई रखें। रिश्ते के संबंध को लेकर काफी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। ओवर पॉजिटिव अब आपको यहाँ पे नेचर रिश्ते आपके प्यार के नाजुक डोर यहाँ पे बंधे हुए देखे हुए हैं, बस आपको सुधार करने हैं। जबरदस्ती खींचेंगे डोरी तो टूट जाएगी, लेकिन जबरदस्ती डोरी को नहीं खींचना है। बलपूर्वक डोरी को मत खींचे, बुद्धि से बहुत प्यार से डोर को खींचें तो यहाँ पे प्यार की डोरी मजबूत हो जाएगी, आप प्यार के बंधन में बांध जाएंगे दोस्तों। तो देखिए परिवार के रिश्ते, कलह, माहौल, ये पारिवारिक जीवन में जो भी हैं, इसको भाई बहनों के साथ रिश्ते अच्छे करने की कोशिश करें, भाई बहनों के साथ लड़ाई झगड़ा ना करें। इस वर्ष 2024 को है कुछ ना कुछ सरप्राइज आपके जीवन में आने वाली हैं, तो बेहद रोमांटिक भी रहेगा। साथ में मूवी, डिनर के साथ डेटिंग के डेटिंग के लिए, हनीमून के लिए यहाँ पे आप आगे आगे जा सकते हैं। माता पिता के साथ संबंध काफ़ी अच्छे रहेंगे, परिवार में काफ़ी अच्छे रहेंगे। बस आपको सबके साथ मिलकर अच्छा प्रेम भाव के साथ पेश आने की कोशिश करें। आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। 2025 में आपका सब कुछ बदल जाएगा। Vrish Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए जो भी उम्मीदें थी, जो परिवार के साथ यात्रा करने की उम्मीदें थी, जो ईमानदारी जो आपके पक्ष में है, इनको देखा जाए आपका सब कुछ यहाँ पे परिवर्तन होने वाला है। आपको चिंता करने की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है। इस आपके मेहमान को घर में आ सकते हैं। कुछ चुनौतियों को भी आप धैर्यतापूर्वक उसको अंत करने की कोशिश करें, अपने चरित्र को मजबूत बनाने की कोशिश करें। 2025 का साल है, आप प्रगति के मार्ग में आगे बढ़ेंगे। Vrish Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए प्यार का रोमांच, विवाहित जोड़ों के लिए अंतर्गत क्षणों में आप सजाएंगे। अभावित व्यक्तियों के लिए चुनौती भी आ सकती है, लेकिन सब ये आपके कारण हो सकते हैं। लेकिन अगर आप बल की प्रयोग ना करें, बुद्धि का प्रयोग करें, किसी अच्छे व्यक्ति का सुझाव लें, गलत व्यक्ति का संगत छोड़ दें, गलत चीज़ों का सेवन ना करें, तो जैसा खाना वैसा वचन। तो देखिए जैसा आपके रिश्ते हैं वैसे आपके स्वभाव होंगे। तो अच्छे अच्छे रिश्तों के साथ जोड़ेंगे, अच्छे पॉजिटिव एनर्जी व्यक्ति के साथ जोड़ेंगे तो बस आपके जीवन में सफलता ही मिलेगा। किसी गुरु की शरण में जाएं, किसी धार्मिक स्थान में जाएं, आपको मन में बहुत शांति मिलती रहेगी। तो यहाँ पे तनाव लेने की कोई जरूरत नहीं है। 2025 के लिए अपने आप को देखभाल करने की वर्ष है। तो वित्तीय क्षेत्र में आपको अभी से बचत करने की कोशिश करें। कुछ चुनौतियां आएगी भी, आप उससे बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिल जाएगा। तो किसी को धन ना दें, आप किसी शिवलिंग रूम में शिवलिंग का आप अभिषेक कराएं, रुद्र अभिषेक करा दें तो 2025 के लिए आपके लिए सब कुछ बदल जाएगा। इस वर्ष कार्यस्थल को लेकर वो या नई योजना बना सकते हैं, नौकरी में बदल सकते हैं, अपने व्यवसाय को बदल सकते हैं। वरिष्ठ किसी सहकर्मियों के साथ आपका तालमेल अच्छा बनने की संभावना है। लंबी दूरी की यात्रा होने की योग है। ऋण भी आप ले सकते हैं और किसी क्षेत्र में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे योग हैं आपके जीवन में, पेशेवर जीवन में प्रगति खुशी के योग हैं, लेकिन बस आपको धैर्यता के साथ काम करने की कोशिश करें तो इस वर्ष 2025 का वर्ष है, चमत्कार ही चमत्कार आपको मिलने वाले हैं। राधे श्याम, हर हर महादेव, जय शंभू, जय महादेव। अगर आप सच्चा भारतीय हैं, अपने भारत माता को प्यार करते हैं तो जय माता जी, जय भारत माता कमेंट बॉक्स में लिखें। एक पटक नहीं सात पटक लिखें और वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब, एक लाइक जरूर करें दोस्तों। जय माता जी, जय श्री हनुमान जी, राधे राधे, जय शंभू। साई नमः, नमो नारायण मित्रों, राधे राधे। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे 2025 के लिए जो Mithun Rashi के जातक एवं जातिका हैं, जो माता और पिताएं हैं, उनके लिए 2025 का साल है कैसा रहने वाला है, आपके जीवन में क्या कैसा रहने वाला है, आपके जीवन में खुशी और गम क्या लेकर आएगा। 2025 के लिए आपके प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, संतान के लिए, उच्च शिक्षा के लिए, बिजनेस एवं व्यापार के लिए कैसा रहेगा, आप कौन से शिखर में पहुंच जाएंगे। देखिए, संपूर्ण भविष्यवाणी आज हम बात करेंगे Mithun राशियों के लिए 12 महीने की जो भविष्यवाणी है 2020, 21, 22 और 23, 24 जैसा भी बीते, लेकिन 25 के लिए ये कैसा रहने वाला है 2000। तो दोस्तों, आप एक सच्चा भारतीय और प्रेमी हैं तो वीडियो को जरूर लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय भारत माता जरूर लिखें। और वीडियो को आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण बातें करेंगे जिसके लिए आपको संपूर्ण जानकारी यहाँ से मिल जाएगी। तो दोस्तों, राधे राधे, जय माता जी, जय श्री हनुमान जी। Mithun Rashi के लिए आने वाला 2025 किसी भगवान के वरदान से कम नहीं है। हर इच्छा, हर मनोकामना सब पूर्ण हो जाएगी। नववर्ष 2025 के लिए देखा जाए तो सब कुछ बदलने वाला है। तो आप सबको नए साल 2025 के लिए आपके परिवार आपको बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं और आपके इष्ट देव और पितृ देवताओं की कृपा आपको मिलते रहे जीवन में और कोई किसी दुख का आपको सामना करना ना पड़े, तो दिन प्रतिदिन आपके लिए प्रगति हो जाए, हम भगवान से यही प्रार्थना करते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं Mithun Rashi.
Mithun Rashi के लिए देखा जाए 2025 का जो वर्ष है, ये वर्ष आपके लिए सब कुछ परिवर्तन होने वाला है। इसमें जो Mithun Rashi के जातक एवं जातिकाएं होती हैं, इसमें बुध ग्रह का बहुत ज्यादा प्रभाव होता है और Mithun Rashi होती हैं ये बहुत चालाक और बुद्धिमान और बिजनेस माइंड के होते हैं और मैथमेटिक के लिए देखा जाए, बैंक जागीर के लिए देखा जाए तो ये बहुत ही अच्छे माने जाते हैं। किस्मत का बंद दरवाजा हमेशा खुल सकता है आपके लिए 2025 के बाद। आपके जीवन में देवगुरु बृहस्पति आपके प्रथम भाव में गोचर करेंगे, जिसके शुभ परिणाम आपको मिलने वाले हैं 2025 के लिए। आपकी हो जाएगी बल्ले बल्ले और आपके शुभ परिणाम के साथ साथ जीवन में सुख की वृद्धि होगी, समृद्धि की वृद्धि होगी, बुद्धि की वृद्धि होगी, धन की वृद्धि होगी, भविष्य महालक्ष्मी की कृपा आपको प्राप्ति होगी। 2025 को लेकर आप किसी भी कार्य में बहुत सफलता प्राप्ति करेंगे। आपके जीवन में जल्दी ही आपके बहुत कार्य सफल हो जाएंगे। कई वर्षों के अधूरे जो कार्य थे जो सारे पूरे हो जाएंगे। आपके घर में शादियां शनियां बच सकती हैं। अगर आप विवाहित जातक हैं तो आपके लिए संतान पुत्र प्राप्ति की रत्न प्राप्ति होगी। तो देखें यहाँ पे आपको शिक्षा के क्षेत्र में अपार सफलता मिलने वाला है। लग्न में देवगुरु बृहस्पति बैठेंगे तो पंचम सप्तम भाग्य स्थान में आपके देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि होगी, जिसके कारण से अपार अपार सफलता मिलने वाले हैं। तो देखिए धार्मिक कार्यों में आपका रुचि बढ़ेगा। आप बहुत सारे ऐसे मंदिरों की यात्रा कर सकेंगे, बहुत सारे मंदिर में जाएंगे जिससे आप दान पुण्य आपको मिलेगा। तो देखिए कर्म क्षेत्र को लेकर भी बहुत अच्छी है। पार्टनर के बीच में बहुत अच्छा सफलता आपको मिलेगी। पति पत्नी बीच के संबंध को बहुत अच्छे मिलेंगे। शारीरिक मानसिक रूप से आप धार्मिक संचर में एवं स्वास्थ्य के लिए देवगुरु बृहस्पति हर कार्य में आपको सफलता प्रदान करेंगे 2025 के लिए। Mithun Rashi के लिए हर क्षेत्र में आपको कामयाब बनाएंगे। आर्थिक रूप से यह गोचर Mithun Rashi वाले जातक एवं जातिकों के लिए नए नए कार्यों के लिए नए नए रूप से देखा जाए तो यहाँ पे बहुत सारा फायदेमंद है। आप विदेश से धन कमा सकते हैं, किसी और रास्ते से धन कमा सकते हैं। आपके एक बिजनेस नहीं कई बिजनेस हो जाएंगे। नए नए स्रोत साधन से आपको धन कमाने के रास्ते मिलेंगे। तो यहाँ पे कोई नया कार्य करने में आप प्रारंभ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा समय आपका काया पलट होने वाला है 2025 के लिए। भविष्य में बहुत फायदेमंद रहेगा। समाज में आपको मान सम्मान की वृद्धि होने वाली है, प्रतिष्ठा बढ़ने वाला है। कर्म क्षेत्र कार्य क्षेत्र में उत्तरदायित्व तक मिलेंगे आपके लिए। विद्यार्थियों के लिए बहुत शुभ समय रहेगा। बहुत भाग्यशाली हैं आप 2025 के लिए। तो देखिए आपके शिक्षा के क्षेत्र में आप विदेश जाकर शिक्षा आर्जन कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं, या हायर आप किसी भी हायर स्टडी आपके लिए आपका जो सपना था वो पूरे हो जाएंगे। तो आप इस साल बहुत जल्दी ही आप एक शिखर में पहुंच सकते हैं और सुनहरे अवसर आपको मिलेंगे। पढ़ाई में जो मेहनत कर रहे हैं, थोड़ी सी मेहनत में से आपको सफलता मिलने वाली है। आपको बहुत मीठा स्वाद चखने को मिलेगा। इस वर्ष किस्मत का बंद जो दरवाजा था ये खुल जाएगा Mithun Rashi के लिए। तो अगर कई वर्षों से आप रो रहे थे, चिल्ला रहे थे, आपके जीवन में सफलता नहीं हो रही थी, आपके जीवन में बहुत सारी बाधाएं आ रही थी, देखिए 2025 का बस इंतजार करें, आपके लिए पूरे जीवन में बल्ले बल्ले होने वाली है। तो देखिए यहाँ पे विदेश जाकर आप पूर्ण रूप से शिक्षा अर्जन कर सकते हैं, विदेश में जाके बिजनेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे ट्रैवल के लिए पूरी योग बनी हुई है। तो 2025 के लिए शनि की जो गोचर है, द्वितीय भाव में गोचर करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण बदलाव आएगा आपके सुख सुविधा में, वैवाहिक जीवन में सुख की वृद्धि होगी दोस्तों। तो चार चांद लगने वाला है। कारोबार से जुड़े जो जातक जातिकाएं हैं उनके लिए व्यापार में उन्नति होगी, आप उसका अंदाजा न ला सका ऐसा है। तो आपके जो व्यापार के क्षेत्र में जो व्यापार से जुड़े जो जातक हैं उनके लिए तो देखा जाए तो कोई अनुमान ही नहीं लगा सकते, इतनी लाभ आप अर्जन करेंगे। जीवन में दिन दुगनी रात चौगुनी करके प्रगति और सफलता मिलने वाली है Mithun Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए। कारोबार में उन्नति होगी। तो इस आबादी में घर में किसी नन्हे मुन्ने किलकारी गूंज सकती है। अगर जो विवाहित जातक हैं, जो जिसके संतान की प्लानिंग कर रहे हैं, तो देखिए पुत्र की रत्न प्राप्ति हो सकती है। आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां एक ही बार 2025 को आने वाली है, जो खुशी की कोई सीमा नहीं रहेगी। आपके आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी बनी रहेगी। 29 मार्च 2025 को शनि का गोचर Mithun Rashi के दसम भाव में हो जाएंगे। शनि का दसम भाव में गोचर करना नौकरी के जातक एवं जातकों के लिए, जो बिजनेस के लिए बहुत सारा उन्नति देंगे, बहुत अच्छे फल बनेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। तो आपको कोई बाधा, कोई अवरोध यहाँ पे कोई नहीं आने वाली है। तो आप लोगों के लिए उन्नति मिलेगा ही, आपको कोई बड़ा महत्वपूर्ण पद मिलने वाला है। तो देखिए अगर आप प्रमोशन नहीं हुआ, वेतन में वृद्धि नहीं हुई, आप नौकरी कर रहे थे, बहुत परेशान थे, तो यहाँ पे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे 2025 को लेकर Mithun Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए। अगर यहाँ पे देखें 2025 के लिए तो 29 मई 2025 को राहु Mithun Rashi के नवम भाव में गोचर करेंगे। इस दौरान आपकी उच्च शिक्षा पाने के लिए आपको और भी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे जो विदेशों से। फिर आप बिजनेस संबंधी काम करेंगे, विदेश की यात्रा कर सकते हैं, विदेश को लेकर किसी बिजनेस के हिसाब से जा सकते हैं, शिक्षा के हिसाब से जा सकते हैं, ट्रैवल के हिसाब से जा सकते हैं। यहाँ पे भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट राहु के हिसाब से भी मिल जाएंगे। अपने पिता के स्वास्थ्य को थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है।
और सेहत के लिए खास ध्यान रखना होगा। 29 मई 2024 को केतु तृतीय भाव में गोचर करेंगे तो पराक्रम आपको सांस और वृद्धि करेंगे। देखिए, आप किसी से नहीं झुक सकते, आपके प्रत्येक कार्य को सफलता ही सफलता मिलने वाली है। तो 2025 का जो Mithun Rashi है, Mithun Rashi के लिए सेहत के लिए चकाचक रहने वाली है। आप तन और मन से खुद एकदम स्वास्थ्य को महसूस करेंगे। अगर आप बहुत सालों से रोग में बीमार थे, आपको कोई औषधि काम नहीं कर रही थी, कोई डॉक्टर रोग का पता नहीं लगा रहा था, तो यहाँ पे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। 2025 को लेकर आपकी जीवन स्वयं का परिवर्तन होने वाला है। तो यहाँ पे उच्च स्वास्थ्य की योग बनेंगे। जीवन में बहुत एकदम आपके लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जी बनी रहेगी। Mithun Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए 2025 के अनुसार यह साल आपके जीवन में बहुत अच्छे बदलाव को लेकर आएगा। यह साल हर उन्नति को लेकर भाग्यशाली आपका रहेगा। वर्ष भर आप भाग्यशाली व्यक्ति के रूप में आपकी पहचान होगी। आपके धन धान्य कोई भी कमी नहीं रहेगी, किसी महान सम्मान में कोई कमी नहीं रहेगी। यह साल आपके शांति का अनुभव आप प्राप्त करेंगे। भगवान की कृपा मिलेगी। आप किसी भगवान के वरदान से कम नहीं है। 2025 को लेकर जो Mithun Rashi के जातक जातिकाएं हैं, देखिए अगर कोई जीवन में समस्या भोग रहे हैं, अगर कोई समस्या थी, अगर आप कोई रो रहे थे, चिल्ला रहे थे, आपके पास धन नहीं बचत हो रही थी, आपके प्रेम जीवन में समस्या थी, पति पत्नी बीच में समस्या थी, कोई भी समस्या हो 2025 को आपके लिए सारी समस्याएं अंत हो जाएगी। और भगवान शिव की आप पूजा करें। पूजन करने से बुधवार के दिन भगवान श्री गणेश की पूजा करें और दुब चढ़ाएं। ऐसा करने से आपके जीवन में और भी सुख और शांति समृद्धि की वृद्धि हो जाएगी। आप छल कपट और बेईमानी कानूनी कार्यों से दूरी रहें। आप इससे अपशय और बदनामी हो सकती है, लेकिन अपने काम को प्राथमिकता करें और कर्म को करें। देखिए रातों रात आपका भाग्य परिवर्तन हो जाएगा दोस्तों। तो Mithun Rashi के लिए अब हम आर्थिक पक्ष के लिए चर्चा करेंगे। आर्थिक पक्ष आपके लिए बैंक बैलेंस को लेकर, पैसे को लेकर, आपके किसी इन्वेस्टर को लेकर देखा जाए तो यह साल आर्थिक दृष्टि से बहुत ही भाग्यशाली रहने वाले, साक्षात लक्ष्मी और कुबेर देव का कृपा आपके लिए मिलने वाला है। अलग अलग इस तरह से कई स्रोत से आपको धन की वृद्धि होने वाली है। आप धन कमा सकते हैं। देखिए आप विदेशों से धन कमा सकते हैं, ऑनलाइन मार्केट से, डिजिटल मार्केट से, मीडिया से, किसी सोशल मीडिया से, देखिए किसी बिजनेस से, एवं आपके कई सारे ऐसे अवसर होंगे जिससे आपको कोई अनुमान ही नहीं लगा सकता। इतने अच्छे धन को आप कमा सकते हैं। तो धन की वृद्धि हो सकती है, अच्छे अवसर आपको मिलेंगे। पिछले वर्ष के तुलना में 2025 का वर्ष है, भगवान की कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी। इतने अच्छे धन को आप कमा पाएंगे। आर्थिक तंगी जो अनुभव आप आज तक भोग रहे थे, कर रहे थे, वो सारी अंत हो जाएगी। बिजनेस के हिसाब से देखा जाए तो ये आपके लिए पैर जमाने की कोशिश करने वाले लोगों के लिए किसी अमृत से कम नहीं है। ये वर्ष बहुत अच्छा रहेगा, हर आपकी कार्य सफल हो जाएंगे और आपकी प्रतिभा में निखर आ जाएगा। आपका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहेगा। बिजनेस को लेकर, करियर को लेकर आप एकदम आप आगे उठ पाएंगे। इनमें आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। व्यापार के हिसाब से भी शुरुआत आप तगड़ मुनाफा कमा सकते हैं। तो यहाँ पे आपके बहुत पॉजिटिव एवं सकारात्मक एनर्जी आपको मिलने वाली है। 2025 को लेकर कामकाज के हिसाब से भी आप बेहतर उन्नति और आर्थिक रूप से भी बहुत अच्छे कंट्रीब्यूशन पावर आपको बढ़ोतरी होगी। आपकी मेहनत में रंग लाएगा। 2025 को राहु नवम भाव में भाग्य स्थान में रहेगा, जिससे आपकी गोचर, इससे आपको बहुत अच्छे सकारात्मक पॉजिटिव एनर्जी आपको मिलती रहेगी। आप आगे बढ़ते रहेंगे 2025 के लिए। आप विदेशी भूमि में अचानक कोई बिजनेस को लेकर या कर्म कर रहे हैं या जॉब कर रहे हैं, कुछ भी हो आपके लिए यहाँ पे भी बहुत अच्छे पॉजिटिव एनर्जी आपको मिल जाएगी। आपके धन कमाने के लिए बहुत अच्छे सुनहरे अवसर आपको मिलेंगे। यदि आप नौकरी बिजनेस को लेकर किसी विदेशी कंपनी को लेकर आप काम कर रहे हैं, बिजनेस ट्रिप को लेकर बहुत अच्छा आपको यहाँ पे लाभ मिलने वाला है। 2025 में बहुत अच्छी बड़ी प्लानिंग आप कर सकते हैं, चाहे फिर बिजनेस से जुड़े हैं या किसी क्षेत्र से जुड़े हैं। इस आप किसी स्टार अगर आप करना चाहते हैं, शुरुआत करने चाहते हैं, किसी संगीत क्षेत्र से जुड़े हैं या आप किसी बड़े-बड़े बिजनेसों से, किसी होटल व्यवसाय से जुड़े हैं, किसी का उद्योग धंधा से जुड़े हैं, देखिए आपके लिए यहाँ पे चार चांद ही लगने वाला है। भाग्य का आपको साथ मिलने वाला है। हर हर चीज आपके लिए शुरुआत कर सकते हैं। आपके लिए दीर्घ आबादी के लिए लाभ होने वाला है। बहुत सफलता आपको प्राप्त हो सकते हैं। आप किसी शेयर मार्केट से जुड़े इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छी आर्थिक लाभ होने वाली है। पार्टनर के साथ साथ आप काम कर सकते हैं। ये वर्ष जो Mithun Rashi के जातक हैं, इसमें साक्षात लक्ष्मी की कृपा बरसती रहेगी। साल भर बहुत फायदेमंद रहेगा। आपके भरोसेमंद व्यक्ति के साथ मिलकर भी आप प्रत्येक काम को शुरुआत करने में, बिजनेस में जितना फोकस करेंगे उतनी ही आगे बढ़ेंगे। Mithun Rashi के लिए इतनी तेजी से आपके बिजनेस को ग्रोथ कर पाएंगे कि आप अनुमान ही नहीं लगा सकते। इस वर्ष आपके जीवन में धन की कोई कमी नहीं रहेगी। प्रॉपर्टी क्षेत्र से जुड़ी जो डील के लिए आपके लिए बहुत ही सोच समझ कर कदम उठाने होंगे। तो देखिए 2024 के लिए किसी भी इन्वेस्टर हो या बिजनेसमैन हो, उसके लिए कोई समस्या इसमें रास्ते में नहीं आने वाली है। आपके रास्ते में कोई रुकावट नहीं आएगी। आप निरंतर आगे बढ़ सकते हैं। आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप प्रॉपर्टी से जुड़े मामले में बहुत ही लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जग जो भूमि से जुड़े हैं, जो घर खरीद चाहते हैं या प्लांट खरीदने चाहते हैं या किसी को बेचने चाहते हैं, डील करने से या किसी ट्रैवल एजेंसी से देखा जाए तो बहुत ही ज्यादा मुनाफा आपको मिलने वाला है। आपका नया घर, नया वाहन आप जरूर खरीद सकते हैं। ये इच्छा आपकी पूरी हो जाएगी दो हजार को लेकर। 2025 को बिजनेस सेक्टर से फूड सेक्टर जैसे क्षेत्रों में भी आप हाथ जमा पाएंगे। इसके अलावा फंक्शन इंडस्ट्री एवं वीडियोग्राफ जैसी फील्ड और आपको जो मीडिया की जो क्षेत्र है इससे भी बहुत सारे लाभ आपको प्राप्त हो सकते हैं। Mithun Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए 2025 की भविष्यवाणी में आपको लाभ मिलने वाला है, इसमें कोई शंका नहीं है। काम के साथ साथ आप पूर्ण रूप से परिवर्तन करेंगे, आपके मन विचार आप परिवर्तन कर सकते हैं 2025 को लेकर। आप अंतिम महीने तक आपके बिजनेस के लिए आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट, आपको पॉजिटिव एनर्जी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। आप आप स्वयं को भी आपको चकित कर दे कि आपका जो भाग्य था, जो आपका कर्म थे, जो आपके मेहनत थी, इसमें चार चांद लग जाएगी। भाग्य आपका साथ देगा, आपको कोई इसमें डाउट नहीं है, शंका नहीं है। आपको लाभ पूरे रूप से ध्यान रखें, आपके काम में फोकस करें, आपके हुनर होने के देखने को आपको स्वयं को मिलेगा। आपको हर व्यक्ति को प्रभाव में ले सकते हैं और आपके कई सामान्य कई अच्छे अच्छे मौके आपको मिलेंगे ही। और आपका जो फ्यूचर है कल के लिए जाकर आगे के लिए हो जाकर क्या होगा, इसके लिए आप चिंता मत करें। आपके बहुत अच्छे परिणाम और बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। आपके किसी भी प्रॉपर्टी डीलर हैं तो आपके लिए कामकाज में बहुत बहुत ही ज्यादा बेहतर आपके लिए रहने वाला, सकारात्मक रवैये के साथ साथ आपकी आर्थिक स्थिति भी बहुत ही बेहतर रहने वाली है, इसमें कोई शंका करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। आपके माता पिता भाई बहनों के साथ भी बहुत अच्छे पॉजिटिव आपको यहाँ पे रिजल्ट मिलते रहेंगे। अगर Mithun Rashi के जातक जब जातिक ही हैं, देखिए स्वास्थ्य के विषय में अगर हम चर्चा करें स्वास्थ्य कैसा रहेगा 2025 के लिए, तो इस वर्ष 2025 जो है स्वास्थ्य के लिए यह साल बहुत ही उत्तम पॉजिटिव एनर्जी और आपके लिए ऊर्जा लेकर आएगा। कोई रोग बीमार से बीमार थे और कई सालों से पीड़ित थे, अगर आपका रोग ठीक नहीं हो रहा था, बीमार पता नहीं लग रहा था, तो इस साल आप बहुत ही पूरा रूप से आपके स्वास्थ्य पूर्ण रूप से साथ देगा, ऊर्जा की वृद्धि होगी, आप सेहत की खिली खिली रहेंगे, आप खुश रहेंगे, आप खुद को फिट महसूस करेंगे, जिससे आपको और भी ऊर्जा मिलेगी नए नए काम करने के लिए, कर्म करने के लिए, कारोबार करने के लिए। जितनी भी परेशानी आप रो रहे थे, चिल्ला रहे थे, आपके जीवन में प्रत्येक शुभ कर्म को छूट रहे थे, इस समय आपके लिए ये सारी जो जितने भी सपने थे कई वर्ष के, जो माता पिताएं हैं, जो भाई बहनें हैं, देखिए 2025 के लिए आपके लिए चिंता मुक्त हो जाएंगे। छोटी मोटी परेशानियां भी आपको जल्दी ही पीछा छूट देंगे। आप हमेशा खुश रहने की कोशिश करेंगे, योगा, ध्यान, मेडिटेशन और करें, पैदल यात्रा करें, जितनी भी परेशानियां हैं और भी मुक्त हो जाएगी, आपको और भी पॉजिटिव एनर्जी आपको मिलती रहेगी, ऊर्जा मिलती रहेगी। आप गंभीर रोगों से परेशान नहीं होंगे, जिससे के कारण से आप प्रत्येक क्षेत्र में एक ऊर्जा से आगे बढ़ेंगे। आपको थोड़ा सा सिर दर्द या पीड़ित थे तो इस वर्ष आपके लिए छुटकारा मिल जाएगी, आपके लिए नई ऊर्जा मिलेगी। आपके स्वास्थ्य के प्रति सजग रहने की कोशिश करें, आप ज़्यादा टेंशन ना लें, बस आप अपने कर्म को बनाए रखें, अपने काम को प्राथमिकता दें। और आपके लिए इस प्रयास से आप विशेष करके फूड में आप हरी साग सब्जी, ताज़े फल फल का और जूस आप विशेष करके सेवन करें, स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें। तो आप हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी भी है। आपके विशेष करके इस समय स्वास्थ्य का अच्छा केयर करेंगे तो 2025 के लिए आपके लिए प्रत्येक क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए सफलता मिलती रहेगी। आपको कुछ नया सीखने की राह चाहत होगी तो भी वो पूरा हो जाएगा। दिमाग स्वास्थ्य रखने से आपके लिए बहुत सारी सकारात्मक की वृद्धि होगी। आप नए नए बिजनेस को, व्यापार को लेकर, परिवार को लेकर, किसी प्रेमी को लेकर अगर स्वास्थ्य अच्छा रहे तो एक दूसरे को साथ दे सकते हैं। शरीर में हेल्दी रखने से आपके हेल्दी भोजन के साथ साथ खूब पानी पीने की कोशिश करें, प्रतिदिन व्यायाम करें, पूरी नींद को लें, खासकर धूम्रपान से दूर बने रहें, मांस मदिरा से दूर बने रहें, तामसिक और मानसिक तनाव देने वाले भोजन को त्याग करें। और आप विशेष करके योग ध्यान में शामिल रहने से मानसिक शांति के साथ साथ आपकी एकाग्रता की बढ़ेगी और वृद्धि होगी, वेद शास्त्रों के ज्ञान की प्राप्ति होगी। 2025 को लेकर धार्मिक कार्यों में भी आप शामिल होने के अवसर आपको मिलेंगे। आपके परिवार के साथ साथ समय गुजरेगा। तो ऐसे हिसाब से Mithun Rashi के जातक जो जातिका हैं, परिवार के सदस्य में प्रेम की वृद्धि होगी, शुभ कर्मों की चर्चा होगी। तो देखिए आपके लिए यहाँ पे बहुत अच्छा है। और आप साथ में आपसी प्रेम के साथ साथ इस वर्ष के अंत के महीनों में भी आपके लिए थोड़ी सी पिता का स्वास्थ्य का केयर करना होगा, थोड़ी सी परेशानी आ सकती है। आप स्वयं को काबू रखना सीखें, जल्दबाज में कोई कार्य ना करें। आपको किसी भी हालत में डट के सामना करना होगा। जिंदगी में उतार चढ़ाव हमारे मानव जीवन में आते रहते हैं। तो 2025 का जो पारिवारिक खूबसूरती रहने वाली है, आपके घर में, परिवार में आपके माहौल बहुत अच्छे, पॉजिटिव एनर्जी आपके स्वास्थ्य पर रहेगा। तो घर परिवार में नियमित रूप से सभी को मेडिटेशन करने के लिए बहुत शुभ रहेगा। योग अभ्यास, मेडिटेशन, शारीरिक स्वास्थ्य ये बहुत अच्छे रहेंगे। तो यहाँ पे विद्यार्थियों के लिए मेडिटेशन से और भी अच्छी शिक्षा की प्राप्ति हो सकती है, आत्मविश्वास की वृद्धि होती है और शक्ति ऊर्जा की वृद्धि होगी, स्वास्थ्य में कोई समस्या नहीं आएगी। तो दोस्तों 2025 के लिए देखा जाए तो यह वर्ष आपके लिए सुनहरा अवसर लेकर आएगा। यहाँ पे अनुमान ही नहीं लगा सकते, आपके लिए स्वास्थ्य में भी बहुत अच्छी है। अब मैं यहाँ पे करियर के लिए ही बात करूँ, करियर के लिए अगर चर्चा करें, आपके बिजनेस एवं व्यापार अगर प्राइवेट सेक्शन है, जो सरकारी जागीरें कर रहे हैं, उनके लिए देखा जाए तो Mithun Rashi के लिए यह साल बहुत ही शानदार रहने वाला है, बहुत सफलता मिलने वाली है। इसके बाद भी आपकी सफलता की सीढ़ियां चढ़ सकते हैं। आपके जीवन में थोड़ी सी जो अच्छे परिणाम तो यहाँ पे आएंगे आएंगे। अगर आपके कर्म क्षेत्र में कोई परेशानी आप भोग रहे थे, देखिए इस वर्ष आपके लिए सारी इच्छाएं पूरी हो जाएगी, आपको अच्छी नौकरी मिल जाएगी। जो बेरोजगार जातक जातिकाएं हैं उनके लिए नौकरी बहुत अच्छी, सरकारी नौकरी या तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पे वो भी मिल जाएगी। आपका फ्यूचर प्लान के लिए आप सोचेंगे ही और आप मेहनत अपना प्रयास जारी रखें। Mithun Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए देवगुरु बृहस्पति जो प्रथम भाव में रहकर आपको बहुत सारी ऐसे पॉजिटिव एनर्जी आपको और बदलाव के साथ साथ आपके प्राइवेट नौकरी को लेकर या सरकारी नौकरी को लेकर अगर बेरोजगार थे उनके लिए तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे ही। ऑफिस में काम करने वाले टीम के साथ, सीनियर के साथ पूर्ण रूप से आपको सहयोग मिलने वाला है, आपकी प्रमोशन होगी और इम्प्रेस आप करने में सफल हो जाएंगे। संघर्ष और मेहनत में रंग लाएगी आपके लिए बहुत बड़ी जिम्मेवारी आपको प्राप्त हो सकती है, जिससे आपका इज्जत बढ़ने वाला है और सैलरी में वृद्धि होने वाली है। बहुत अच्छे इनकम आप कर सकेंगे। सैलरी में बढ़ोतरी होने के साथ साथ आपके जीवन में आपको संतुष्टि भी नजर आएंगे, परिवार में खुशियां आएगी, पदोन्नति के अवसर मिलेंगे, तरक्की आप दिन प्रतिदिन करते जाएंगे, सफलता के शिखर में चुम जाएंगे। तो यहाँ पे तरक्की के रास्ते में कांटे बिछाने का काम करेंगे, लेकिन शत्रु किनारा खुद ही लग जाएंगे। सूझबूझ कर काम करें, किसी को गहरी विश्वास मत करें। 2025 को शनि देव जो है Mithun Rashi के दसम भाव में रहकर करियर को चमकाने की कोशिश करेंगे। सरकारी विभाग से काम करने वाले जातक जो जातिक हैं उनके लिए अपहार रूप में अप्रियसित जो है लाभ मिलने वाले हैं। आप अपने कार्य में सराहना और आपकी प्रोफेशनल लाइफ जो है उसमें कुछ दबादब रहेगा, लेकिन आपकी छवि लोग प्रभावित होते हुए चले जाएंगे। आपको धन कमाने में कोई कमी नहीं रहेगी, आपके आय में इतना सारा धन को वृद्धि कर पाएंगे। तो दोस्तों चार चांद आपके जीवन में लग जाएगी, आप चिंता बिल्कुल नहीं करना है। 2025 को शुरू होने दें, आप स्वयं जीवन को बदलते हुए देखेंगे। तो 2025 में आप कमाल के कमाल के कार्य करेंगे। मन चाहे कॉलेज में एडमिशन हो सकते हैं, मेडिकल फील्ड में आप जा सकते हैं, परीक्षा में सफलता मिलने के साथ साथ राहु भगवान जो है, राहु ग्रह आपके नवम भाव को लेकर विदेश के भ्रमण कराएंगे। आप स्टडी के लिए विदेश जा सकते हैं, ट्रैवल के लिए विदेश जा सकते हैं, इनकम स्रोत धन की वृद्धि कर सकते हैं, आपके मित्रों से लाभ हो सकती है, बिजनेसों से नई ऊंचाई में आप पहुंच पाएंगे। करियर को लेकर देखे भी यहाँ पे बहुत अच्छे आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं। आपके साथ साथ आपके पारिवारिक जिम्मेवारी भी निभा पाएंगे। 2025 को लेकर आप बहुत भाग्यशाली के रूप में आपकी पहचान होगी। विद्यार्थियों के लिए भी देखा जाए तो बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल जाएंगे, अच्छे कंपनी से जुड़ने के अवसर मिल जाएंगे, मल्टीनेशनल कंपनी से आप विदेशी इंटरनेशनल कंपनी से जुड़ने के अवसर मिलेंगे। यहाँ पे ट्रैवल से भी आपको धन को लाभ होगा। Mithun Rashi के लिए 2025।
का जो वर्ष है दोस्तों, उनके लिए करियर में बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट आने वाले हैं। तो अब हम प्रेम के बारे में चर्चा करेंगे। जो रिलेशन में बैठे हुए हैं उनके लिए बात करें, देखो फैमिली लाइफ के लिए देखा जाए तो यहाँ पे बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, स्वास्थ्य के लिए अच्छे रिजल्ट हैं। तो प्रेम रिलेशन के लिए अगर हम बात करें 2025 का जो वर्ष है Mithun Rashi के लिए प्रेम रिलेशन के लिए जीवन बहुत शानदार यादगार रहने वाला है। एक होंगे दोनों आप लोग अगर रिलेशन में हैं, पहले से रिलेशन में हैं, तो उनके जीवन में बहुत अच्छे प्यार की रिमझिम बरसात होने वाली है जो आप अनुमान ही नहीं लगा सकते। 2025 का जो वर्ष है, देवगुरु बृहस्पति आपके प्रथम भाव से गोचर करेंगे, जिनके चलते चलते आपके जीवन में बहुत सारी खुशी की वर्षा होगी। आपके रिश्तों में बहुत नजदीकता बढ़ेगी। अगर आपके जीवन में कभी ब्रेकअप हुआ हो या पति पत्नी के बीच में लड़ाई हुआ हो या प्रेम जीवन में कभी लड़ाई हुआ हो, तो इस वर्ष से आप आपके जीवन में बहुत सारी ऐसे परिवर्तन और बहुत सारी खुशियों की बरसात होने वाली है। तो आप एक अच्छे समझ से एक अच्छे मैरिड लाइफ को प्यार के विश्वास में डाल सकते हैं। तो आप ज्यादा से ज्यादा एक दूसरे को समझने की कोशिश करेंगे, एक दूसरे के दिल में प्यार के घर बनाने की कोशिश करेंगे, विश्वास बढ़ेगा, प्रेम बढ़ेगा। एक अगर आप अभावी जातक जातिका हैं तो आपके घर में से नहीं बच सकती हैं, विवाह हो सकती है, संतान की प्लानिंग कर सकते हैं। इसके साथ साथ हनीमून डेटिंग आपके लिए तैयारी कर सकते हैं। एकदम आपके जीवन साथी के साथ इस वर्ष बहुत ही घुल मिल जाएंगे। माता पिता के साथ संबंध बहुत अच्छे रहेंगे, किसी के साथ नजरअंदाज मत करें। दोस्तों प्यार की नई शुरुआत, प्यार की नई कहानी आपके जीवन में होने वाली है। तो 2025 को लेकर आपके सब कुछ परिवर्तन, रिलेशन को लेकर भी बदलाव होंगे। तो आपके मन में किसी के आकर्षण केंद्र की उत्पन्न होगी। आकर्षण में या सच आपके मन में उनके लिए प्यार के जल्दबाजी निर्णय कभी ना लें। तो 2025 के लिए अगर Mithun Rashi के जातक जातिकाओं के लिए देखा जाए तो यह वर्ष बहुत भाग्यशाली वर्ष है, जो प्रेम रिलेशन पति पत्नी के लिए, संतान के लिए लेकर, मॉडलिंग कलाकार को लेकर, यहाँ पे देखें संतान प्राप्ति के लेकर, अगर किसी की संतान ना हुई हो, संतान के लिए इंतजार कर रहे थे, तो इस वर्ष आपके लिए संतान के लिए बहुत खुशखबरी आने वाली है। आपके घर में आपके छोटे छोटे बच्चों की आवाजें गूंज सकती है, किलकारी गूंज सकती है, खुशी का वातावरण आपके लिए कई सीमा यहाँ पे बता ही नहीं सकते, इतनी अच्छी अवस्था आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे रिश्तों में थोड़ी सी उतार चढ़ाव देखभाल करने की कोशिश करें, एक दूसरे के साथ में थोड़ी सी बिजी तो हो सकते हैं, लेकिन रिश्ते के संबंध में बहुत अच्छे हैं। आपके घर में शादियां होने वाली है, शुभ कर्म होने वाले हैं, शुभ कार्य होने वाली हैं, जीवन साथी की एंट्री हो जाएगी। यहाँ पे आपके जीवन में सुकून और शांति मिल जाएगा। जिनका ब्रेकअप हो चुका था उनके लिए हम सफर साथ जरूर मिल जाएगा। दोस्तों आप चिंता बिल्कुल ना करें, चिंता छोड़ दें। 2025 के लिए आपके लिए बहुत सारी ऐसी खुशियां एक ही बार आने वाली हैं। तो आपका दोस्त आपके जीवन में सब दुख को निपटने के लिए, के लिए साथ देंगे, आपके रिश्ते बहुत खुश हो जाएंगे। जल्दी आपकी और आकर्षण बढ़ेगा। किसी लंबा यात्रा आप कर सकते हैं, किसी लंबी यात्रा में जा सकते हैं, हनीमून के लिए जा सकते हैं, डेटिंग के लिए जा सकते हैं। आत्मविश्वास को इतना मजबूत बनाए रखें कि आप बात बात पर किसी के संक ना करें, झगड़ा ना करें, तो यहाँ पे आपके लिए सच्चा प्यार, सच्चा बंधन आपके लिए हो जाएगा। तो आप किसी अच्छे सच्चे प्यार को छोड़कर यहाँ पे Mithun Rashi के लिए किसी को झगड़ा करने की कार्य ना करें। ये इस वर्ष आपके लिए बहुत इसके सुनहरे अवसर मिलेंगे, खूब प्यार में एंजॉय करेंगे। तो 2025 के लिए जो देखा जाए तो Mithun Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए इस वर्ष में कोई अनुमान ही नहीं लगा सकते, इतने अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। तो Mithun Rashi के जो जातक जातिकाएं हैं इस वर्ष आपके लिए बहुत सारी एक ही बार खुशियां मिल जाएगी, क्योंकि आपके लिए जितनी भी चुनौतियां थी, जितनी भी समस्याएं थी, ये अंत होने वाले हैं। 2025 के लिए देखा जाए तो नौकरी के लिए देखें, बिजनेस के लिए देखें, ट्रैवल के लिए देखें, जो पॉलिटिक्स क्षेत्र में देखें, अगर आप किसी कलाकार एवं मॉडलिंग हैं उनके लिए देखें, या संतान के लिए जो तनाव थी आपके लिए उनके लिए भी देखें, और जो गरीब से जो एक व्यक्ति जो गरीब से गरीब से गरीब जिसके लिए एक टाइम का भोजन करने के लिए भी समस्या थी, उनके लिए करोड़पति बनने के संकेत हैं। आपके लिए गुप्त धन की प्राप्ति होगी। किसी भी रणनीति अपनाकर या किसी को प्रभावित पाकर आप काम कर सकते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट आपको 2025 के इस साल, इस वर्ष आपको मिलने वाले हैं। तो आपका भाग्य, आपका परिवर्तन होने वाला। तो दोस्तों जय माता जी, जय श्री हनुमान जी। वीडियो को शेयर जरूर करें, लाइक करें, कमेंट करें। हम नई नई जानकारी लेकर फिर पुनः उपस्थित होंगे आपके साथ दूसरी वीडियो में। तो आप एक सच्चा भारतीय हैं, एक आप अपने भारत माता को प्यार करते हैं, तो जय श्री हनुमान, जय माता जी जरूर लिखें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। राधे नमः, नमो नारायण मित्रों, राधे राधे। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम चर्चा करने वाले हैं कर्कट राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए 2025 का भविष्यवाणी कैसा रहेगा आपके लिए। सितारे ग्रह नक्षत्र क्या कहते हैं आपके जीवन के लिए, बिजनेस, व्यापार, करियर, आपके लिए माता पिताएं, परिवार, स्वास्थ्य जीवन, प्रेम जीवन, रोग एवं शत्रु आपके लिए, पॉलिटिक्स एवं विदेश यात्रा के लिए कैसा रहेगा 2025 का वर्ष आपके लिए। आज हम इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं कर्कट राशि के लिए। दोस्तों नए साल 2025 की आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। आपके कुल पितृ और आपके जो इष्ट देव हैं सदा आपके घर में आशीर्वाद प्रदान करें, आपके घर की जो मुसीबत है उसको अंत करें और आपके माता पिता भाई बहन जितने भी हैं उनके सबको साथ आपके प्रेम बनी रहे। बस 2025 आपके लिए कैसा रहेगा, कैसा होने वाला है, इसके लिए आप जानने के लिए बहुत ही जिज्ञासु होंगे। तो आइए आज शुरुआत करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल में नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आपको नई नई जानकारी rashifal के बारे में, सपनों के बारे में, वास्तु के बारे में, कोई तंत्र मंत्र के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। अगर आप एक सच्चा भारतीय हैं, आप माता को विश्वास करते हैं, भारत माता की प्यार करते हैं या अपने माता और पिता को प्यार करते हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। आपके ऊपर माता की कृपा बनी रहेगी, हनुमान जी की कृपा बनी रहेगी। तो दोस्तों आज हम कर्कट राशि वाले जातक एवं जातिकाओं की लिए बहुत महत्वपूर्ण भविष्यवाणी करने वाले हैं। तो हमने Mesh Rashi, Vrish Rashi, Mithun Rashi की भविष्यवाणी बताई है। तो अब हम आज बात करेंगे कर्कट राशि के लिए। कर्कट राशि का भविष्य 2025 के लिए कैसा रहेगा, तो आइए शुरुआत करते हैं। 2025 के लिए कर्कट राशि के जो जातक जातिकाएं हैं इनके लिए बहुत ही सामान्य रहने वाला है। इस वर्ष आपके बहुत ज्यादा मेहनत के दम पर ही सफलता मिलने वाली है। आप बड़ी मेहनत करेंगे तभी सफलता अर्जित कर पाएंगे। आपके बस के साथ अपने लक्ष्य को ध्यान रखना होगा। 2025 को लेकर शुरुआत के विशेष करके मई 2025 तक देवगुरु बृहस्पति आपके ग्यारहवें भाव में रहेंगे, तो यहाँ पे गोचर करेंगे, तो इसीलिए यह समय आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। मई तक 2025 के जो मई तक है कर्कट राशि के लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। बुद्धि में, धन में, संतान में, प्रेम रिलेशन में, कला संगीत के क्षेत्र में, ऑनलाइन और डिजिटल मार्केट से, मीडिया क्षेत्र से या किसी सोशल मीडिया से देखा जाए तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। देवगुरु बृहस्पति बहुत शुभ रहेंगे, जीवन में बहुत सारी खुशियां आपको प्रदान करने की कोशिश करेंगे कर्कट राशि लिए। और यहाँ पे खुशी का आगमन होगा। वैवाहिक जीवन में सुख और समृद्धि की वृद्धि होगी। पार्टनर के साथ आपका बहुत अच्छा समय बीतने वाला है। इसमें दाम्पत्य जीवन में नई खुशी की स्वागत होने वाली है 2025 को। लव लाइफ को लेकर रोमांस और तड़का, यहाँ पे दाल में जैसे तड़का लगाते हैं ऐसे रोमांस में तड़का लगेगा। तो यहाँ पे देखें आपके लिए आर्थिक स्थिति कई बार नए नए स्रोत बनेंगे और बिजनेस से आपको काफी अच्छा लाभ मिलने वाला है। इनकम स्रोत आपके बढ़ेंगे। छात्रों के लिए या शिक्षा के लिए देखा जाए तो यहाँ पे बहुत अच्छे रिजल्ट, पॉजिटिव एनर्जी, आपको पॉजिटिव रिजल्ट यहाँ पे मिलने वाले हैं। इस साल की एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं या इसी किसी में जुटे हुए हैं तो उनके लिए बहुत अच्छे परिणाम 2025 को मिलने वाले हैं। कर्कट राशि के लिए इनकम स्रोत आपके लिए बढ़ेगी। यहाँ पे आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, कोई चिंता लेने की जरूरत नहीं है। आपके भाग्य यहाँ पे चमक जाएंगे। शिक्षा के क्षेत्र में चार चांद लग जाएंगे। आपको छोटी सी कोशिश से भी बहुत अच्छे रिजल्ट आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। 2025 को लेकर अपने लक्ष्य पाने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत, थोड़ी सी कड़ी मेहनत करनी होगी। विद्यार्थियों के लिए हायर स्टडी के लिए अपने देश से बाहर जाकर पढ़ाई कर सकते हैं। विदेश जाने की सपना सोच रहे हैं तो विदेश की वीजा आपको नहीं लग रहा था तो इस समय आपके लिए विदेश की वीजा के लिए चिंता मत करें, क्योंकि विदेश के वीजे आपको लग जाएंगे। विदेश जाकर आप पढ़ाई कर सकते हैं। 2025 के लिए बिजनेस के लिए भी देखा जाए तो यहाँ पे बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे वर्ष की शुरुआत है जो है बहुत भाग्यशाली हैं आप।
और इस समय आप किसी बिजनेस को लेकर, व्यापार को लेकर बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट भाग्य चमकाने के लिए हर संभव आप प्रयास करेंगे, आप सफल भी हो जाएंगे। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा कर्कट राशि की जातक एवं जातिकाओं के लिए। 2025 मई में जब शनि आपके नवम भाव में गोचर करेंगे, जिसके चलते मित्रों से मेल मिलाप बढ़ेगा, प्रेम बढ़ेगा, आपके धार्मिक स्थल की यात्रा होगी, वैवाहिक जीवन में आपके प्रेम और रोमांस बढ़ेंगे, आपके जीवन साथी के साथ आपका हर कदम आपको साथ मिलने वाला है। जो सिंगल लोगों के जीवन में शादी के सनैया बच सकती हैं, लव वर्ड एक दूसरे के प्यार को खो पाएंगे। ऐसे देखा जाए तो बिजनेस और दुनिया में आपका नाम आपके लिए जीवन में गूंज सकती है, तो आपके बहुत अच्छे पॉजिटिव यहाँ पे रिजल्ट आपको आ सकते हैं। सिंगल लोगों के लिए शादियां हो जाएगी, सनैया बच जाएगी। जो अगर आप इसमें देखा जाए तो लव रिलेशन में हैं तब भी आपके लिए माता पिता यहाँ पे मंजूरी हो जाएंगे। बिजनेस की दुनिया में नाम बनेगा आपका। आप विदेशी भूमि से व्यापार कर सकते हैं। जो अगर विदेश में जाकर कोई रेस्टोरेंट करने की सोच कर रहे हैं, किसी गारमेंट्स की कंपनी खोलने की सोच रहे हैं, किसी होटल का कोई सोच रहे हैं या कुछ भी करें, तो विदेश में जाकर काम करने वाले कर्कट राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए 2025 का जो वर्ष है यहाँ पे बहुत फायदेमंद रहेगा। बहुत अच्छे रिजल्ट आपको यहाँ पे मिलेंगे और आप किसी फायदे का सौदा साबित हो सकता है। बिजनेस ट्रिप आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित रहने वाला है। 2025 की बहुत अच्छे धन कमाने के रास्ते आपको मिलेंगे। आमदनी में निरंतर आपके लिए बहुत अच्छा समय को मिलने वाला है। किसी प्रॉपर्टी या वाहन, नया घर खरीदने के लिए कार्यों में खूब खर्च करेंगे, लेकिन आपके खर्चों में लेकर थोड़ी सी समाधानी जरूर अपनाने की कोशिश करें 2025 में, क्योंकि मई में राहु आपके अष्टम भाव में, केतु द्वितीय भाव में गोचर करेगा। यह जो ग्रह है आपके लिए नकारात्मक प्रभाव को वृद्धि करेगा, नेगेटिव एनर्जी को वृद्धि करेगा, जिससे आपको थोड़ी सी समस्याएं हो सकती हैं। तो इसे आपको थोड़ा सा राहु केतु जो खराब हैं इनकी अगर आपको शांति कराएं, इसका मंत्र जप करें तो आपको बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट 2025 को कर्कट राशि की जातक जातिकाओं के लिए या माता पिताएं जो भी हैं उनको मिल जाएगी। आपको इसमें टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। राहु केतु एक छाया ग्रह है। देखिए, अगर राहु जिस राशि में बैठता है, जिस भाव में बैठता है, मित्र राशि में बैठता है, तो बहुत अच्छे पॉजिटिव एनर्जी आपको देता है। तो राहु अगर खराब है, शत्रु राशि में बैठा है, नीच भाव में बैठा है या किसी छह, सिक्स और एट एवं आपके ट्वेल्व हाउस में बैठा हो, तो कई बार ये नीच होकर बैठे बैठा हो तो बहुत सारे ऐसे नेगेटिव एनर्जी को ये वृद्धि करता है। तो राहु केतु आपके द्वितीय और अष्टम भाव में बैठे हैं, जिसके कारण से 2025 के लिए आपके लिए थोड़ी सी खराबी कर सकते हैं राहु केतु। राहु केतु का मंत्र जप कराने की कोशिश करें, इससे इस गोचर से आपकी दशा या अगर चल रही है और राहु का महादशा केतु की अंतर्दशा चल रही हो या राहु का महादशा राहु की अंतर्दशा चल रहा हो, तो यहाँ पे आपके लिए बहुत सारे ऐसे नेगेटिव नकारात्मक प्रभाव को ले सकती है, जिससे अनावश्यक खर्चे बढ़ेंगे और आपके लिए धन कमाने में धन तो कमाएंगे लेकिन धन बचत करने में आपके लिए कुछ समस्याएं हो जाएगी। लेकिन इसको अगर आप मंत्र जप करेंगे, केतु का, राहु का, आप किसी दिन हवन करा देंगे किसी गुरु गुरु से, तो आपके लिए यहाँ पे पॉजिटिव एनर्जी मिल जाएंगे। अनावश्यक खर्चे बढ़ेंगे राहु केतु के कारण से, धन खूब कमाएंगे लेकिन आपके बचत के नाम में कुछ भी नहीं जोड़ पाएंगे। तो इसे राहु केतु खराब तो जरूर करेगा, लेकिन यहाँ पे शेयर मार्केट या किसी में भी लुभाने की योजना इन्वेस्ट करने में से बचें आप। तो अगर आप किसी के आवेश में आकर जल्दबाज में धन शेयर मार्केट्स में अगर इन्वेस्ट करने की सोच विचार कर रहे हैं तो इसमें आपको थोड़ी सी बचने की कोशिश करने होंगे। इस अवधि में नई नई किसी न किसी कार्य को अगर आप करने की सोच विचार कर रहे हैं तो इस अवधि घाटे के सौदे को आपको यहाँ पे आ, हो सकते हैं। तो पैसा बचत करने की सोच समझ कर ही खर्च करें 2025 के लिए, जो राहु केतु के कारण से इस अवधि कुछ घाटे के सौदे हो सकते हैं, आपको सोच समझ कर खर्च करें, कुछ उतार चढ़ाव हो सकते हैं। और 2025 के अंत में आपके जीवन में समय कुछ कठिन भी हो सकता है, वैवाहिक जीवन में कुछ मनमुटाव हो सकते हैं। आप किसी भी लोगों के साथ, पार्टनर के साथ कुछ समझ में थोड़ी सी बाहर रहेंगे, कुछ कारण से मनमुटाव हो सकती है। तो दोनों तरफ से प्रयास करने की कोशिश करें, कुल मिलाकर लड़ाई झगड़े में ना पड़ें। किसी आपके जीवन में किसी तीसरे व्यक्ति के हस्तक्षेप के कारण से भी, किसी की बात सुनने के कारण से भी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, तो इसलिए आपको थोड़ी सी ध्यान देने होंगे। तो दोस्तों, अगर आप इसी ये सारी जो समस्याएं थी इससे अगर आप बाहर निकलना चाहते हैं तो देखिए, शिक्षा के क्षेत्र से आपको सफलता पाने के प्रत्येक सोमवार के दिन भगवान शिव को गंगा जल का अभिषेक करें, दैनिक रूप में ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, आपके जीवन में खूब तरक्की और उन्नति होगी। कार्यस्थल में किसी न किसी दुखी गरीब को भोजन कराने की कोशिश करें, कार्यस्थल में बेहद तर्क वितर्क करने से बचें, लड़ाई झगड़ा करने से बचें। ऐसा करने से आपके जीवन में बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलेंगे, आप सफल व्यक्ति के रूप में आपकी पहचान होगी। तो देखिए, अब यहाँ पे बात करेंगे हम, अगर आर्थिक जीवन के लिए, पैसों के लिए बात करेंगे तो कर्कट राशि वाले जो जातक जातिकाएं हैं उनके लिए इस वर्ष में आपके कई उतार चढ़ाव को आपको देखने को मिलेगा आर्थिक क्षेत्र में। 2025 को लेकर यहाँ पे एक शानदार भाग्यशाली व्यक्ति के रूप में धन कमाने में देवगुरु बृहस्पति आपके लिए बहुत सुनहरे अवसर को प्राप्त करेंगे। आर्थिक क्षेत्र मजबूत रहेगी, लेकिन अलग अलग साधनों से आप धन कमाने का मौका भी मिलेगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि के कारोबार से आपके दिन दोगुनी रात चौगुनी करके आप सफलता जरूर प्राप्त करेंगे। लेकिन बचत के हिसाब से जो राहु केतु है, राहु केतु आपको खराब कर सकता है। तो धन कमाने में नए नए रास्ते तो आपको मिलेंगे ही, आप धन भी कमाएंगे, लेकिन बचत करने में राहु केतु जो है पटक पटक आपके खर्चे में वृद्धि करेगा, आर्थिक लाभ मिलेगा। बिजनेस में आपके लिए सोच समझ कर ही इस वर्ष की शुरुआत करनी होगी। इस आबादी में कुछ लाभदायक भी रहेगी।
मई के बाद परिस्थितियां अचानक बदल जाएगी। आपकी जो पांच महीने के बाद 2025 में अचानक आपका सब कुछ बदलने वाला है। तो यहाँ पे कुछ आर्थिक हानि हो सकती है या शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करें लोगों के लिए कुछ खास नहीं रहने वाला है, घाटा हो सकता है। तो किसी बदलाव हो सकते हैं, किसी बिजनेस में इतनी प्रॉफिट नहीं हो सकती। नौकरी परिवर्तन करने में बिल्कुल सही नहीं रहेगा। किसी प्रकार की जोखिम लेने से बचें, कार्यस्थल में किसी प्रकार की लापरवाही ना करें और किसी कानूनी विरुद्ध जाकर कर्म ना करें। ऐसा करने से भी आपके नौकरी से हाथ धोना पड़ सकता है, तो आपके आर्थिक तंगी और महसूस हो सकते हैं। व्यापार में सफलता प्राप्त करने के लिए निरंतर प्रयास करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेंगे। तो दोस्तों इस बात को बिल्कुल ध्यान दें, जल्दबाज में कोई कार्य न करें। आर्थिक पक्ष में किसी को ऋण, किसी के लिए पैसा दे रहे हैं तो इसके बारे में भी आपको बहुत सोच समझ कर कार्य करने होंगे। 2025 के लेकर हम आर्थिक रूप से देखा जाए तो जितने भी कर्कट राशि हैं, भूमि संबंधी कार्यों में आपको लाभ मिल जाएगा। पार्टनरशिप में काम करने के लिए खुद का व्यापार करें, फायदा है। पार्टनर में काम करने की सोच विचार बिल्कुल ना करें। व्यापार से अच्छे रिजल्ट और अच्छे लाभ मिलेंगे। आर्थिक क्षेत्र बहुत मजबूत रहेगा। धन कमाने में आप एक आर्थिक खर्चों के कारण से बचत करना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन आपको इस बात में किसी भी फालतू खर्चे से बचने की कोशिश करनी होंगे। अभी से आपको धन सेविंग करने की कोशिश करें, बचाने की कोशिश करें, अधिक खर्च ना करें, फालतू खर्च ना करें, किसी से कर्ज ना लें और आप सफल बन जाएंगे। आर्थिक पक्ष में जितना भी आप कमाते हैं उसका कुछ परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट आप बचाने की कोशिश करें। आर्थिक मुद्दे को लेकर आपकी चिंता बिल्कुल नहीं करने की जरूरत है। किसी न किसी क्षेत्रों से जुड़े समस्या आपको आ सकती हैं, लेकिन अगर आपके पास पैसा है तो सब कुछ परिवर्तन हो सकता है, आप उससे अंत कर सकते हैं। स्थगित कुछ आपके जीवन में कुछ अनुकूल रहने वाला है। जो मई के बाद आपके जीवन में बहुत सारी ग्रहों की परिवर्तन होने वाली है। कार्यों में कुछ धीमी गति या आमदनी में कुछ अठानी खर्च हो सकता है, इसीलिए बुद्धि का प्रयोग करके सोच समझ कर ही खर्च करें। तो किसी भी क्षेत्र में ईमानदारी का विशेष प्राथमिकता दें और सफलता की ऊंचाई में आप पहुंच जाएंगे। गुप्त शत्रु से काम में बाधा हो सकती है, इसीलिए अपने राय को जल्दबाज में शेयर ना करें, अधिक विश्वास ना करें, दिल में चोट पहुंच सकती है। तो इसीलिए आपको किसी यहाँ पे अपने कार्य जो करते हैं, जैसे किसी प्लानिंग कर रहे हैं, किसी रणनीति को अपना रहे हैं, तो किसी को अपनी बात को बिल्कुल बताना नहीं है। तो आप बहुत सोच समझ कर कार्य करें, इस वर्ष आपके लिए अच्छा रहेगा। तो अगर अब यहाँ पे स्वास्थ्य के लिए बात करेंगे, 2025 कर्कट राशि के लिए स्वास्थ्य जीवन आपका कैसा रहेगा। देखिए, कर्कट राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए 2025 आपके स्वास्थ्य में मिले जुले परिणाम आपको मिलने वाले हैं। इस वर्ष की शुरुआत में आपके स्वास्थ्य के लिए लेकर, सेहत के लिए लेकर एकदम चकाचक रहेगी। आपका ध्यान भी अपनी फिटनेस की तरह बढ़ेगा। आप अपनी सेहत को लेकर बहुत ही सजग, खुद के लिए नए नए रास्ते को सोचेंगे। आप एक अमल भी रहेंगे। पिछले जीवन में जो इतनी भी समस्याएं भोग रही थी, स्वास्थ्य के लेकर कुछ गंभीर अवस्था इस साल की शुरुआत आपके लिए परेशानी कर सकती है, लेकिन आप डॉक्टर की सलाह सुझाव लेने में बिल्कुल पीछे ना हटें और दैनिक रूप में स्वास्थ्य का केयर करें। ये साल कुछ ना कुछ थोड़ा सा मध्यम रहने वाला है, स्वास्थ्य में कुछ ढीली रह सकती है, इसीलिए दो आपके लिए खान पीन को लेकर मांस मदिरा और धूम्रपान बिल्कुल त्याग करने होंगे। स्वास्थ्य के लिए इतना शुभ नहीं है, थोड़ी सी तनाव हो सकती है, लेकिन बीच में कोई महत्वपूर्ण कार्य कार्य छूट सकते हैं, तो इसीलिए आपको स्वास्थ्य के लिए दैनिक रूप में चेकअप कराते रहें, खान पीन में सुधार करें, कुछ कष्टकार हो सकती है। कर्कट राशि की जो महिलाएं हैं सेहत में काफ़ी सजग रहने होंगे, फिटनेस रहने होंगे, क्योंकि योग और कब्जियत और आपके लिए थोड़ी सी हानिकारक कर सकती है। और आप किसी क्लब में ज्वाइन करें और बुजुर्ग व्यक्ति के लिए खास ध्यान रखने की जरूरत है। आपके लिए दर्द, गैस, अपच और सर्दी खांसी की शिकायत बहुत ज़्यादा रहेगी। मौसम बदलते बदलते सेहत में, खान पीन में खास ध्यान रखने होंगे, रूटीन चेकअप कराते रहें और आपके लिए किसी न किसी समस्या गड़बड़ हो सकती है, तुरंत डॉक्टर की सलाह सुझाव लेने की कोशिश करें। 2025 के लिए अगर आप कर्कट राशि के जातक हैं, किसी अधिक प्रोफेसर होने के कारण से आपके स्टेट हो सकती है और आपकी निजी जिंदगी में चली तनाव स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। अत्यधिक क्रोध से बचने की कोशिश करने होंगे स्वास्थ्य के लिए। आपके जीवन में बहुत बड़ी दिक्कत आ सकती है। ओवर थिंकिंग आदतें आपके लिए ये भी बहुत ज़्यादा आपके लिए डिप्रेशन का शिकार बना सकता है। इसीलिए जीवन शैली में मेडिटेशन की शामिल करें, पैदल यात्रा चलें, जीवन में नेगेटिव हालतों के लड़ने की सक्षम देना होगा आपको। इस हालत से आपको कंट्रोल करने की कोशिश करने होंगे। बेहतर यह होगा आपको दैनिक रूप में खान पीन, योगा, व्यायाम, ध्यान, मेडिटेशन आदि करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो लेकिन आपको किसी के साथ किसी के साथ लड़ाई करना, झगड़ा करना आपके लिए स्वास्थ्य में असर करेगा। तो इसीलिए किसी भी कर्म को करने से पहले, किसी को पैसा देने से पहले, इन्वेस्ट करने से पहले, किसी से लड़ने से पहले एक बार सोचेंगे, अच्छे भोजन को सेवन करेंगे। जो फ्राई चीज़ है उसको सेवन ना करें, स्पाइसी चीज़, मसाला चीज़ को ज़्यादा सेवन ना करें, सादा भोजन का सेवन करें, हरे साग सब्जी, अच्छे ताज़े फल फूलों का आप सेवन करें। यहाँ पे स्वास्थ्य आपके लिए काफ़ी अच्छे, बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिल जाएंगे दोस्तों कर्कट राशि के लिए। अब यहाँ पे बात करेंगे कर्कट राशि के लिए जो करियर के लिए है, जो बिजनेस के लिए, व्यापार के लिए है, इसके लिए मैं बात करूंगा 2025 का वर्ष जो कर्कट राशि के जातक जातिकाएं हैं उनके लिए देखा जाए कुछ फायदेमंद है, कुछ अफायदे हैं। देखिए कुछ उतार चढ़ाव आने वाले हैं, लेकिन आपको मेहनत द्वारा, आपके बुद्धि के प्रयोग द्वारा आपको सफलता और स्वाद चखने को मिल जाएगा। लेकिन आपको कई तरह के पापड़ बढ़ने होंगे, कई तरह के पापड़ बेलेंगे, तभी आपके लिए बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। लेकिन नौकरी बदलने की इच्छुक व्यक्ति के लिए शुरुआत का समय काफी अच्छा, बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिल जाएंगे। लेकिन मई के बाद 2025 के बाद अगर नौकरी बदलने की सोच विचार कर रहे हैं तो बहुत ध्यान देना होगा, क्योंकि उस समय आपके लिए बहुत सारे ऐसे अशुभ प्रभाव आपके जीवन में आने वाले हैं। आपके लिए बहुत सारी ऐसी अशुभ समय का शुरुआत हो सकता है। तो आपको यह साल के दूसरे भाव में बेहतरीन होगी कि आप थोड़ी सी सजग होने की कोशिश करें। आप किसी भी बिजनेस करने की सोच विचार कर रहे हैं, शुरुआत का समय बहुत अच्छा है। फैमिली लाइफ के लिए देखा जाए बिजनेस व्यापार से आप किसी भी क्षेत्र में अनुकूल हो सकते हैं। निरंतर प्रयास करेंगे तो कामयाबी आपको मिल ही जाएगी। परिवार के नाम पे आप बिजनेस कर सकते हैं या अपने स्वयं को बिजनेस कर सकते हैं।
कार्यस्थल एवं चौकन के लिए शत्रु की नजर आपको पूर्ण रूप से देनी होगी और छोटी-छोटी गलतियों के परिणाम से आपको कुछ गलत अर्थ को भुगतना पड़ सकता है। तो लापरवाही बिल्कुल बिजनेस में एवं जॉब में, नौकरी में बिल्कुल ना करें। आपके लिए बहुत अच्छी ऐसे सच्चे लगाव से काम करने की कोशिश करें। इस समय आर्थिक तंगी भी आपके लिए गुजरना पड़ सकता है, अगर आपके लापरवाही के कारण से, आपके जल्दबाज के कारण से, आपके गुस्से के कारण से, आपके क्रोध के कारण से। कभी भी शांत स्वभाव से अगर सफल होना है 2025 को कुछ नया करके दिखाना है, दुनिया को दिखाना है, परिवार को दिखाना है, अपने प्रेमिका को दिखाना है, तो आपको शांत स्वभाव से ही आगे बढ़ने होंगे। आय के साधनों को बहुत ज्यादा महसूस होगी, आपको धैर्यता से काम लेने होंगे। ऐसे इंतजार जो काम को कर रहे थे उसको इंतजार से ही करें। इस करियर के लेकर थोड़ी सी धीमी हो सकती है, आपको कुछ बोझ महसूस हो सकता है। पेशेवर जीवन में आपके मोर्चे में कुछ परेशानियां आपके लिए हो सकती है, लेकिन उस समय आप किसी भी आवेश में ना आए। आपके खिलाफ किसी सहकर्मी षड्यंत्र रह सकते हैं, आपके लिए किसी रणनीति रच सकते हैं, आपके लिए शत्रु लग सकते हैं, जिसके कारण से आपको तनाव हो सकते हैं। लेकिन आप भगवान का भरोसा रखें, आपको सफलता जरूर मिल जाएगी। थोड़ी सी आपके बस मेहनत करें, अपनी राय को शेयर ना करें। 2025 के लिए नए नए कार्य को प्रारंभ करें, पार्टनर से ज़्यादा आपका स्वयं का बिजनेस करें, तो यहाँ पे करियर को लेकर अंतिम तक आपके लिए भाग्यशाली रहेगा। आप बहुत ज़्यादा कठिनाई पूर्वक सफलता मिलने वाली है 2025 को लेकर। हर कर्म को करने के पहले एक बार सोचें और अपनी राय किसी को शेयर ना करें। धैर्यतापूर्वक आगे बढ़ें, आपकी मेहनत आपके जीवन में रंग जरूर लाएगा, करियर में सफलता मिल जाएगी। और जो विद्यार्थी हैं उनके लिए भी बिजनेस की जो पढ़ाई कर रही हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी अनुकूल समय आपको मिलने वाला है। किसी जोखिम लेने की जरूरत नहीं है, लाभ मिलता रहेगा, भाग्य आपको साथ मिलता रहेगा। और आप किसी न किसी करियर को लेकर या किसी आलस्य को त्याग करने की कोशिश करें, आलस्य मत करें। अगर कोई आपके लिए स्वास्थ्य के क्षेत्र में अगर परेशानी है, बिजनेस के लिए आपको धक्का हो रहा है, तो इसमें डॉक्टर की सलाह सुझाव लेकर आगे बढ़ें। एजुकेशन इंजीनियर एवं डॉक्टर पढ़ने वाले जातक जातिकाओं के लिए काफ़ी अच्छी सफलता मिलेगी और आपके लिए अच्छी जॉब भी मिलने वाली है। तो आपको यहाँ पे टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, बस आप अपने कार्य को निरंतर दें। अब यहाँ पे चर्चा करें प्रेम रिलेशन को लेकर 2025 के लिए जो कर्कट राशि के जातक जातिकाएं हैं इनके लिए कैसा रहेगा। प्यार में खट्टी मीठी नोकझोंक से भरा रहेगा। एक आर के दूसरे के भावना को समझने की कोशिश करें, एक दूसरे प्यार को समझने की कोशिश करें। थोड़ी कठिनाई हो सकती है, मानव है तो देखिए कोदर अहंकार जैसी चीजों से आपके प्रेम में धक्का हो सकती है, खट्टे मीठे स्वाद की यहाँ पैदा हो सकती है। तो इसके कारण से आप शांत रहने की कोशिश करें। 2025 को प्रेम रिलेशन को लेकर, अपने पति पत्नी को लेकर या संगीत क्षेत्र को लेकर, किसी मॉडलिंग कलाकार को लेकर, जीवन साथी के साथ लेकर, संतानों के साथ लेकर, शिक्षा के जो क्षेत्र में है, लव लाइफ में बेहतर बनाने के लिए हर दम आप शांति रहने की कोशिश करें, दूसरे को समझने की कोशिश करें। लापरवाही आपके रिश्तों में भारी पड़ सकता है, मैरिड लाइफ में कुछ खास नहीं हो सकता, इसीलिए शादीशुदा जीवन में बेहतरीन मनमुटाव ना आए इससे पहले ही आपको सोच समझकर आगे बढ़ने होंगे। लड़ाई झगड़े तनाव से आपके जीवन में बहुत सारी उथल पुथल यहाँ पे प्रेम जीवन और वैवाहिक जीवन को लेकर मई के बाद हो जाएगा। तो इसीलिए आपको प्रेम पूर्वक समझने की कोशिश करने होंगे, एक दूसरे को सम्मान करने की कोशिश करें। चलते चलते जीवन साथी के बीच में मनमुटाव ना आए, इसमें आपको पहले से ही देखो, हम आपको छह महीने से पहले से ही बता रहे हैं कि ऐसा हो सकता है, क्योंकि एक राशि में सत्तर अस्सी करोड़ आदमी रहते हैं, लेकिन सबको लागू नहीं होगा। फिर भी अगर मैं आपको सजग होने के लिए बता रहा हूँ, छह महीने आगे आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप गुस्से में आएंगे आपका प्यार जो ब्रेकअप हो जाएगा, यहाँ पे आपको तनाव हो जाएगी, बीच में आपके लिए मनमुटाव हो जाएगी। इससे निकलने की कोशिश करना सबसे ज्यादा बेहतर क्या होगा, आप एक दूसरे को समझने की कोशिश करें, अहंकार और गुस्सा को त्याग कर दें। और लव बर्ड्स को लेकर यहाँ पे बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आपके लिए एक दूसरे की प्रेम को प्राप्त करेंगे, प्रेम विवाह होने की चांस है। तो यह साल आपके प्रेम विवाह के लिए घर वाले मंजूरी आपको मिल जाएगी। खुद रोमांस रोमांटिक महसूस करेंगे पार्टनर के बीच, बहुत अच्छा समय आपको बीतेगा। जो लोग सिंगल जातक हैं, मैरिड लाइफ में प्रपोज हो सकती है, आपको प्रेमी मिल जाएगी। घर परिवार के मुहार में खुशियां आ सकती हैं। शादियों को लेकर जो चिंतित थे उनके लिए सनैयां बजने वाली हैं, चिंताएं दूर होगी। संतान के लिए भी काफ़ी अच्छा रहेगा। आपके जीवन में बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल ही जाएंगे और आपके लिए जीवन में रिश्तों में भूचाल आ सकती है, लेकिन पार्टनर में संग करने की आदत जो पड़ी है उसको त्याग करने की कोशिश करें। पॉजिटिव नेचर से <clears throat> partner के साथ परेशानियां हो सकती हैं और आपको कई बार ऐसे रिश्ते की डोर को आप तोड़ सकते हैं, लेकिन इसे को भी आप लवमेट के साथ खुश रहकर अपने कार्य को करने की कोशिश करें। तो यहाँ पे 2025 के लिए घर परिवार के साथ थोड़ी सी खुशी <clears throat> सुख कम की जो है महसूस कम हो सकती है। तो नए रिश्ते के चक्कर में आप पुराने रिश्ते को अनदेखा ना करें, अपने परिवार को अपने फैमिली को प्राथमिकता दें। लव लाइफ में तनाव तो हो सकती है, इसे बचने की कोशिश करें। जीवन साथी के साथ कुछ ना छुपाएं, एक दूसरे की बात एक दूसरे की समस्या को शेयर करें। 2025 के रिश्ते आपके बनते बनते कभी बिगड़ ना जाए, इसलिए आप ध्यान दें। अपने जीवन साथी के रिश्ते में आपको पूरा रूप से प्रेम से निभाने की कोशिश करेंगे तो वहां पे कोई समस्या नहीं आएगी। 2025 का जो वर्ष है, कर्कट राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए यह वर्ष काफी शुभ रहेगा। कुछ उतार चढ़ाव भी आने वाले हैं, तो आपको धैर्यता से काम लेके आगे बढ़ें, किसी की बहुत ज्यादा गहरी विश्वास ना करें। तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आपके लिए हम अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। अगर आप एक सच्चा भारतीय हैं, एक माता को प्यार करते हैं तो जय माता जी जरूर लिखें। अगर आपके मन में कोई जिज्ञासा हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। राधे श्याम, हर हर महादेव, जय। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम चर्चा करने वाले हैं 2025 के लिए Singh Rashi का भविष्य कैसे रहने वाला है।
Singh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए आने वाले वर्ष 2025 के लिए आपके जीवन में कौन सी खुशी लेकर आएगा या गम लेकर आएगा, क्या कहते हैं सितारे और ग्रह नक्षत्र, आइए जानते हैं आज हम Singh Rashi के बारे में। 2025 की जो साल है आपके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं मैं व्यक्त करना चाहता हूं। आपके घर में कुल पितृ माता की और कृपा बनी रहे और इष्ट देव की कृपा बनी रहे, भगवान विष्णु एवं महालक्ष्मी की कृपा बनी रहे, त्रिदेव त्रिमाता की कृपा आपके घर में बनी रहे और आपके जीवन में प्रगति और उन्नति के रास्ते में आपको सफलता मिलती रहे। तो दोस्तों, नया साल 2025 के लिए आज हम चर्चा करेंगे Singh Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए आने वाले वर्ष में आपके लिए कितनी सफलता और कितनी असफलता है, इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट करें। 2020, 21, 22, 23, 24 जैसे भी बीता हो, 2025 के लिए आज बहुत ही महत्वपूर्ण भविष्यवाणी में हम चर्चा करने वाले हैं। राधेश्याम, हर हर महादेव, जय शंभु, जय नमः भोलेनाथ। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। एक आप सच्चा हिंदुस्तानी और भारतीय हैं तो हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज हम चर्चा कर रहे हैं Singh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए। ये सूर्य देव से प्रभावित राशि है, अग्नि तत्व राशि है और पुरुष तत्व की राशि है। पंचम स्थान के मालिक हैं सूर्य नारायण और राशि पंचम राशि है। देखिए, इसमें ये किसी से झुकते नहीं है, दिल के बहुत सफा होते हैं, दिल के बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन बाहर से देखने में उग्र स्वभाव के जरूर होते हैं। तो Singh Rashi वाले जो जातक होते हैं उनके ऊपर, दूसरे के ऊपर राज करते हैं। तो अगर इनको प्रशंसा कोई करे, सब कुछ लुटाने के लिए भी राजी हो जाते हैं। जितने बाहर से कठोर देखते हैं इतने अंदर से नहीं होते, मन के बहुत सच्चे और बहुत अच्छे ईमानदारी। अगर दूसरे को सहयोग करना हो तो तुरंत ये वहां पे पहुंच जाते हैं, दिल खोलकर सहयोग भी करते हैं। तो ये विशेष करके राजनीतिक पॉलिटिक्स, अगर उच्च व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में इनको सफलता मिलती है। आज हम Singh Rashi के बारे में चर्चा करेंगे। 2025 का जो वर्ष है बहुत ही शानदार रहने वाला है Singh राशियों के लिए। सफलता ही सफलता मिलेगी, बहुत सारी खुशी मिल जाएगी, बहुत शानदार होने वाला है आपके लिए 2025 का वर्ष। आपके मध्य भाग में कुछ हालत बिगड़ सकते हैं, लेकिन 2025 की जो शुरुआतें हैं आपके लिए बहुत खूबसूरत सौगत में सौगत लेकर आएगा। लेकिन नया वर्ष 2024 में आपके जीवन का सब कुछ परिवर्तन होने वाला है। जीवन में कुछ चुनौतियां भी आएंगे तो आप उससे लड़ सकेंगे, उसका समाधान कर सकेंगे। आपको कुछ खट्टे मीठे कड़वे अनुभव तो मिलेंगे, लेकिन उसको भी आप पार कर जाएंगे। और आपके जो व्यक्ति Singh Rashi के व्यक्ति जो जातक जातिकाएं हैं, माता पिताएं कोई भी हो, देखिए उनके लिए वार्षिक rashifal 2025 के लिए आपके जीवन में कुछ नया अनुभव करने की शक्ति की वृद्धि होगी।
आपका जीवन परिवर्तन होगा, जीवन में सफलता मिलेगा, नए नए आयाम को बनेंगे। एक बार आप जब उन्नति में चढ़ जाएंगे, प्रगति की सीढ़ियों को चढ़ जाएंगे, आपके जीवन में प्रमुख मौके बहुत सारे आगे चलकर आएंगे ही, आपके जीवन में काफी फायदेमंद रहेगा। जीवन की शुरुआत देवगुरु बृहस्पति दसम भाव में गोचर करेंगे, जिससे व्यापार में, नौकरी में, बिजनेस में, किसी कार्य क्षेत्र में आपको बहुत सारी प्रगति होने वाली है। 2025 को लेकर इस दौरान में कोई नौकरी के कई ऑफर आपको मिलते हैं। जो बेरोजगारी हैं उनके लिए Singh Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए बहुत अच्छे अवसर आपको मिलेंगे। आगे चलकर आपके लिए बहुत फायदे होंगे। 2025 को जो देवगुरु बृहस्पति है दसम भाव को लेकर सच्चे में आपके लिए किसी पॉलिटिसी, किसी जागीर से, किसी बिजनेस से आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट को मिलेंगे। यहाँ पे देखा जाए तो नौकरी कार्य क्षेत्र में आपके लिए बहुत सारे ऐसे ऑफर आएंगे। वर्तमान नौकरी में आपको बेस्ट ऑफ प्रदर्शन करने का अवसर मिलेगा, प्रमोशन हो जाएगा, आपके लिए अच्छा बोनस मिल सकता है। किसी बिजनेस से जुड़े जातक के लिए भी बहुत अच्छे अवसर आपको इस समय मिलेंगे। विद्यार्थियों के लिए यह समय बहुत लाभदायक होगा। Singh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए परीक्षा में काफी सफलता मिलेगी। मार्केटिंग मीडिया फील्ड से अगर जुड़े जातक जातिकाओं के लिए देखा जाए तो यह वर्ष बहुत ही भाग्यशाली रहेगा। 2025 में देवगुरु बृहस्पति Singh Rashi एकादश भाव में जब चले जाएंगे मई के बाद, देखिए वहां पे आर्थिक स्थिति बहुत शानदार रहेगी। आप करोड़ों अरबों रुपया के लिए लाभ आर्जन कर सकते हैं। शानदार जीवन, रॉयल्टी जीवन आपको प्राप्त हो सकती है। आमदनी इनकम के लिए वृद्धि होगी। सेविंग में जबरदस्त आपको उछल देखने को मिलेगा। आप बैंक बैलेंस को वृद्धि कर सकते हैं। आपके लव लाइफ में प्यार से नए लुत्फ को उठाएंगे। जहां सिंगल जातक जातिकाएं हैं वो शादी के बंधन में बांध जाएंगी। जो प्रेम की प्रस्ताव की बाहर लग सकती है, आपको एक से एक प्रेम के प्रस्ताव आ सकते हैं। देवगुरु बृहस्पति का जो गोचर है लाभकारी सिद्धि प्राप्ति होगा। आपके जीवन में खुशियां का कोई ठिकाना नहीं रहेगा। इतनी खुशियां आपके जीवन में एक ही बार आ जाएंगे, धन की कमी कभी नहीं होगी। तो शेयर बाजार, लॉटरी, आपको शेयर मार्केट से, स्टॉक मार्केट से इन्वेस्ट करने के लिए बहुत ही शुभ वर्ष रहेगा। यह वर्ष आपके लिए चमत्कार ही चमत्कार होने वाले हैं। कोई आपके लिए दुख नहीं रहेगा ही नहीं। यहाँ पे आपके लिए जो चीज क्षेत्र में आप देखें उस क्षेत्र में आपको जबरदस्त प्यार का लुत्फ उठाते हुए धन का भी लुत्फ उठाएंगे। तो 2025 का जो वर्ष है जबरदस्त साहस के साथ पराक्रम के वृद्धि होंगे। 2025 को कर्मदाता शनि देव Singh Rashi के अष्टम भाव में गोचर करेंगे। मार्च से पहले का समय आपके जीवन में शुभ रहेगा, लेकिन मार्च के बाद जब शनि अष्टम भाव में गोचर करेंगे, शनि थोड़ा सा कष्टकार फल को देंगे, तो आप शनि की स्वस्ति शांति कराएं, शनि का मंत्र जप करें, शनि की हवन करें और आप शनि संग शनि के संबंधित कोई दान कर दें तो आपका भाग्य चमक जाएगा। शनि की जरूर शांति कराएं, नहीं तो वरना बहुत सारे ऐसे अशुभ फल की वृद्धि हो सकती है। वैवाहिक जीवन में अशांति कलह बढ़ेगा। आपके जीवन में अचानक गिरावट आ सकती है। आर्थिक नुकसान देखने के लिए आपके लिए बहुत सारे ऐसे मिलेंगे। चल चला या बिजनेस ठप हो सकता है। कार्यों में रुकावट होने के बहुत सारे योग हैं। आपके हर कदम में फुक फुक कर रखना होगा। जाहिर जरा से भी लापरवाही बिल्कुल नहीं अपनाना है। आपके जीवन में बहुत सारे ऐसे कठोर कठोर से कठोर योग भी बनेंगे। तो देखिए, अक्टूबर के बाद 2025 एवं सितंबर 2025 में देवगुरु बृहस्पति बारहवें भाव में गोचर करेंगे। इस समय आपके लिए थोड़ा सा समाधानी अपनाने की कोशिश करें। इन्वेस्ट को लेकर, इन्वेस्ट को करने के लिए सोच विचार करें। 2025 में प्रथम भाव में केतु और सप्तम भाव में राहु आपके गोचर करने संभावना बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। इससे विदेशी भूमि से लाभ मिलेगा आपको। निजी जीवन में रिश्ते के लिए समय खास इतना अच्छा तो नहीं है, फिर भी इस अवधि आपके लिए सेहत के लिए थोड़ी सी अच्छी नहीं हो सकती है। तो राहु केतु शनि का जो है प्रभाव, उसमें आप थोड़ा सा शांति करा दें। वार्षिक rashifal 2025 के लिए आपके लिए यह वर्ष आपके लिए कुछ खट्टे मीठे ही रहेंगे, तो आपको दोनों स्वाद आप लेंगे। तो इसके लिए आप थोड़ा सा इसमें सफलता प्राप्ति है तो आप प्रतिदिन सूर्यदेव की उपासना करें, सूर्यदेव को जल चढ़ाएं, तांबे के पात्र में सूर्य सूर्य को जल चढ़ा दें और विशेष करके रविवार के दिन आदित्य हृदय इस तरह का पाठ करें, ओमकार का मंत्र का जप करें और अहंकार ना करें, घमंड ना करें, स्वयं को इस चीज से दूर रहें, तो आपके लिए बहुत अच्छा वर्ष बीतने वाला है। देखिए, अब हम आर्थिक हिसाब से चर्चा करने वाले हैं, आपके लिए धन पक्ष के लिए बात करेंगे Singh Rashi 2025 के लिए। तो 2025 के लिए Singh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए आपके जो वर्ष है शुरुआत का जीवन आर्थिक उन्नति को लेकर आएगा। आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, सुनहरे अवसर आपको मिलेंगे। देवगुरु बृहस्पति दसम भाव में गोचर करेंगे, आपके जीवन में सकारात्मक परिणाम परिणाम को लेकर आएंगे। आपके मन में बिजनेस को लेकर, भविष्य को लेकर कई योजनाएं आप बनाने में सफल हो जाएंगे, तो योजना सफल हो जाएगी। आपको किसी भी क्षेत्र में अमली और आपके जीवन में मन में अपने बिजनेस को लेकर भविष्य में कई योजना बनाकर आप किसी न किसी क्षेत्र में जम जाएंगे, काम करेंगे। आपके हर प्रयत्न हर प्रयास में आपको सफलता मिलती जाएगी और भी आपको ऊर्जा मिलेगी, नई शक्ति मिलेगी। मेहनत का साथ कभी ना छोड़ना, बिजनेस आपके आर्थिक लाभ को दिलाएगा। यदि आप पार्टनरशिप कुछ नया सीखने चाहते हैं, सोच कर रहे हैं, तो 2025 का मार्च जो है आपके लिए बेहद बेहतर समय आपके लिए लेकर आएगा, धन को लेकर आएगा, धन की वृद्धि करा देगा और जीवन में बहुत सारी सफलता करा देगा। किसी कॉन्ट्रैक्ट से अच्छा लाभ आपको मिल सकता है, किसी विदेशी संस्था के साथ अच्छा लाभ मिल सकता है, बैंक बैलेंस में वृद्धि हो जाएगी, यहाँ पे बेहद शुभ योग बनेंगे, पॉजिटिव रिजल्ट आपको यहाँ पे आ जाएंगे। कामकाज के क्षेत्र से प्रतिष्ठान आपको शेयर मार्केट के फील्ड से बहुत अच्छे धन को कमाने में आप सफल हो जाएंगे। कई अवसर आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे, बहुत अच्छा वेतन में बोनस आपको गिफ्ट मिल सकती है। आप लोन लेना चाहते हैं तो इस अवधि आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। देवगुरु बृहस्पति के दसम भाव में होने से मान सम्मान की वृद्धि होगी, आपकी इज्जत की वृद्धि होगी, आपको कोई ऐसा समस्या नहीं आएगा। तो इस अवधि आपके आसानी से हर लोन में आपके लिए मिल जाएगा, खुशी मिल जाएगी, सुख मिल जाएगा, शांति मिल जाएगा, नए नए अवसर मिलेंगे। नौकरी पेशा में आपके लिए तरक्की होंगी, सीनियर व्यक्ति के साथ आपको लाभ मिलेगा, अच्छे लाभ धन की कमाने के उच्च स्तर के योग बनेंगे। तो 25 मार्च 2025 को लेकर हम कर्मदाता शनिदेव आपके अष्टम भाव में गोचर करेंगे, तो जीवन में
आर्थिक जीवन में थोड़ी सी खलबली हो सकती है, तो कुछ समस्या उत्पन्न हो सकती है, तो इससे थोड़ा सा आपको जोड़ के या थोड़ा सा सजग होना चाहिए और शनि देव की शांति करानी चाहिए। धन के मामले में बाधा उत्पन्न हो सकती है, करियर में कुछ परेशानी हो सकती है, उसको फोकस करने से थोड़ा सा आप बच के रहना चाहिए, वरना आपके जीवन में कुछ नुकसान हो सकती है। गुप्त शत्रु से बच के रहना चाहिए। शनिदेव का प्रतिदिन मंत्र जप करें, अत्यधिक भरोसा किसी के ऊपर ना करें, धोखा भी मिल सकता है। शेयर बाजार में पैसा इन्वेस्ट करने से बहुत अच्छे सोच विचार करके ही करें, तो बाकी आपके लिए धन हानि भी हो सकती है, लेकिन गुप्त धन की प्राप्ति भी हो सकती है। कर्म को सच रखने की कोशिश करें, सतमार्ग में चलें तो बिजनेस व्यापार में नुकसान होने की चांस बहुत कम है, नहीं वरना धन की नुकसानी हो सकती है। देखिए, धन खर्चों की बढ़ोतरी तो होगी होगी, साथ में परिवार में भी अशांति होगी शनि के कारण से। मार्च के बाद आपके जीवन में भविष्य को लेकर कुछ चिंता की हिस्से बढ़ सकती हैं, तो यहाँ पे मिले जुले परिणाम आपको मिल सकते हैं। तो इसलिए शनि की थोड़ी सी शांति कराने में बेहद लाभ मिलेगा, खूब धन कमाएंगे, खूब पैसा कमाएंगे। आपके जीवन में कुछ संघर्ष होगा, मेहनत करके सूझबूझ के साथ आगे बढ़ेंगे, आर्थिक स्थिति जो परेशानी है वो हल हो जाएगी दोस्तों। तो यहाँ पे देखें, स्वास्थ्य के जीवन की बात करें, स्वास्थ्य के लिए 2024 का वर्ष आपके लिए मिश्रित परिणाम को लेकर आएगा। यह वर्ष आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही शुभ ही रहेंगे। पिछले साल से जो परेशानी आपको परेशानी थे, ये कुछ छुटकारा मिलने वाले हैं, मानसिक शांति मिलने वाली है। आपके मन में अच्छे अच्छे पवित्र विचारों का हमेशा आपके जीवन में रहेगा, लेकिन खुद को स्वस्थ रहने की महसूस करें, किसी के साथ खान पीन में कभी गलती ना करें, आत्मविश्वास बना रहेगा तो आपके जीवन में पूरी सिद्ध प्राप्ति होगी और बिजनेस में, व्यापार में, काम में आपके लिए ऊर्जा बनी रहेगी, काम करते रहेंगे। परिवार में रिश्तों में सुधार होती रहेगी, मंगलिक कार्य में आपके लिए अच्छा रहेगा, तो परिवार की सदस्य बीच में भी, रिश्तों में भी काफी बेहतर रहेगा। तो इसलिए आपको स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ध्यान देने होंगे, खान पीन में सुधार करने होंगे, हरी साग सब्जी का सेवन करने होंगे। जीवन में छोटी मोटी परेशानी अंत हो जाएगी। स्वास्थ्य में नरम और गर्म हो सकता है, लेकिन सही बुजुर्ग के साथ हड्डी की समस्या हो सकती है, स्किन प्रॉब्लम, एलर्जी की प्रॉब्लम हो सकती है, शिकायत हो सकती है। इसीलिए परेशानी से आपको शुगर, बीपी दिक्कत भी आपके जीवन में आ सकती है Singh Rashi व्यक्ति के लिए। इसीलिए आपको थोड़ा सा ध्यान देने की कोशिश करें। अगर आपको कोई दवाइयाँ लेना बंद नहीं करनी चाहिए, अगर आप पहले से दवाई खा रहे हैं, डॉक्टर की सलाह सुझाव के साथ इलाज कराते रहें और डॉक्टर की सलाह जरूर लेते रहें। स्वास्थ्य के लिए कोई गलत तरीके से प्रभावित कर सकता है, तो इसलिए आप समाधानी अपनाने की कोशिश करें। करियर में चल उतार चढ़ाव स्वास्थ्य के लिए असर कर सकता है, तो आपको मेंटल स्टेट या करियर के साथ साथ सेहत में भी फोकस देना चाहिए। बिजनेस के साथ साथ, काम के साथ साथ आपको स्वास्थ्य के लिए भी रेख देख करना चाहिए। तो आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा हानिकारक हो सकता है, जीवन में कुछ छोटे मोटे समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। तो 2025 के लिए घूमना फिरना, मानसिक तनाव से मुक्ति आपके लिए मिली जाएगी। लेकिन अगर आप ज़्यादातर कष्टकार रहेंगे तो आपके जीवन में बहुत ज़्यादा ऐसा यात्रा करने से बचें, कोई भारी काम करने से बचें, क्योंकि आपको आंखों से जुड़ी, पेट से जुड़ी, लीवर, डरनाइस आदि से परेशानी हो सकते हैं, तो इसमें विशेष ध्यान दें और महिलाओं के लिए भी ध्यान देने की कोशिश करें। और बाकी जीवन आपके लिए काफी अच्छा रहेगा, खुशहाल रहेगा, तनाव मुक्त रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखें करियर के लिए, अब मैं बात करूंगा करियर बिजनेस व्यापार के लिए। अगर आप कोई बिजनेस करने की सोच विचार कर रहे हैं तो 2025 के लिए यह वर्ष आपके लिए बहुत सारी खूबसूरत एक अवसर को लेकर आएगा, सक्सेस बनाएगा, आपका लाइफ सक्सेस होगा। लेकर यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति शुभ प्रभाव रहेगा, जीवन में काफी परिवर्तन आपको मिलने वाले हैं। साल के शुरुआत को लेकर नौकरी में या बड़ी कंपनी में अच्छा पैकेज आपको मिल सकता है। हर कार्य में अपार सफलता मिलने की कोशिश है आपके जीवन में। विद्यार्थियों के लिए या किसी कंपनी में काम करने के लिए अवसर मिल सकते हैं, कार्य में अपार सफलता मिलने वाली है। विद्यार्थियों के लिए भी लाभदायक वर्ष रहेगा। किसी भी आईटी, इंजीनियर, डॉक्टर आदि पढ़ने वाले जातक जातिकाओं के लिए, इस क्षेत्र से अवध्य जातक के लिए, जातिकाओं के लिए कार्य क्षेत्र में आपके लिए बहुत सीनियर के साथ साथ आपको सफलता मिलने वाली है। 2025 को लेकर आपके जीवन में बहुत सारी ऐसी प्रतिभा आपके जीवन में मिलने वाली है, जो पुरस्कार मिलने वाले हैं। करियर को लेकर, अपने बिजनेस को लेकर, पार्टनर को लेकर दुनिया में अपना नाम जमाने के लिए सर्वश्रेष्ठ रहेंगे। बिजनेस को लेकर विदेश घूमने जा सकते हैं, सुंदर योग बनेंगे और आपके लिए बहुत पॉजिटिव रिजल्ट यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। नौकरी में बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे, आपके पास अत्यधिक धन लाभ होगा, धन की कोई कमी नहीं होगी। करीब आपके सारे सपने, जन्म जन्म के सपने पूर्ण हो जाएंगे। जॉब के लिए लेकर आपको मल्टीनेशनल कंपनियों से, इंटरनेशनल कंपनियों से आपके लिए प्रमोशन भी मिल सकता है और ऑफर भी आ सकता है। यहाँ पे देखें जो करियर को लेकर देखा जाए तो, बिजनेस को लेकर देखा जाए तो बहुत सारी बदलाव यहाँ पे आने वाले हैं। 2020, 21, 22, 23, 24 से अच्छा बहुत ही बेहतरीन होगा 2025 का वर्ष। कार्यस्थल में जितनी भी समस्या थी वो हल हो जाएगी। समस्या का पूर्ण रूप से कार्य कुशलता समाधान करने में आप सफल हो जाएंगे। इस आदि किसी अनजान के साथ साथ साझेदारी से पहले उनकी जांच पड़ताल, अन्य किसी परेशानी में घिर सकते हैं, लेकिन हर एक बात को अच्छे से समझने की कोशिश करें, बुझने की कोशिश करें, सफलता आपके हासिल हो जाएगी। शारीरिक रोग का कष्ट से आपके मौके छूट जाएंगे। व्यवसाय की दृष्टि से अनुकूल रहेगा। इस समय आपके लिए कामयाबी हासिल हो सकती है। स्वास्थ्य कार्यस्थल में आपके लिए शत्रु की पर थोड़ा सा नजर रखने की कोशिश करें, गलती ना करें। गलती के कारण से कभी आपके बिजनेस व्यापार में धक्का पहुंच सकता है, लापरवाही के कारण से धोखा हो सकता है। सच्चे मन से आप काम करें और अपनी मेहनत को जारी रखें। किसी को साथ अपनी बातें, गुप्त राय शेयर ना करें। मानसिक इससे तनाव से गुजरना पड़ सकता है। तो 2025 के लिए थोड़ा सा समय आपके लिए किसी करियर को लेकर किसी बहुत अच्छे क्षेत्र से आपको धन लाभ या किसी का साथ मिलने वाला है। तो कार्य में प्रारंभ करने से पहले साझेदारी, समझदारी से ही काम करें, किसी दिक्कत ना आए। बिजनेस को व्यापार में लेकर आप बहुत सारी चुनौतियों से फिर नहीं तो भर जाएंगे। और प्रेम रिलेशन को लेकर देखें 2025 का जो वर्ष है, इनमें पारिवारिक प्रेम रिलेशन आपके लिए नए प्रेम के नए रंग को देखेंगे, गुलाब के फूल खिलते रहेंगे। यहाँ पे प्रेम के मामले में मामले में देखा जाए तो बहुत सारी खुशियां आपके मिलेंगे, जीवन में बहुत अच्छे रिश्ते बनेंगे। अगर आपका ब्रेकअप हुआ हो, टूटा हुआ हो, पति पत्नी बीच में समस्या थी, शानदार जीवन, वैवाहिक जीवन को आपको प्रेम और रोमांस आपके नएपन के ताजगी का एहसास आपको मिलेगा। जीवन में आपका हर कदम भरपूर रहेगा। भविष्य से जुड़ी सारी योजनाएं, विचार आपके जीवन में बेहद भाग्यशाली रहेंगे। 2025 के लिए हम सफर का इंतजार करेंगे। शादी सनैया गुज सकती हैं। 2025 के लिए जो सिंगल जातक जातिका हैं उनके लिए लड्डू चखने का अवसर मिलेगा और प्यार में डुबकी मारने का अवसर मिलेगा। देखिए यहाँ पे लड़का हो या लड़की हो, जातक हो जातिकाएं हैं जो पहले ही वैवाहिक जीवन में बांधे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा समय रहेगा। और जो अभावित हैं उनके जो प्रेम रिलेशन में है उनके जीवन में भी बहुत सारी खुशियां मिलने वाले की मिलने वाली है। आपके लवर को लेकर अत्यधिक समय साथ में गुजरेंगे और फीलिंग दिल का इंतजार जो दरवाजा था वो खुल जाएगा। यहाँ पे रोमांस रोमांटिक ट्रिप पर ट्रिप पर आप जा सकते हैं, देश विदेश की भ्रमण कर सकते हैं। इसके नए रंग में डूबेंगे और Singh Rashi के जो जातक जातिकाएं हैं परिवार में सुखमय रहेगा और सुख शांति समृद्धि की वृद्धि होगी। दोस्तों यहाँ पे लंबे समय से पाने वाले जो पार्टनर के साथ डेट कर रहे थे उनके लिए बहुत यादगार लम्हे की महसूस हो जाएगी। और 2025 का जो शानदार मौके आपको मिलेंगे एक दूसरे के साथ शादी के बंधन में बांधने के बाद भी आप पार्टनर के साथ प्यार में बदलने का मौका मिलेगा। यहाँ पे बहुत अच्छे शुभ रिजल्ट आपको मिलेंगे। 2025 के लिए लेकर रिलेशन को यहाँ पे Singh Rashi जो जातक जातिका हैं, जो कन्याएं हैं, उनके लिए प्रेम की वृद्धि होती रहेगी। परिवार के साथ साथ आपके जीवन में, आपके मार्च रिश्तों में कुछ कड़वाहट तो हो सकते हैं। भावनाओं को देखें, एक दूसरे के प्यार को समझने की कोशिश करेंगे। दो शरीर और एक मुट्ठू होगा और इसमें सदा आपके गर्माहट तो होनी ही है, लेकिन पार्टनर के साथ पूरा स्पेस देना होगा। इनके साथ साथ आपको जीवन में बहुत सारी ऐसी दूरियां तो आ सकती हैं, लेकिन सारी खत्म हो जाएगी। लव लाइफ को लेकर आपके जीवन में किसी बिजनेस को करने के लिए पार्टनर के साथ आपकी प्लानिंग हो सकती है, कुछ नया संतान की प्लानिंग कर सकते हैं। जितनी भी विवादी थी, जितनी भी प्रेम समस्या थी, रिलेशन समस्या था, ये सारी अंत होने वाली है। 2024 को लेकर ये जो समस्या थी वो अब 25 में जाकर सारी समाप्त हो जाएगी और आपके मैरिड लाइफ में, कपल में भरपूर जिंदगी का प्यार का शांति का योग बना रहेगा। संतान पुत्र प्राप्ति होगा, एक दूसरे की बात नहीं छुपेगी, एक दूसरे के बात को शेयर करेंगे, रिश्ते को निभाने अच्छे से जानेंगे आप और कामयाबी हो जाएंगे। एक दूसरे की भावना को समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों नमस्ते, वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट करें। ये 2025 की rashifal थी। Singh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए बहुत ऐसी भाग्य बदलने वाली है। आप वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। हम अगले वीडियो में पुनः फिर आपके साथ मिलेंगे। जय माता जी। श्री गणेशाय नमः। नमो नारायण। मित्रों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारी YouTube चैनल में। सितारे, ग्रह, नक्षत्र बदलते रहते हैं, अपनी चाल क्या है आपके जीवन में इसका प्रभाव आइए जानते हैं। आज हम 2025 के लिए Kanya Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए कैसा रहेगा आपके जीवन में आपका बिजनेस, व्यापार, रिलेशन, परिवार, लव लाइफ और ट्रैवल के लिए लेकर, एजुकेशन को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर देखेंगे, संतान के लिए लेकर देखेंगे, क्या आपके जीवन में कैसा इफेक्ट पड़ने वाला है, क्या पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी क्या कैसे रहने वाली है, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। आप सबको नए साल 2025 की बहुत सारी शुभकामनाएं। आपके घर में पितृदेव, इष्ट देव और माँ दुर्गा की कृपा बनी रहे, हनुमान जी की कृपा बनी रहे। आपके घर में भूत पिशाच प्रेत बाधा की जितनी भी हैं वो अंत हो जाए और आपके जीवन में सुख की समृद्धि की वृद्धि हो जाए। आपके हर चरण चरण में आपको सफलता मिले, यही भगवान से प्रार्थना है आपके लिए। तो आप एक सच्चा हिंदुस्तान, एक भारतीय हैं, तो हमारे YouTube चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो एक सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। तो आज हम चर्चा करेंगे 2025 के लिए Kanya Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए भविष्य के बारे में आज हम विशेष रूप से चर्चा करेंगे। देखिए आपके जीवन में क्या कैसा रहने वाला है, कौन सी खुशी रहने वाली है, कौन सी गम होने वाली है, यहाँ से आज हम संपूर्ण चर्चा करने वाले हैं। Kanya Rashi के जो जातक जातिकाएं हैं उनका भविष्य के बारे में। Kanya Rashi वाले जातक जातिकाएं देखिए, इनके लिए 2025 का जो वर्ष है बहुत ही शानदार रहने वाला है। इस वर्ष आपके लिए किस्मत का ताला खुलने वाला है, दरवाजा आपका खुलने वाला है, हर कार्य में आपके लिए शानदार रहने वाला, सफलता प्राप्ति होने वाली है। 2025 को लेकर मान सम्मान में वृद्धि होने वाली है, घर परिवार में खुशी है, कोई कमी नहीं रहेगी। 2025 के लेकर जीवन में जबरदस्त उन्नति को लेकर आएगा Kanya Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए। 2025 का जो वर्ष है आपके लिए, जैसे 2024 की अंत हो जाएगी, 2025 से आपके जीवन में बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी आपको मिलने वाले हैं, रिजल्ट मिलने वाले हैं। आपके जीवन में दिन दोगुना चार चौगुना गरीब प्रगति करेंगे। 2025 में देवगुरु बृहस्पति आपके नवम भाव में गोचर करेंगे और देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि लग्न में, पंचम में और भाग्य स्थान में रहेगा। कई तीर्थ यात्रा करने के अवसर मिलेंगे Kanya Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए। किसी मंदिर की यात्रा करेंगे, किसी तीर्थ यात्रा की यात्रा करेंगे, आपके लिए बहुत अच्छे शुभ रिजल्ट मिलेंगे यहाँ पे। और देवगुरु बृहस्पति अक्टूबर 25 से आपकी दिसंबर के बाद पूर्ण रूप से देवगुरु बृहस्पति आपके Kanya Rashi के एकादश भाव में, आय भाव में जाकर गोचर करेंगे। तो यह गोचर देवगुरु बृहस्पति का बहुत शुभ रहेगा। पूरे वर्ष आपके पूरे साल में धन की वृद्धि होगी, धन की कमी नहीं रहेगी, किसी अभाव नहीं रहेगा। देवगुरु बृहस्पति का जो गोचर है आपके जीवन में बहुत सारी पदोन्नति और आय में वृद्धि करने के संकेत दिख रहे हैं। तो आप ऑनलाइन, डिजिटल, इंटरनेशनल, मल्टीनेशनल किसी विदेशी कंपनी से भी आप जोड़ सकते हैं, आपको बहुत अच्छा लाभ और रिजल्ट मिल सकता है।
तो 2025 के लिए आय में वृद्धि होगी, आर्थिक उन्नति होगी, बहुत अच्छी मजबूत स्थिति बनेगी। साल का पहला जो समय है बहुत अच्छा प्रमोशन मिल सकता है। आपके इनकम के जो साधन है उसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि होने वाली है। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि जो आपके लिए धन की समस्या पड़ जाए, धन की कमी हो। आपके जीवन में बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट आपको तुरंत मिलने वाले हैं। आप बेसुर से काम करें, आप निरंतर मेहनत करें, आपका भाग्य, आपका किस्मत बदलने वाला है 2025 को लेकर Kanya Rashi वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए। तो देखें, जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे थे, जिनकी नौकरी की समस्या है, जिनको नौकरी नहीं मिल रही थी, जो परेशान थे, जिनके लिए एक टाइम का खाना भी नहीं किस्मत से नहीं मिल रहा था, उनके जीवन में बहुत अच्छे रिजल्ट को आपको प्राप्त करेंगे। मार्केटिंग फील्ड से, सेल्स मेड से जुड़े क्षेत्रों से, या इस समय आपके लिए अत्यंत लाभकारी होगा। 2025 के साल में सबसे शानदार रहने वाला समय है। जो भी Kanya Rashi के जातक जातिका हैं उनके वैवाहिक जीवन में बहुत सारी खुशी की सौगात आने वाली है। जो लोग फैमिली प्लानिंग करने की सोच विचार कर रहे हैं उनके घर में किलकारी गूंज सकती है, नए मुन्ने के, नए बच्चों की आगमन होने की योग है और संतान में बहुत अच्छे योग बनेंगे। छात्रों के लिए बहुत अच्छा भाग्यशाली समय रहेगा। विदेश जाकर पढ़ने के मौके बहुत अच्छे मिलेंगे। बिजनेस को लेकर कुछ बड़ा कर सकते हैं। आपका भाग्य का साथ खुलने वाला है। खान पीन या होटल रेस्टोरेंट से जुड़े आपके व्यापार के क्षेत्र से बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। जो लोग धार्मिक में शामिल हैं उनके लिए बहुत अच्छी रहेगी। आध्यात्मिक कार्यों में आपको सफलता मिलेगा, मन में शांति मिलेगी, स्वास्थ्य के लिए बहुत उत्तम रहेगा। 2025 का जो बरस है 29 मई 2025 से आपके जीवन में छठे भाव में केतु और बारहवें भाव में राहु गोचर करेगा, जिसके कारण से शत्रु पक्ष से भारी पड़ सकते हैं। आपको थोड़ी सी शत्रु से बच के रहना होगा, शत्रु से थोड़ा सा सजग रहने होंगे, क्योंकि कुछ समय बिगड़ सकता शत्रु के कारण से। विदेशी स्रोत से धन कमाने के बहुत सारे अवसर मिलेंगे Kanya Rashi के लिए और विदेश जाने के अवसर आपको मिल सकते हैं। केतु बारहवें भाव में गोचर करेगा तो खर्च में थोड़े से वृद्धि करेगा। किसी भी आर्थिक कारोबार करते हुए आपको थोड़ा सा समाधानी से करने होंगे, सोच विचार करके करने होंगे। धार्मिक गतिविधि में आप लिप्त रह सकते हैं। विदेश यात्रा में आप कुछ बहुत सारी यात्राएं कर सकते हैं, निरंतर आपकी यात्रा हो सकती है, इसमें कोई रुकावट नहीं आएगी। आप खूब धन कमाने में सफल हो जाएंगे, धन बचत करने में सफल हो जाएंगे, लेकिन साथ साथ में खर्चे की भी वृद्धि होने वाली है। पारिवारिक में कोई मांगलिक कार्य हो सकते हैं। देखिए, आप खूब जमकर धन कमाएंगे तो धन खर्च अच्छे कार्यों में करेंगे तो आपका जीवन 2025 में बहुत सारे घर परिवार में मांगलिक कार्य के साथ साथ घर में विवाह के योग हैं। किसी अगर अभावित विवाहित जातक हैं, जो अभावित जातक हैं, जो रिलेशन में हैं, जो प्रेम की परखाई में हैं, जो विवाह की परखाई में हैं, उनके लिए विवाह की सनाइयाँ बच सकती हैं। बर्ड लव बर्ड्स के लिए बहुत अच्छा साल रहेगा। रिश्ते में आपके जीवन में बहुत अच्छे यहाँ पे तारीफें होगी, आपके जो हरी झंडी बज जाएगी, तो यहाँ पे पूरे साल आपके लिए एक साथ का, एक दूसरे का साथ और प्यार जरूर मिलेगा, कोई परेशानी नहीं आएगी। आपके दिल की जो गहराई है उसको समझने में देवगुरु बृहस्पति की पूजा अर्चना करें और भी लाभ अच्छे रिजल्ट को मिलेंगे, अंत में जाके लाभ मिलेंगे। सभी कार्य में आपके लिए एक से एक कार्य सफल होते जाएंगे। करियर को लेकर अगर कोई दिक्कत है, जीवन में कोई परेशानी है, कोई जीवन में आपके लिए रोग से परेशानी है, किसी चिंता का कारण है, तो आपको शुरुआत के समय में आप ऐसा ना करें जो कल को जाकर आपके जीवन में विशेष करके खराब हो। और चंदन का तिलक लगाकर अपने दिन को शुरुआत करें। ऐसा करने से हर कार्य में सफलता मिल जाएगी। 2025 के हर दिन आप माथे में आप चंदन का तिलक जरूर लगाएं, इससे कार्य में सफलता मिलेगा। चंद्र और गुरुवार के दिन विशेष करके और भी लगाएं और किसी के साथ धोखा और विश्वासघात ना करें, छल कपट में ना आए, तो आपके जीवन में बहुत सारी ऐसी भविष्यवाणी आपके जीवन में मिलती रहेगी, आपके जीवन में खुशी मिलती रहेगी। जितनी भी बाधाएं हैं, जितनी भी अवरोध हैं, आपकी सारी ये अंत हो जाएगी दोस्तों। आपके लिए खुशी बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। तो देखिए, अगर हम यहाँ पे बात करें, चर्चा करें 2025 के लिए, अगर आर्थिक पक्ष में बात करें, Kanya Rashi के लिए कितना पैसा कमाएंगे, कितना जोड़ेंगे, इसके बारे में देखें तो Kanya Rashi के लिए विशेष मंगलकारी होगा। आर्थिक दृष्टिकोण से कई तरह की परेशानी आपके जीवन में नहीं आएगी। आप लगातार धन को बचत करेंगे, यहाँ पे लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी, कुबेर देव का कृपा बना रहेगा। ये साल बहुत ही बेहतर रहेगा। आपको धन कमाने में कई सुनहरे अवसर को मिलेंगे, नियमित रूप से धन कमाएंगे। कर्म क्षेत्र, कार्य क्षेत्र में आप जितना अधिक फोकस करेंगे उतने ही धन कमाने के अच्छे अच्छे अवसर मिलेंगे। यहाँ पे देखें, हर कार्य में सफलता मिलने वाली है। बिजनेस के ट्रिप से देश विदेश घूमने के लिए जा सकते हैं, बिजनेस ट्रिप के लिए अच्छा समय है और सफलता मिलेगा, भाग्य का द्वार खुलेगा। बिजनेस को लेकर सीनियर की सलाह आपको जीवन में काम करेगा। यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति जो हैं पूरे वर्ष शुभ गोचर करेंगे। जीवन में धन कमाने में वृद्धि होगी। विदेश या किसी क्षेत्र से इन्वेस्ट करने के लिए बहुत ज्यादा बढ़ोतरी होंगी। रास्ते में बस परिवार में खुशियां मिलती रहेगी। कारोबार के लिए बहुत अच्छा शानदार समय रहेगा। तो आपके द्वारा किए गए प्रयास जीवन के बहुत सारे क्षेत्र में सफलता को लेकर आएगा, खुशी को लेकर आएगा, आपके इनकम को बढ़ोतरी करेगा, बिजनेस में मुनाफा करेगा। तो आपके जीवन में इतना पैसा कमाएंगे कि आप पैसे कहाँ रखें, पैसा क्या करें, आप इसके सोच में पड़ जाएंगे। 2025 का बहुत शानदार वर्ष है। आप निरंतर समय का सदुपयोग करें दोस्तों, आप कभी भी जीवन में धोखा नहीं खाएंगे। देखिए, आपके लिए हर चरण चरण में सफलता ही सफलता मिलने वाली है। तो Mesh Rashi वाले जातक जातिकाओं के लिए छोटे छोटे प्रयास से इस साल बहुत अच्छी मात्रा में धन को आप जमा कर सकते हैं। जो महिलाएं हैं, जो दीदी बहनी हैं, जो माताएं हैं, उनके लिए देखें काम शुरुआत कर सकती हैं। नए नए काम को पार्टनर के साथ साथ आप काम कर सकते हैं। परिवार के सपोर्ट आपको मिलेगा, परिवार में सुरक्षा जो असुरक्षित भावना थी वो अंत हो जाएगा, उससे निकलकर आप बेहतर कार्य कर पाएंगे, अच्छे परिणाम और अच्छे रिजल्ट आपको मिल जाएंगे। आर्थिक व्यवस्थापन के लिए आपके लिए बहुत अच्छे समय की वृद्धि होगी, धन कमा सकते हैं, सही दिशा में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो आपको कोई डाउट नहीं है, इसमें कोई समस्या नहीं है। आप पूर्ण रूप से बिजनेस के लिए आगे बढ़ें। जो महिलाएं हैं, जो माताएं हैं, जो बहनें हैं, उनके लिए देखें बहुत अच्छी समय है। आप जॉब के लिए ट्राई करें अगर आप योग्यता हैं। देखिए अगर जो पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए भी पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं, तो बहुत अच्छी आर्थिक धन कमा सकते हैं, तो बचत भी कर सकते हैं। 2025 के जो मध्य जब समय चलेगा उस समय आर्थिक स्थिति बहुत ही और भी वृद्धि होगी, आय में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगी, आपके लिए कोई समस्या इसमें नहीं रहेगी। तो नौकरी में अगर देखा जाए तो बहुत अच्छी आपको सफलता मिलने वाली है, उच्च पद मिलने वाला है। कर्म क्षेत्र को लेकर, कार्य क्षेत्र को लेकर उन्नति एवं पार्टनर के साथ बहुत अच्छे समय को बिताएंगे तो अत्यंत उत्तम परिणाम रिजल्ट आपके आएंगे। जीवन में आर्थिक दृष्टि से बहुत ही शुभ रहेगा। इस साल आप मुकाम में पहुंच जाएंगे, आर्थिक धन की वृद्धि होगी, अच्छे अच्छे आपके संयोग योग बन रहे हैं, तो राजयोग के लाभ उठाने की कोशिश करें दोस्तों। 2025 के लिए बैंक बैलेंस में बढ़ती वृद्धि होगी। लक्ष्मी की कृपा, कुबेर देव की कृपा आपके लिए पूरे वर्ष में बनी रहेगी। शुभ कार्य शुभ कर्म में आपके लिए कोई ऐसा नहीं है कि आप भाग्य का मेहरबान रहेंगे और लक्ष्मी की कृपा बरसती रहेगी। ये वर्ष पूरा शुभ कार्य के साथ साथ आपको थोड़ी सी कोशिश करेंगे तो कोई भी समस्या में आप मुक्ति पाएंगे। तो देखें हर क्षेत्र में मंच आप परिणाम सरकारी क्षेत्रों से भी आपको प्राइवेट सेक्शन से भी मिल जाएगी, इसमें बिल्कुल शंका करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप ऐसा काम करें जो जीवन में आपको पैसे के साथ साथ नाम भी कमाएंगे और इज्जत भी कमाएंगे और परिवार को वृद्धि करेंगे। ऐसा बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। 2025 को लेकर पिछले काफ़ी समय से आप खुद घर में देखा जाए तो कुछ सपने देख रहे थे, कुछ सपने बुन रहे थे, ये सपने इस साल पूरे हो जाएंगे। घर खरीदना है, कार खरीदना है, पैतृक संपत्ति में लाभ मिल सकती है, रियल एस्टेट से जुड़े कार्य को आपके लिए आगे बढ़ सकते हैं। यह साल बहुत ही उत्तम रहने वाला है। Kanya Rashi के लिए आर्थिक rashifal 2025 के लिए देखा जाए तो अलग अलग पहचान आप बना सकते हैं। बिजनेस के व्यापार को लेकर दौलत में आपके लिए और पहचान बन सकती है। मेहरबान हो जाएंगे, कर्तव्य को पूरा कर पाएंगे, ईमानदारी के साथ आगे बढ़ जाएंगे। 2025 की जो भविष्यवाणी है Kanya Rashi के लिए, जातक के लिए कोई नुकसान इतना नहीं होने वाला है। बेहद सोच विचार करके करा हुआ कार्य आपको सफलता दिलाने वाली है। ईमानदारी और सच्चाई के रास्ते में आप धन कमाने बहुत सफल हो जाएंगे। देखिए भगवान की कृपा और यहाँ पे ईश्वर की कृपा आपके जीवन में बहुत सारी खुशी को लेकर आने वाला है। तो 2025 में बहुत शुभ योग आपके जीवन में पटक पटक बन रहे हैं, बार बार बन रहे हैं। आपके जीवन में बहुत सारी ऐसी खुशी और रिजल्ट आपके जीवन में आएंगे।
अब यहाँ पे बात करें स्वास्थ्य के लिए, अगर स्वास्थ्य के लिए बात करें Kanya Rashi के लिए 2025 के लिए उत्तम स्वास्थ्य आपको लाभ होने वाला है। 2025 की शुरुआत में आप बहुत ही फिटनेस रहेंगे, बहुत ध्यान देंगे। आपके पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष स्वास्थ्य बहुत ही उत्तम रहने वाला है। Kanya Rashi के लिए बहुत सारी खुशियां मिलेगी, मौज मस्ती समय निकाल लेंगे, आप खेलकूद में भाग लेंगे। देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि से आपके उत्तम स्वास्थ्य के मालिक बनेंगे। मन में आध्यात्मिकता और धार्मिक विषय में चर्चा चलेगा, रास्ते में चलेंगे तो पवित्र विचार उत्पन्न होंगे, धार्मिक विषय में चलेंगे आपके लिए बहुत सारी ज्ञान और वेद शास्त्रों के ज्ञान की प्राप्ति होगी। मन में धार्मिक कार्यों में आपको बहुत सारी सफलता मिलेगा। पूजा पाठ शुभ कार्य में शामिल होंगे, आप दान पुण्य में खर्च करेंगे तो घर में खुशियां का माहौल बना रहेगा। शुरुआत का इस वर्ष आपके लिए बहुत खुशखबरी लेकर आने वाली है। घर के मांगलिक कार्यों में आपके जीवन में, पारिवारिक जीवन में बहुत सारा ऐसा माहौल बनता रहेगा। आप बहुत पॉजिटिव एनर्जी, स्वास्थ्य के लिए अच्छा प्रभाव आपको मिलता रहेगा। महिलाओं के लिए विशेष तौर पे इस समय वर्ष में बहुत दृष्टिकोण से अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। संतान से जुड़ी खुशी की खबर आपको प्राप्ति होने वाली है। Kanya Rashi के जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं, स्वास्थ्य के हिसाब से देखा जाए तो जो मधुमेह रोग हैं, जो शुगर रोग से पीड़ित हैं, बीपी रोग से या जोड़ों के दर्दों से शिकायत हो सकती है, उनके लिए थोड़ी सी डॉक्टर की सलाह सुझाव लें। बच्चे के स्वास्थ्य के लिए, अच्छी सेहत के लिए आपका मन थोड़ा सा चंचल हो सकता है, डॉक्टर की सलाह सुझाव जरूर लें, डॉक्टर को दिखाएं, जिसके कारण से पढ़ाई में फोकस नहीं कर पाएंगे तो स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। तो मन की एकाग्रता बनाने की कोशिश करें, उसमें नियमित रूप में व्यायाम कराने की कोशिश करें, योगा कराने की कोशिश करें, मेडिटेशन कराएं, ओम मंत्र का जप कराएं। धार्मिक आध्यात्मिक क्षेत्र में उनके लिए थोड़ा सा फोकस करें। मेडिटेशन करने से पूर्ण रूप से उनके लिए स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। मेडिटेशन और पढ़ाई में बहुत अच्छी दिमाग भी मिलती रहेगी। पढ़ाई के साथ साथ लेकर उनके जीवन में आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, व्यायाम के साथ साथ आत्मविश्वास की वृद्धि होगी, स्वास्थ्य लाभ मिलेगा, मानसिक शक्ति और ऊर्जा प्राप्ति होगी। इस साल आप आपके स्वास्थ्य से जुड़ी गंभीर समस्या या गर्भवती महिलाओं के लिए अपना विशेष ध्यान देने की कोशिश करें। आप हमेशा अपना चेकअप जरूर कराते रहें तो आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां जरूर मिलती रहेगी। जीवन की परेशानियां जो भी थी वो मेटल एक आपस में वो दूर हो जाएगी दोस्तों। तो स्वास्थ्य के लिए अच्छा काम करें। तो आप यहाँ पे देखें, स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सा खान पीन में भी ध्यान देने होंगे। ताज़ा फल, सब्जियों और जूस पीने की कोशिश करें, पानी ज़्यादा पिएं। 2025 के लिए लेकर थोड़ी सी तकलीफ तो हो सकती है, तो गले में दर्द हो सकती है, मानसिक तनाव हो सकती है, पैरों में दर्द हो सकती है, समस्या आ सकती हैं। तो देखिए स्वास्थ्य थोड़ा सा बिगड़ने की समस्या, दिक्कतें आ सकती हैं, तो आप थोड़ा सा कंट्रोल रखने की कोशिश करें खान पीन में। 2025 में सारी दिक्कतें अंत हो जाएगी, आपका भाग्य बदल जाएगा, स्वास्थ्य ठीक रहेगा। तो सारी समस्या, जितनी भी समस्या थी वो उससे छुटकारा मिलेगी। 2025 को लेकर यहाँ पे देखें Kanya Rashi के लिए बहुत उत्तम प्रकार के इस साल परेशान जो भी थे आप, अब इससे आपको छुटकारा मिलने वाली है। बस जल्दी ही आपका भाग्य दिन प्रतिदिन परिवर्तन होने वाला है और आपका स्वास्थ्य भी उत्तम रहने वाला है। आप बस इंतजार करें 2025 का, आपके जीवन में कुछ चमत्कार होने वाले हैं। तो अब देखें Kanya Rashi के लिए करियर की मैं बात करूँ, चर्चा करूँ, करियर के हिसाब से अगर Kanya Rashi के जातक जातिकाएं बहुत सारी सफलता आयाम को लेकर, अपनी मेहनत दौलत को लेकर करियर में सफलता मिलेगी, नई झंडे गाड़ सकते हैं। आपके नौकरी, शिक्षा, व्यापार में, क्षेत्र में बेहतरीन अवसर को आप प्राप्ति करेंगे। करियर में लेकर आप बहुत ही सफलता, नई सीढ़ियाँ चढ़ जाएंगे। अंत में आपको बहुत उत्तम वर्ष रहेगा। एक करियर को लेकर उड़ान भरेंगे। करियर में आपके लिए बिजनेस करें, व्यापार करें, कुछ भी करें, अपना पर्सनलिटी काम करें, कोई मीडिया क्षेत्र से चढ़ें, आप सीढ़ियाँ चढ़ जाएंगे। छात्रों के लिए भी उत्तम वर्ष है। इस वर्ष से आप कोई सपनों का उड़ान भरेंगे, कामयाब हो जाएंगे। आपके जीवन में खुशियां मिल जाएगी। कारोबार की दृष्टि से आपको लाभ मिलने वाला है। आपके रोजगार के क्षेत्र में बहुत सारी इनकम को वृद्धि होने वाली है, कमाई में बहुत अच्छी रहने वाली है। आप इनकम प्राइवेट सेक्शंस को लेकर देखें, यहाँ पे नौकरी में बहुत बेहतर रहने वाला है। लव मेट को लेकर देखें, यहाँ पे कामयाब हो जाएंगे। किसी भी क्षेत्र में अगर नौकरी, करियर, बिजनेस, व्यापार को यहाँ पे देखा जाए तो इस वर्ष जो भी जातक जातिकाएं हैं, इस वर्ष सबसे बढ़िया समय रहने वाला है, बहुत अच्छा समय रहने वाला है। आपका भाग्य का साथ बहुत ज्यादा मिलने वाला, बहुत अच्छी प्रमोशन मिलने वाली है। बस आप ट्राई करें हर काम में, व्यापार में, नौकरी में अधिक से अधिक से आपको सफलता मिलने वाली है। नई योजना पर आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। वित्तीय क्षेत्र में सुधार होगा। विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छे भाग्यशाली समय रहेगा। थोड़ा सा सजग रहें, गुप्त शत्रु से समाधान रहने की कोशिश करें। कार्यस्थल में आपको उन्नति प्रगति होगी। किसी भी कार्य में आपको आंख बंद करके भरोसा किसी का साथ ना करें। वाद विवाद से थोड़ा सा दूर रहें, अपने कान और आंख खुले रखें। करियर में कुछ बदलाव हो सकते हैं, कार्य क्षेत्र में संघर्ष करना पड़ सकता है। देखिए पूरा वर्ष इतनी छोटी छोटी मोटी मोटी बातें तो हर जीवन में आती रहती हैं, लेकिन आपके लिए बहुत अच्छा समय को आप प्राप्त कर पाएंगे। 2025 को लेकर यहाँ पे सब कुछ परिवर्तन होने वाला है। 2025 का वर्ष दोस्तों यहाँ पे भाग्य का सहारा आपको मिलेगा। जॉब चेंज करने के विचार कर रहे हैं तो बहुत सारी सफलता मिलेगा, भाग्य का दरवाजा खुल जाएगा, कोई कमी नहीं देखेगी। जो भी कोशिश कर रहे हैं, परिश्रम मनचाहा परिणाम आपको मिलने वाला। विदेश से जाकर हाई स्टडी आप प्राप्त कर सकते हैं। 2025 को लेकर सारे सपने सच हो जाएंगे। बेहतर शानदार अवसर आपको मिलेंगे ही। बहुत सारे धन को प्राप्ति कर सकते हैं। आर्थिक क्षेत्र में बहुत मजबूत हो जाएंगे। कलात्मक सांस्कृतिक गतिविधि से आपका झुकाव होगा। इस वर्ष वैदिक बुद्धि के साथ प्रयोग करें, ज्ञान को बढ़ा सकते हैं। इस वर्ष आपके नौकरी के बजाय अपना खुद का बिजनेस खड़ा कर सकते हैं। तो 2025 को लेकर Kanya Rashi के जातक जातिकाओं के लिए भाग्य का साथ मिलेगा और मिलेगा तो आप यहाँ पे करोड़पति अरबपति के मालिक बन जाएंगे। उज्जवल भविष्य को बदलने में कामयाब हो जाएंगे। आपके जीवन में कोई समस्या ऐसा नहीं रहेगा। दोस्तों वीडियो को शेयर लाइक कमेंट करते हुए आगे बढ़े। हम अगली वीडियो में फिर आगे बढ़ेंगे। और इससे पहले हम जितने भी जो राशि हैं, जो Kanya Rashi के जो जातक हैं, प्रेम रिलेशन के बारे में एक बार बात करेंगे। देखिए प्रेम रिलेशन में जो जातक जातिकाएं हैं, इनके लिए यह वर्ष बहुत ही शुभ रहेगा। निजी जीवन के रिश्ते में सुधार आएगा, वैवाहिक जीवन में खुशियां बढ़ जाएगी, चार चांद लगने वाली है। Kanya Rashi के जातक जातिका अगर प्रेम रिलेशन में हैं, इस वर्ष आपके अनुसार प्यार की खूबसूरत एहसास को अनुभव कर पाएंगे। पार्टनर के साथ साथ आप सात जन्मों का रिश्ता का महसूस करेंगे।
2025 को लेकर एक दूसरे के प्रति समझदारी भाव विकसित होगा। 2025 को लेकर दूसरे के साथ काफ़ी सहज महसूस करेंगे। जीवन साथी के साथ इस साल आपके कुछ बड़ा सरप्राइज का प्लान कर सकते हैं। आपका गृहस्थल जीवन पहले से बेहतर रहने वाला है। एक दूसरे का मान सम्मान, लव कॉल्स इस साल शादी के बंधन में बंधने के फैसले करेंगे। आपकी पा आपकी अपने पार्टनर के साथ नज़दीकता बढ़ेगी, आपके रिश्तों में नयापन आएगा, एक दूसरे को बेहतरीन तरीके से समझ पाएंगे। इस साल शुरुआत आपका संतान से संबंधित सुख समाचार मिलने वाला है। तो इस वर्ष आप जो भी जातक जातिकाएं हैं, देखिए इस वर्ष आपके लिए पार्टनर के साथ थोड़ा सा <clears throat> ध्यान रखना होगा, क्योंकि इस वर्ष धुन में मस्त रहेंगे। अपने प्यार में पार्टनर के साथ फीलिंग को नज़रअंदाज मत करना दें, दिल मत दुखाने दें। एक दूसरे की फीलिंग को ध्यान रखते हुए समझने की कोशिश करें। लवर लाइफ में एक दूसरे की कदर का सम्मान करें और प्यार का सम्मान करें। रिश्ते में कड़वाहट बिल्कुल नहीं आएगी। इसीलिए एक दूसरे को ध्यान दीजिए, एक दूसरे का प्यार करिए, एक दूसरे के लिए बहुत अच्छा लव लाइफ आप बिता सकते हैं। इस बाद रोमांस, रोमांटिक ट्रिप पर आप किसी हनीमून डेटिंग के लिए जा सकते हैं। आपके रिश्ते, प्यार, रोमांस में बढ़ोतरी होगी। आपके जीवन में अगर देखा जाए 2025 के लिए यह बहुत अच्छा समय आपको बिताने का मौका मिलेगा। मैरिड लाइफ, मैरिड कपल के लिए भी यह समय बेहद शानदार रहने वाला है। रिश्ते में मिठास आने वाली है, बीच में प्यार बढ़ता रहेगा। आप लाइफ एंजॉय करेंगे पार्टनर के साथ साथ आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां मिलेगी। पूरी वर्ष आपके जीवन में ट्रिप प्लान कर सकते हैं, दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम बिताने में अच्छा महसूस करेंगे, एक दूसरे को साथ देंगे। तो पूरा रूप से 2025 की जो भविष्यवाणी है, संतान से जुड़ी भविष्यवाणी, यहाँ पे देखें जो सिंगल लोग हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्यशाली समय है। अगर आप अवाहित हैं तो विवाह के बंधन में बांध जाएंगे, संतान की प्लानिंग कर सकते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा मन पसंद जीवन साथी मिलेगा और संतान भी मिलेगा। साथ में आपके लिए प्यार की फीलिंग होगी। तो इस वर्ष जो प्यार की जो समुद्र उत्पन्न होने वाली है, प्यार के सच्चे तलाश की जो थी वो पूरी हो जाएगी, आपकी तलाशें खत्म हो जाएगी। कुल मिलाकर देखा जाए तो रिश्ते में बहुत जमकर यहाँ पे बहुत अच्छी करीब भी योग मिलेगा जो आप जीवन में चमत्कार होने वाला, शानदार रहने वाला। यूं तो आपका बहुत लाभ उठाएंगे, बहुत अच्छे समय रहेंगे, यादगार बनने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट करें।